जी बेटा, तो हम ये बात कर रहे थे हमजा कि अनीस भाई जैसे ही ज्वाइन करेंगे आप लोग उनसे रिक्वेस्ट कर लीजिएगा कि वो एनएलपी का एडवांस कॉन्टेक्स्ट जो है ना, कि एलएसटीएम तो आप लोगों ने पढ़े थे ना पिछले उसमें, और न्यूज़ क्लासीफायर भी हमारे सिलेबस में था पिछले मॉड्यूल में, हमको कवर होना चाहिए था सबको। एक्चुअली हमने दो, एक जो है पॉजिटिव सेंटिमेंट एनालिसिस पढ़ा होगा, पॉजिटिव नेगेटिव रिव्यू, और दूसरा जो है ना न्यूज़ क्लासीफायर। दो तो क्लासीफायर्स हमारे सिलेबस का पार्ट थे एलएसटीएम को यूज करके। I don't know GRU use किया था आप लोगों ने या नहीं, नहीं यूज किया था।
सर वो पढ़ा है लेकिन आ, उसकी बिल्कुल डिटेल्स में नहीं गए। जीआरयू की बात कर रहा हूँ मैं। एल एस टी एम तो सर ने पढ़ाए थे बट उसके जो पीछे जो उसकी चल रही होती है सारी चीज़ें बैक एंड पर आ, उसका स्ट्रक्चर वो भी आई थिंक पढ़ाया था बट अभी एग्जैक्टली याद नहीं है। आ, और ट्रांसफॉर्मर्स पर भी ज़्यादा क्योंकि आ, सर ने आई थिंक थोड़ा बहुत अब पढ़ाया था ट्रांसफॉर्मर्स भी बट जो एडवांस लेवल पर उसको कैसे यूज़ करना है वो वो चीज़ें हमने कवर नहीं की।
देखिए दो चीजें एलएसटीएम के लिए ना आपको बहुत अहम क- पता होनी चाहिए। बेसिकली सब निकला आरएनएन से था ना, रिकर्सिव न्यूरल नेटवर्क से। तो उसमें जो प्रॉब्लम थी आपकी, दो प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा फेस होते थे, एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट्स और वैनिशिंग ग्रेडियंट्स के, कि या तो वेट्स आप कॉन्टेक्स्ट को मेमोराइज करते करते ऐसा हो जाता था कि अगर कोई कॉन्टेक्स्ट जो है ना आउट ऑफ फोकस काफ़ी देर से जो है ना वो बेसिकली रिवाइज नहीं हुआ, तो वो कॉन्टेक्स्ट के वेट्स जो है या तो इतने लो हो जाते थे या फिर वो इतना इंपॉर्टेंट होता था कि एक्सप्लोड करके वो जो है वेट्स आउट ऑफ स्केल हो जाए। तो उनके जो है ना बेसिकली उसके लिए जो है वो एल एस टी एम्स और फिर उसके ऊपर जी आर यू आए थे, देन जी आर यू से ऊपर ट्रांसफॉर्मर्स आए थे। तो वो आप लोग थोड़ा सा अनीस भाई को आप लोग बता दें कि क्या क्या पॉइंट्स आप लोगों ने देखना चाह रहे हैं ट्रांसफॉर्मर्स में, अनीस भाई उसको कवर कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। और क्या जो है ना जनरेटिव एआई का थोड़ा सा बैकग्राउंड अगर आप लोगों को इसी कोर्स में मिल जाएगा तो वो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो अनीस भाई से ये आप लोग डिस्कस कर लीजिएगा।
सर अ, जो हमारा लास्ट था ना उसमें six fifth fifth six seventh eighth chapters cover करने थे लेकिन हमारा सेवेंथ और एट्थ चैप्टर जो है वो कवर नहीं हुआ था उसमें लास्ट जो हमारा क्वार्टर था उसमें ट्रांसफॉर्मर्स वाला अ, और ये जी आर यू वाला हमने बिल्कुल भी अम, नहीं किया उसमें सिर्फ जस्ट कॉन्सेप्ट बताया था ट्रांसफॉर्मर्स क्या होते हैं बस तो उससे ज़्यादा डिटेल्स नहीं पता हमें उसमें।
हम्म, बिल्कुल ठीक है। तो आ, मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि बेटा कैमरा ऑफ कर दें। आ, मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर जो है ना आप लोग ये चैप्टर्स पढ़ लें और उसके बाद जो है आप लोग जो है वो कर लें, क्या नाम है इसका, कि जो डिफिकल्टीज हों वो अनीस भाई से डिस्कस कर लें, और टू बेसिक पॉइंट्स जो है ना उन तमाम मॉडल्स के, अदरवाइज इस कोर्स का कंटेंट जो है ना वो मिस हो जाएगा बहुत सारा।
और आप लोग अनीस भाई से ब- बाहमी जो है ना मुशावरत करके और जो है ना डिस्कस करके आप लोग थोड़ा सा रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि इस कोर्स कंटेंट को थोड़ा सा ट्यून कर लें। कंप्यूटर विजन के साथ साथ जो है ना इन चीज़ों को और जो चीज़ें वहाँ से लेफ्ट आउट थी उनको इंक्लूड करते हुए, यानी अपनी ट्रांसफॉर्मर्स की जो वो एप्लीकेशन और जो मॉडल है या जो भी प्रैक्टिस हो उसको बिल्ड ही वो जो है ना एल एस टी एम से स्टार्ट लेके करते हो कि भाई देखो एल एस टी एम में ये आया, फिर जी आर यू में हमने सेम मॉडल को इम्प्लीमेंट किया, सेम प्रॉब्लम डोमेन को अप्लाई किया तो हमें ये रिजल्ट मिला, हमने उसी को फिर ट्रांसफॉर्मर्स देखें। ट्रांसफॉर्मर्स जो है ना है क्या, ट्रांसफॉर्मर्स जो है ना अहम चीज ट्रांसफॉर्मर मॉडल की वो क्लासिफिकेशन या जो है ना वो नहीं है, उसकी जो अहम चीज है वो वर्ड एम्बेडिंग है। आपको पता है एल एस टी एम और जी आर यू की सबसे पहले इनपुट क्या होती है? एम्बेडिंग लेयर। वर्ड वेक्टर्स होते हैं ना, जो कि बेसिकली आप अपने अ, जो कॉर्पोरा है आपका, जो कि जो है ना कॉर्पसेस का जो कलेक्शन है, आप उस कॉर्पोरा के जो है ना वर्ड वेक्टर्स, आप आपको ये याद है आप लोग एनएलपी के मॉडल्स को इनपुट कैसे देते हैं?
नंबर्स की फॉर्म में
जी
वेक्टर्स इसको इनपुट दे रहे हैं हम।
Vector vector one dimension sir.
नहीं नहीं, मल- बहुत हाई डायमेंशनल वेक्टर होते हैं। अ, बिल्कुल, जो वर्ड एम्बेडिंग्स है ना, ये हायर डायमेंशनल स्पेस में आप वर्ड के वेक्टर्स क्रिएट करते हैं, जिनको हम बहुत सिंपल सा वर्ड एम्बेडिंग्स कहते हैं ना।
वर्ड एम्बेडिंग यूज करते हैं।
इसके पीछे एक पूरा न्यूरल नेटवर्क रन होता है उस अ, जो है ना एम्बेडिंग्स को क्रिएट करने के लिए। ट्रांसफॉर्मर्स का इनोवेशन वो था कि वो उन्होंने इतना पावरफुल एम्बेडिंग क्रिएट की है लेयर कि वो बहुत ही ह्यूज डेटा सेट, जो अब जनरेटिव एआई के अंदर हम लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स कह रहे होते हैं, वो उस लेवल के वर्ड वेक्टर्स क्रिएट करते हैं और उसकी बेसिस पर वर्ड्स को एक दूसरे से कोरिलेट करना, सेंटेंसेस के देखना और कौन से से बाद कौन सा अगला वर्ड आ सकता है, ये चीज जो है ना लर्न करना बहुत आसान हो जाता है। जितनी आपके पास को- जो है ना वो नॉलेज बेस या जो है ना आपकी लैंग्वेज मॉडल जो है ना वो कितना बड़ा, कितना स्ट्रांग हो जाए। तो इस चीज के ऊपर जो है ना ट्रांसफॉर्मर्स आए थे बेसिकली, कि उन्होंने एम्बेडिंग्स के ऊपर, अगर आपको याद हो कि जो सबसे ज्यादा पॉपुलर हुआ था वो बर्ट हुआ था जो गूगल का है और जो एक्चुअली पायनियर ट्रांसफॉर्मर मॉडल था, जिसके नंबर ऑफ पैरामीटर्स बहुत हाई थे और वो सारा था। तो वो क्या कर रहा था, वो आपको बेसिकली एक एम्बेडिंग लेयर दे रहा था जिसको आप L S T M, G R U या दूसरे क्लासिफिकेशन नेटवर्क के ऊपर इस्तेमाल करके और देन जो है ना आप, और फायदा क्या था कि एक बहुत बड़े प्री ट्रेंड जो है ना लैंग्वेज मॉडल मौजूद था आपके पास, उसकी बेस पर आप किसी भी दूसरे नए डेटा सेट के ऊपर जो बेसिकली आप चैट जीपीटी में या बार्ड में कर रहे हैं कि चैट जीपीटी बार्ड एक बहुत बड़ी लैंग्वेज सेट के ऊपर, बहुत बड़े जो है ना मॉडल के ऊपर ट्रेंड है ऑलरेडी। अच्छा, अनीस भाई आए तो बातों के फ्लो में याद नहीं रहता पिछली दफा भी, अ, आप लोग प्लीज नोटिफाई करवा दीजिएगा कि अनीस भाई ने ज्वाइन कर लिया।
तो बेसिकली हम ये बात कर रहे थे कि जो लैंग्वेज मॉडल्स हैं ये सारे जो है एम्बेडिंग्स हमें क्रिएट करके दे रहे हैं जो बहुत पावरफुल हैं।
सर।
आगे के मॉडल्स भी उतने ही अहम हैं जितने जो है ना बेसिकली एम्बेडिंग्स हैं, जो कि ऑब्वियसली एलएसटीएम और सिंपल जीआरयू नहीं होंगे, थोड़े से उनके वेरिएंट्स और जो है ना उनमें multi model multi head inputs हो सकते हैं, वो कॉम्प्लेक्स मॉडल्स होंगे। तो बताने का मकसद ये है कि ये जो अहम चीज है इसके अंदर लैंग्वेज की मॉडलिंग बहुत अहम है और ट्रांसफॉर्मर्स मॉडल वही काम कर रहे थे।
अच्छा सर, तो जो ट्रांसफॉर्मर्स के लिए तो आपको पता है कि बहुत सारा डेटा और कंप्यूटेशनल पावर चाहिए होती है, तो एक इंडिविजुअल्स के पास तो नहीं होती। सो हम ट्रांसफॉर्मर्स को तो ट्रेन नहीं कर सकते। मुझे ये बताना है आपने कि मैं गलत कह रहा हूँ या सही, मेरा थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इसमें प्लीज़ क्लियर कर दीजिएगा। अच्छा, अब ट्रांसफॉर्मर्स को जो बड़ी बड़ी कंपनीज ने ट्रेन किया है तो हम उनके जो प्री ट्रेन ट्रांसफॉर्मर्स हैं, या फॉर एग्जांपल जो हगिंग फेस पर पता नहीं कितने नंबर ऑफ ट्रांसफॉर्मर्स ऑलरेडी जो ट्रेन पड़े हुए हैं, सो हम उनको फाइन ट्यून करके अपना काम चला लें, या हमें कुछ और इसके अलावा ट्रांसफॉर्मर्स के बारे में सीखने की ज़रूरत है? क्योंकि ट्रांसफॉर्मर्स को तो हम ट्रेन नहीं कर सकते इंडिविजुअल लेवल पर।
कर सकते हैं। आपको जो है ना कॉन्स्टेंटली आपकी मशीन अनइंटरप्टेड चलती रहे और जो है ना वो कई घंटे लगेंगे, जो कि सात आठ घंटे भी हो सकते हैं। किसी वक्त मुझे ज़रूरत पड़ी थी मालवेयर डिटेक्शन के लिए मैं काम कर रहा था, तो जो है उसके ऊपर जो है मैंने बर्ट को और ग्लोव जो है ना एक जो है स्टैनफोर्ड का या स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स का जो है ना वो वर्ड एम्बेडिंग लेयर था, उसमें कॉम्पिटिटिव एनालिसिस कर रहा था। और बल्कि नहीं, एक और भी था माइक्रोसॉफ्ट वालों का, क्या नाम था उसका, उसके नाम पर एक फिल्म भी थी, उसका नाम भूल रहा हूँ मैं।
Word to vec.
हाँ जी, दोबारा बताइएगा।
Word to vec. Word to vec.
Word to vec तो एक टेक्निक है जो कि जो है ना वर्ड टू वेक्टर जो है ना वर्ड से वेक्टर्स क्रिएट कर देती है, वो एम्बेडिंग लेयर नहीं है। जैसे बैग्स ऑफ वर्ड है ना, बेसिकली पहले जो कन्वेंशनली हम जो है अ, सबसे पहले तो हम जो है उसकी जो है ना वन हॉट इनकोडिंग करते थे, एक बहुत बड़ी वन डायमेंशनल वेक्टर बनाकर उसमें जो वर्ड जिस पोजीशन पर आ रहा है उस पर वन और बाकी सारे जीरो कर देते थे, तो वो हम जो है अपने न्यूरल नेटवर्क को फीड कर रहे होते थे। फिर बैग ऑफ वर्ड्स जो है ना वो थोड़ा कॉम्पैक्ट आया, देन वर्ड टू वेक्टर आया कि वर्ड्स के वेक्टर बना लिए जाएं, और फिर जो है ना न्यूरल नेटवर्क्स आए जो कि जो है उसकी जो है ना वेक्टराइजेशन में जो है ना हेल्प आउट कर रहे हो। एक उसका ELMo, ELMo, E L M O, ELMo नाम था उसका एम्बेडिंग का। तो मैं उस पर कॉम्परेटिव एनालिसिस कर रहा था, तो मैंने किया था।
और मैंने कोलैबोरेटरी यूज किया था गूगल का कोलैब, तो उसमें जो है वाकई मुझे जो है ना पाँच से छह घंटे कोलैब पे जो है लग रहे होते थे जीपीयू यूज करके। तो आपके पास उससे ज्यादा ऑब्वियसली जो है ना शायद दस घंटे बारह घंटे लगे। लेकिन और ये ग्लोव और बर्ड जो है ना, मैं बर्ड भी डिस्टिल्ड बर्ड यूज कर रहा था, वो फुल बर्ड वाला यूज नहीं कर रहा था। तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन स्टिल बस आप नहीं का जुमला हटा दें कि आप नहीं कर सकते। तीन दिन भी लग रहे हैं तो क्या मसला है, अगर अनइंटरप्टेड आप पावर और जो है ना इंटरनेट की तो जरूरत नहीं है, अगर आपके पास जो है ना आपका कॉर्पोरा लोकली मौजूद है तो। यूजुअली लेकिन रिकमेंडेड होता है कि जब ट्रांसफार्मर आप यूज कर रहे हैं तो आपके पास क्या वो जो है ना डिक्शनरी वो डेटा सेट मौजूद है जिसके ऊपर वो अ, जो है ना उतना ह्यूज डेटा सेट जिसके ऊपर वो ट्रांसफार्मर ट्रेन हुआ था और उसने जो है ना वेक्टराइजेशन की है। I hope कि नहीं होगा। अगर नहीं है तो इट इज रिकमेंडेड कि आप प्री ट्रेंड मोड में जाएं और ट्रांसफार्मर की कोई एक आध लेयर या तो ट्रेन करें या किसी भी लेयर को ट्रेन मत करें, बल्कि प्री ट्रेन मॉडल में आप अपने डेटा सेट को जो है ना बेसिकली उस पे गुजारें और उसकी मदद से जो है ना उसके वेक्टर्स क्रिएट करें। मोस्ट प्रॉब्ली आपका डेटा सेट जो है ना वो उससे ऑलरेडी उसमें वो वर्ड्स मौजूद होंगे, तो उसकी मदद से जो है ना वो एक प्रॉपर जो है ना वो उसकी वेक्टर एम्बेडिंग क्रिएट करके जो है ना वो आगे न्यूरल नेटवर्क को दे देगा। लेकिन रिजल्ट अच्छे ना आ रहे हो तो आप ट्राई कर सकते हैं कि एक आध लेयर को, जो से आपने खुद कहा कि आप एक आध लेयर को ट्यून कर लें और बाकी लेयर्स को फ्रीज रहने दें। कहाँ से
सर तो अगर हमने मॉडल भी ट्रेन कराना हो तो हम सिंपल जो है वो जीपीयूज पे कोलैब का जो फ्री वर्जन है उस पे हम करा सकते हैं या फिर हमें पेड वर्जन पे जाना पड़ता है इस तरह के मॉडल्स ट्रेन कराने के लिए?
जी बोलिए। बहुत बड़ा अलमिया यह है कि जो है ना इतना टाइम, असल में आपको ये पता है कि अगर कोलैब से आपका थोड़ी देर के लिए भी जो है ना सेशन टाइम आउट हो जाए तो आपकी मशीन जो है ना वो रुक जाए, म- जो कोलैब मशीन जो इन आपके लिए जो है ना कोलैब ने अटैच की थी क्लाउड में, वो मशीन से डिस्कनेक्ट होने का मतलब ये होता है कि वो जो है ना वहीं खत्म हो जाता है आपका सारा काम। आप दोबारा कनेक्ट होते हैं तो आपको नए सिरे से सारा काम करना पड़ता है। तो मैंने कोशिश की थी कि मैं परचेज कर सकूं, और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में उस वक्त तकरीबन डेढ़ दो साल पहले की बात है, ये अलाउ ही नहीं था कि पाकिस्तान में जो है ना आप जो है ना उसको परचेज रेंट आउट कर सकें कोलैब को। कोलैब प्रो पाकिस्तान में सब्सक्रिप्शन अलाउड नहीं था।
तो सर फिर फ्री वाले वर्जन पे हम इसको ट्रेन करा सकते हैं इस तरह के model?
Free version is good more than enough, free version is more than enough. बस आपको ये कर, मैं मेक श्योर करना होता है आपका कंप्यूटर स्लीप में ना जाए, आपके कंप्यूटर का इंटरनेट इंटरप्ट में ना जाए और ये चीजें ना हो, आपका कनेक्शन जो है ना उससे डीसी नहीं होना चाहिए।
सर एक और अ, अ, बता दें।
सर हम इस क्वार्टर में एम एल ओप्स भी पढ़ रहे हैं या नहीं?
जी सॉरी,
इस क्वार्टर में हम एम एल ओप्स पढ़ रहे हैं?
एम एल ऑप्स थोड़ा सा शामिल करने का हमने सोचा था, लेकिन हमने हटा दिया था उसको, अ, क्योंकि एम एल ऑप्स बहुत तेजी से अभी मेच्योर हो रही है फील्ड। उसमें प्रैक्टिसेस जो हमने उस वक्त सोचा था कोर्स का पार्ट कर रखेंगे, उसमें से हम जो है ना बेसिकली हम उस वक्त अपाची एयरफ्लो को सोच रहे थे कि आप पाइपलाइंस डिजाइन कर सकते हो जो ऑटोमेशन में इस्तेमाल हो सकते हो, लेकिन ये टेक्नोलॉजी इतनी तेजी से इवॉल्व हो रही थी उस वक्त कि हमने जो है ना उसको कोर्स का पार्ट नहीं बनाया था। लेकिन स्टिल अगर आप लोग समझते हैं कोई एक आध जो है टेक्निक या जो है बेसिकली थ्योरेटिकल कोई कॉन्सेप्चुअल चीज़, तो वो स्टिल अनीस भाई से डिस्कस कर सकते हैं कि वो कोर्स का पार्ट बना दी जाए तो हम उसको देख लेंगे। कोर्स का पार्ट नहीं, आप लोगों को बता दी जाए तो वो हम उसको देख लेंगे इंशाल्लाह।
सर आपने अपने बारे में इंट्रोडक्शन नहीं कराया। आप अ, आपका नाम, आपका थोड़ा सा बैकग्राउंड और आप पीआईसी से कब से अटैच हैं, थोड़ा सा बता देंगे अपने बारे में।
सर अगर हम इस कोर्स में नहीं पढ़ रहे एम एल ऑप्स तो अगर कोई रिसोर्सेज हमें प्रोवाइड कर दीजिए इस तरह की जिधर से हम पढ़ सकें।
ठीक है, नाम मेरा इनामुल्लाह के, बाकी कोई खास इंट्रोडक्शन नहीं है।
आपसे सर।
पी आई ए आई सी में मैं बिल्कुल शुरू से अटैच हूँ, जब P I I C form हुआ था, बस इतनी सी बात है।
सर ये कहते हैं जो लेक्चर्स हैं वो और प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स पोर्टल पे अवेलेबल नहीं है जैसे पहले होते थे लास्ट क्वार्टर्स के।
कौन से?
प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स जो हैं वो अ, इस क्वार्टर के अवेलेबल नहीं है सर पोर्टल पे।
प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स अनफॉर्चुनेटली जब क्वार्टर थ्री और फोर लॉन्च होना था ना तो कोरोना आ गया था। उस वक्त हमारे पास ना प्रोफेशनल न्यूज मीडिया की टीम थी जो कि जो है ना कोरोना से पहले, जिसके साथ हमने ना प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स जो है क्वार्टर वन और क्वार्टर टू के रिकॉर्ड कर लिए थे। अनफॉर्चुनेटली थ्री और फोर के ना कभी भी फिर रिकॉर्ड नहीं हो सके। तो फिर ये तय किया था हमने कि जो है ना चलो जो टीचर पढ़ा रहा है ना वो रिकॉर्डेड लेक्चर्स जो है हम उस सेशन को जो है प्रोवाइड कर दिया करेंगे।
ठीक है सर, तो अभी वो अपलोड शायद नहीं हुआ है सर, लास्ट सेशन अपलोड नहीं हुआ शायद सर।
क्वार्टर थ्री अपलोड नहीं हुआ?
नहीं सर, लास्ट क्लास इस इस क्वार्टर के लास्ट क्लास अपलोड नहीं यस सर।
लास्ट सेशन, लास्ट सेशन वो मैं ओके मैं जो है ना चेक कर लूंगा कौन अपलोड करता है, मैं उसका लिंक जो है ना जो लास्ट सेशन रिकॉर्डिंग थी उसका लिंक उन्हें प्रोवाइड कर दूंगा। मैं इमरान भाई से पूछ लूंगा कौन मैनेज कर रहा है आजकल।
ठीक है सर।
अच्छा, क्या नाम था आपका जिन्होंने एम एल ऑप्स की बात की थी? अब्दुल्ला, अब्दुल्ला अहमद। देखें जितने इस तरह की चीजें हैं ना, साई ऑप्स है, साइबर सिक्योरिटी ऑपरेशंस है, डेव ऑप्स है, डेवलपर एंड ऑपरेशंस है, एम एल ऑप्स है, इसमें अहम बात ये होती है कि आपको ये देखने की होती है कि इनकी जॉब डिस्क्रिप्शंस और ये कर क्या रहे हैं। एम एल ऑप्स वाले ना इनके चंद एक काम होते हैं जिनको अगर हम थोड़ा सा जो है ना फिंगर टिप पे बात करें तो आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि आपको क्या चीजें देखने की जरूरत होती है। इनका काम होता है कि ये ऑटोमेशन बेसिकली क्रिएट कर सकें, यानी डेटा कहाँ से कलेक्ट होना है, सबसे पहली सोर्स क्या है किसी भी एआई मॉडल की? डेटा कलेक्शन ना। डेटा की कोई जो है ना प्री प्रोसेसिंग है, तो इसका मतलब पाइपलाइन। बेसिकली अब ऑटोमेशन की बात हो रही है ना, अगर कोई डेटा साइंटिस्ट होता है वो बेसिकली डाउनलोड करता है कहीं से डेटा फैच करता है उसको किसी एच फाइव में या जो है सी एस वी में या किसी डेटाबेस में, किसी भी एक जो है ना अपने पास रिपोजिटरी में रख लेगा, देन उसकी प्री प्रोसेसिंग करेगा, उस प्री प्रोसेस डेटा को कहीं स्टोर कर लेगा, फिर जो है ना उस प्री प्रोसेस डेटा को जो है ना कुछ इंटरपोलेशन, कुछ एडीए एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस करनी है तो वो करेगा। अदरवाइज क्या करेगा कि वो अब एक मॉडल ट्रेन कर, मॉडल को बेसिकली पास करेगा, वह उस पे ट्रेनिंग सेट चलाएगा, उसके स्कोर्स को देखते हुए उस पे वैलिडेशन सेट अप्लाई करेगा, अगर कुछ मुतमईन है तो टेस्ट सेट देगा, अदरवाइज हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग पे जाएगा। हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग में आपको पता है कि आप ग्रिड सर्च सीवी की मदद से मल्टीपल जो है वो सेट ऑफ आप हाइपर पैरामीटर्स देकर ऑटोमेशन कर सकते हैं कि यार इन बजाय इसके कि मैंने जो है ना फॉर एग्जांपल लर्निंग रेट जो है ना अभी पॉइंट जीरो टू दिया था, अब पूरी दो घंटे की सिमुलेशन रन होगी, उसके बाद मैं वेट करूंगा और फिर मैं आके पॉइंट जीरो फोर करूंगा, मैं चेक करूंगा। तो मैं ये करूं कि मैं कोई एरे दे दूं और मैं एक फ्रेमवर्क बना दूं जो कि जो है ना पॉइंट टू पे जो है ना रिजल्ट्स अपने पास रख ले कहीं, फिर पॉइंट जीरो फोर कर दे, फिर पॉइंट जीरो सिक्स, तो मैं एक कुछ सेट दे दूं हाइपर पैरामीटर्स का और उनके साथ वो जो है ना बेसिकली मेरे मॉडल को ट्रेन करे और उसके रिजल्ट्स दे ब- अपने पास रखे। फिर जब सारे हाइपर पैरामीटर जितने पॉसिबल सिनेरियोज मैंने बताए थे वो सारे रन करके वो इवेंचुअली मुझे बताया सबसे बेस्ट क्लासिफायर किस हाइपर पैरामीटर सेट के साथ था, मैं उसको यूज कर लूं इवेंचुअली। इस तरह की चीजें, तो ये जो है ना पाइपलाइनिंग कहलाती है, ये ऑटोमेशन। पाइपलाइंस लिख सकें, पाइपलाइंस के लिए सबसे पॉपुलर टूल जब हम सोच रहे थे उस वक्त अपाची एयरफ्लो था। इसके अलावा स्प्लंक एक बहुत अच्छा टूल है, मैंने कहीं पढ़ा था शायद उसमें भी पाइपलाइनिंग होती है। और जो है अभी जो है ना क्या नाम है, डेटा ब्रिक्स के नाम से एजर का जो है ना एक बहुत आजकल जो है ना बहुत मेरे पास एडवर्टाइजेज और जो है टेक्निकल आर्टिकल्स वाले एडवर्टाइजेज बहुत आ रहे हैं, डेटा ब्रिक्स बहुत पॉपुलर हो रहा है। तो ये हैं कुछ टूल्स जो कि जो है बेसिकली इसमें आपके काम आ सकते हैं। तो ऑटोमेशन एंड पाइपलाइनिंग जो है वो आपकी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए एमएल ऑप्स के लिए। इसके अलावा जो है ना बेसिकली उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो मॉडल्स को डिप्लॉय करेगा, उनकी स्टेट्स को मैनेज करेगा। तो मॉडल डिप्लॉयमेंट के आप टेंसर फ्लो का जो है ना क्या नाम है उसका मॉडल जो है वो सॉरी फ्रेमवर्क जो कि उसके लिए यूज होता है, टी एफ डिप्लॉय था क्या था, टेंसर फ्लो, एक मिनट, आप वो पाई पाइटॉर्च का अपना है, फ्लो डिप्लॉयमेंट, हाँ टेंसर फ्लो सर्विंग था शायद, हाँ, टेंसर फ्लो सर्विंग के नाम से एक पूरा फ्रेमवर्क मौजूद है टेंसर फ्लो का, जो कि डिप्लॉयमेंट्स को मैनेज करता है। अब मॉडल्स की वर्जनिंग होनी चाहिए, तो डेटा ब्रिक में या किसी एक फ्रेमवर्क में मैं पढ़ रहा था कि जो मॉडल्स आप डिप्लॉय, अब ये भी तो हो सकता है मेरे पास जो है ना, मैंने जब तक टेस्ट कर रहा था और वैलिडेशंस में एक मॉडल था अच्छा परफॉर्म कर रहा था, जिस दिन मैंने डिप्लॉयमेंट पे डाला वो जो है ना मेरे अपने प्रोडक्शन के रिजल्ट्स खराब होने शुरू हो गए। मैं क्या करना चाहूंगा, मैं चाहूंगा रिवर्ट बैक कर सकूं किसी एक बटन से, बजाय इसके कि मैं बहुत लेंथी प्रोसेस में जाऊं और बहुत लंबे प्रोसेसेस में जाऊं। तो कोई इस तरह की ऑटोमेशन हो जिसमें मेरे पास वर्जन मेंटेन हो रहे हो मॉडल्स के मेरे, और मैं जस्ट एक क्लिक से या एक कमांड की मदद से पिछले वर्जन पे जा सकूं। इस तरह की ऑटोमेशन जो है वो डिप्लॉयमेंट एंड मैनेजमेंट में आती है मॉडल्स की। जी बेटा जहरा, जोहा आपने हाथ उठाया।
सर अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
अ, जी सर, मुझे एक चीज़ पूछनी थी कि लास्ट क्लास में सर अनीस ने हमें कहा था कि हम सेज मेकर के लिए अमेज़न पे अकाउंट बनाएं पेड। सर एक मसला ये आ रहा है कि I think उसकी रिक्वायरमेंट ये है कि जो भी डेबिट या क्रेडिट कार्ड आप आप इंसर्ट करेंगे उस पर वीज़ा या मास्टर कार्ड का अ, होना चाहिए वो, राइट? सर मेरे पास ऐसा कोई कार्ड नहीं है, तो सर ने फिर सादा पे का बताया था हमें, मगर सादा पे का भी इश्यूज आ रहे हैं। तो सर क्या इजी पैसा से मैं कर सकती हूँ? पॉसिबल है?
मैंने कभी चेक नहीं किया कि इजी पैसा का कार्ड जो है वहां पे चल जाएगा या नहीं चलेगा। बेटा ट्राई करके देख लो, अगर अल- अब हो जाता है तो अच्छी बात है।
अच्छा चलो ठीक है, thank you sir.
Welcome. ये किसी ने जो है ना एमएलऑप्स का कोर्स भी शेयर किया है, ये लोग आप लोग देख सकते हैं यूट्यूब पे।
सर ये सेज मेकर का
इसमें जो है वो उसके बारे में बताया गया होगा कि किन किन टेक्निक्स और कौन से टूल्स को आप यूज कर सकते हैं। जी।
जी सर।
अ, सर एक चीज़ और पूछनी थी कि
सर सेज मेकर का सर थोड़ा सा इंट्रो या ओवरव्यू दे दीजिएगा सर काइंडली। सर क्या है और हम क्यों यूज़ कर रहे हैं सर सेज मेकर का?
किस चीज का? सेज मेकर का, ओके।
अ, सर सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, एक चीज़ और पूछनी थी मुझे कि अ, सर सेज मेकर की कोई अल्टरनेटिव है जो हम लोग यूज़ कर सकें, हमारा अकाउंट नहीं बन पा रहा है वहाँ पर कार्ड्स के इशू की वजह से, कोई ऑप्शन है? और
देखें ये दोनों सवालों के जवाब ना एक ही उसमें जो है बेसिकली अगर हम देखें तो सबसे पहले आपको अल्टरनेटिव के लिए देखने के लिए जरूरत इस बात की पहले सवाल की कि सेज मेकर खुद एक क्या है। तो अगर आप लोगों ने थोड़े से टेक्निकल आर्टिकल्स में देखा हो पिछले कुछ महीनों से एक जो है ना बहुत अवेयरनेस चल रही थी और जो है ना इस पे बहुत टेक्निकल जो है आर्टिकल्स आ रहे थे A I as a service. A I as a service में क्या होता है कि आपके पास ऐसे प्लेटफॉर्म्स दे दिए जाएं जिसके अंदर आपके पास प्री ट्रेंड मॉडल्स मौजूद हों या जो है टास्क ऑटोमेशंस मौजूद हों जिनकी मदद से आप अपने प्रोग्राम्स और अपने एआई टास्क आसानी से परफॉर्म कर सकें। SageMaker was one of that kind के जो है ना वो बहुत सारा काम आपके लिए जो है ना आसान कर देता है। स्टिल इसमें उतनी ज्यादा जो है ना एज ए सर्विस वाला कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप जो है ना बस बिल्ट इन जो है ना एक मॉडल उठाया विजन कंप्यूटर विजन का वो अटैच किया, दूसरा मॉडल उठाया एनएलपी का, मल्टी हेड इनपुट दिया, आउटपुट जो है ना कनेक्ट किया और वो काम कर लिया। लेकिन स्टिल आपके लिए बहुत सारे काम सेज मेकर आसान कर देता है। आप ये कह सकते हैं कि जो गूगल कोलैब आपको फीचर्स दे रहा है उस टाइप के फीचर्स आपको जो है ना सेज मेकर में मिल जाते हैं, लेकिन विद मोर पावर। जैसे ऑटो लेबलिंग है सेज मेकर में एक फीचर मौजूद है कि वो अगर आपका अनलेबल्ड डेटा है उसमें कुछ एआई और कुछ इन्फ्रेंशियल टेक्निक से इस्तेमाल करते हुए उसके लिए लेबल जनरेट कर सके। और भी काफ़ी सारे फीचर्स थे। टू बी ऑनेस्ट मैंने खुद सेज मेकर काफ़ी अरसे से नहीं देखा हुआ, तो मेरी खुद जो है इस पे जो है ना अभी जो वो है अ, थोड़ी बहुत शैलो है। लेकिन आप लोग अगर सिर्फ फीचर लिस्ट देख लेंगे सेज मेकर की तो आपको अंदाजा हो जाएगा।
एक
तो सेम ऑफरिंग्स आपकी गूगल पे भी मौजूद हैं और एजर पे भी मौजूद हैं। ओके, रिप्लेसमेंट वाले पार्ट, अल्टरनेटिव वाले पार्ट पर आए तो सेव, चूंकि कोर्स का पार्ट जो है ना बेसिकली सेज मेकर है, लेकिन जरूरी नहीं है आपको। अहम बात क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग और टेक्निक लर्न करने की जरूरत है। तो ए आई एज ए सर्विस दूसरे प्लेटफॉर्म से जहां से ऑफरिंग हो रही है और वहां आपका अकाउंट बन सकता है। आप सेम टास्क देखें इवेंचुअली तो अनीस भाई आपसे क्या करवाएंगे, एक ऑब्जेक्ट डिटेक्शन का टास्क करवाएंगे, वो आप गूगल क्लाउड पे कर लें। हमें कोई सेज मेकर से इश्क थोड़ी है, एडब्ल्यूएस से इश्क थोड़ी है। एडब्ल्यूएस सेज मेकर इसलिए चूज किया गया था क्योंकि जो है ना जब इस आप एडब्ल्यूएस पे अकाउंट बनाते हैं तो वो एक साल के लिए आपको कुछ लिमिटेड कोटा फ्री में देता है, जिसमें सेज मेकर का भी कोटा मौजूद है। इस वजह से अगर गूगल आपको फ्री ऑफरिंग दे रहा है उसके एआई स्टूडियो की, तो आप गूगल पे चले जाएं। एजर पे जो है वो कॉग्निटिव करके कुछ नाम है उसका स्टूडियो का, आप उस अगर एजर जो है ना आपको उसके फ्री कोटा देता है आप उस पर कर लें, अदरवाइज आपके पैसे लगेंगे।
अच्छा सर, मेरा एक सवाल है। अब जैसे हम लोग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट या एप्लीकेशन डेवलपमेंट करते हैं और उसमें आपके टीम जैसे डेवलपर्स होते हैं, वो वो कोड की जो कॉन्फिडेंशियलिटी होती है या वो उस चीज़ को हम कैसे मेंटेन कर सकते हैं? लाइक फॉर एग्जांपल हमने दो दो डेवलपर्स को हायर किया, आ, अभी लाइक we can not afford कि हम लोग अपनी मशीन्स दे सकें उन्हें, तो वो अपनी मशीन्स पे ही हमारा कोड लिख रहे होंगे, बट हमारा जो वो कोड है वो उन्हीं के पास होगा। अ, तो उस उस केस में क्या बेस्ट अप्रोच हो सकती है कि आपका जो कोड है वो कहीं अ, कहीं और पब्लिश ना हो सके और अ, मतलब क्या बेस्ट प्रैक्टिस होती है जब इस तरह से कोडिंग के जो अ, मतलब होती है टास्क होते हैं और, और आपको टीम से करवाना हो, ऑन बोर्ड करा कराना हो, you don't have मतलब इतने ज़्यादा फाइनेंशियल रिसोर्सेज ना हो कि आप अपनी टी अपनी जो लैपटॉप मशीन जो है वो प्रोक्योर कर सकें और आपका डाटा सेफ रह सके।
और आपने काम भी एआई मॉडल्स पे करना हो जिसमें ह्यूज डाटा इन्वॉल्व हो।
बिल्कुल ठीक। बिल्कुल ठीक। देखें एक टर्म है हमारे यहाँ अ, मतलब हमारे यहाँ से मुराद अपनी कम्युनिटी में B Y O D bring your own device या बेसिकली बाई ऑन ओन डिवाइस। इसमें क्या होता है कि बेसिकली ये ऑर्गेनाइजेशंस जो है ना चार्म देने के लिए अपने एम्प्लॉयज को या अट्रैक्शन देने के लिए कि यार तुम्हें जो पसंद है ना वो डिवाइस ले लो और मैं परचेज कर लूंगा उसको, मतलब पैसे मैं दे दूंगा, रिम्बर्स कर दूंगा। ब- बाज़ जगहों पर पैसे दे दिए जाते हैं कि बिल दे दो और जो है ना पैसे ले लो, या फिर जो है वो बेसिकली खरीद के जो है ना उनके घरों पे शिप कर दी जाती है। और इवेंचुअली आपकी भी डिवाइस है तो आप जो है ना बहुत सारे जैसे जो है अब रिमोट जॉब्स के बहुत सारा एरा चल रहा है ना, तो उनका कोड तो इवेंचुअली उस डिवाइस के ऊपर है जो जो है ना मतलब हम पाकिस्तानी कंपनी का एम्प्लॉय अगर जो है वो रशिया में या कहीं अमेरिका में बैठा हुआ है तो उसकी डिवाइस मशीन के ऊपर आपका सारा डेटा आपका अ, जो वो है क्या नाम है इसका कोड तो मौजूद होगा। आप दो चीजें कर सकते हैं, एक ये कि जो है मॉडल जो है, जैसे मेरे एक दोस्त ट्यूरिंग में काम कर रहे थे, ट्यूरिंग की अपनी इंटरनल टीम के लिए, तो ट्यूरिंग वालों ने क्या किया हुआ था कि एडब्ल्यू एस की एक सर्विस है वर्क स्पेस के नाम से। एडब्ल्यू एस की वर्क स्पेस में जो है ना वो मशीन जो है ना स्पिन अप होती है और वो क्लाउड पे ही मौजूद होती है। आप उसके साथ एसएसएच टर्मिनल की मदद से, रिमोट प्रोटोकॉल की मदद से आप जो है कनेक्ट होते हैं और आप प्रोग्राम कर रहे होते हैं। वो सोर्स कोड जो है ना लिमिटेड वे महदूद तादाद में कॉपी पेस्ट हो सकता है कहीं भी, तो वो उसके लिए एक तो वो बहुत मुश्किल हो जाएगा उठाना।
सर सर अनीस सर अनीस ने ज्वाइन कर लिया है।
और डेटा सेट के लिए आप ये कर, हेलो सर अनीस ने ज्वाइन कर लिया है। अनीस भाई मैं बस दो मिनट ये बात कंप्लीट कर लूँ तो फिर जो है ना माइक आपके पास आ जाता है। तो आप एक तो ये कर सकते हैं, दूसरा जो सबसे बेसिक अप्रोच होती है और जो लाजमी होनी चाहिए कि आप एनडीए साइन करेंगे, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट। एनडीए का पार्ट जो है ना उसमें एक ये भी होता है जो बहुत अहम टर्म होती है कि भाई आप जो है ना मेरी ये मेरी डोमेन नॉलेज है, आप इस ऑर्गेनाइजेशन से जाने के बाद तीन साल तक इस सेम डोमेन में काम नहीं कर सकते। लोग इस तरह के क्लॉजेस डालते हैं। ये डेटा और जो है सोर्स कोड कंपनी की जो है ना सोल प्रॉपर्टी है, आप इसको कहीं भी शेयर नहीं कर सकते। और एनडीए की जो वायोलेशन करता है उस पर बहुत स्ट्रिक्ट लीगल एक्शंस लिए जा सकते हैं दुनिया भर में। तो वो कोई मसले की बात नहीं होती। सबसे बेसिक तो आप बुनियादी ये कर लें कि आप एनडीए साइन कर लें किसी भी बहुत टेक्निकल सोल्यूशन में जाए बगैर। उसके टेम्पलेट्स आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे और उसमें आप अपने जो है ना थोड़े बहुत रद्दबदल करके क्लॉजेस डाल के, बेहतर होगा किसी जो है ना नए दौर के वकील जो कि बहुत पुराने माइंडेड के ना हो, डिजिटल जो है ना सोल्यूशन से रिलेटेड थोड़ी सी नो how रखते हो, उनसे कुछ क्लॉजेस अपनी सिक्योरिटी के सेफ्टी के डलवा कर और जो है ना उस पर साइन करवा लें।
ठीक है sir thank you so much that is helpful. Second वाला जो एनडीए वाला तो uh, वाला कंसिडर किया वो तो ऑलरेडी बनाया भी हुआ है पर जो सेकंड वाला पार्ट था ना जिसमें आपने बताया कि वो रिमोट ए डब्ल्यू एस की एक वो मशीन के साथ उसको S S H protocol I think वो वाला ज़्यादा वैलिड है जिसमें आप लिमिटेड उसमें काम करवा सकते हैं वर्क स्पेस पे।
एग्जैक्टली आप ऐसे ऑटोमेशन टूल्स हैं जो कि जो है ना बेसिकली आप वर्किंग आवर्स के बाद उस मशीन को ऑटोमेटिक जो है ना वो शट डाउन या वो स्टेट सेव हो जाएगी एस थ्री में डब्ल्यू एस की और जो है मशीन टर्मिनेट हो जाएगी। तो उससे फायदा ये होगा कि आपकी बिल्स जो है ना वो लिमिट और बजट के अंदर रहेंगे और जैसे ही बंदा अपने वर्किंग आवर्स में आएगा या कोई जो है ना बेसिकली एस एस एच से कनेक्ट करना चाहेगा तो उसकी मशीन दोबारा स्पिन अप हो जाया करेगी।
ठीक है ठीक है sir thank you.
Thank you Anees भाई, ओवर टू you.
अच्छा। अच्छा, मैं कहता हूँ अगर स्ट्रीमिंग पॉसिबल है तो कर दे, ताकि स्टूडेंट जो है परेशान रहते हैं कि जी हमें रिकॉर्डिंग नहीं मिली, तो अगर स्ट्रीमिंग ऑन होगी तो उससे हमें एडवांटेज ये होगा कि हमें फिर जो है ना वो, अ, अपलोड करने की, वीडियो अपलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अनीस भाई मैं होस्ट बना देता हूँ आपको, आप कर लें।
ठीक है, मैं देखता हूँ कि क्या इसमें पॉसिबल है, मैं आप मुझे होस्ट तो बना दें, लेकिन मैं ये देख रहा था कि शायद, अ, उसके लिए, अ, हमारे पास पॉसिबिलिटीज क्या है, मैं ये देखना चाह रहा था।
लास्ट टाइम आपको याद होगा कोरोना में हमने स्ट्रीम यार्ड से इंटीग्रेट किया था, तो आई एम not sure.
नहीं, इसके अंदर अब तो वो, अब तो जो है ना वो हमारे पास, वो मेरे ख्याल से इसी के अंदर कहीं ऑप्शन होता होगा। अगर इन्होंने कौन सा वाला,
सर ये जूम में ऑप्शन होता है आप आप डायरेक्ट यूट्यूब।
मोर पे आ रहा है लाइव ऑन फेसबुक, मोर पे आ रहा है लाइव ऑन फेसबुक,
हाँ लाइव ऑन, उसमें यूट्यूब भी होगा एक ऑप्शन के अंदर,
ये यूट्यूब भी आ रहा है।
यूट्यूब के ऊपर कर दें, और आपके पास पेन वो आपके पास तो वो राइट्स होंगे, तो आप वो उसमें ग्रुप देख लें कौन सा ग्रुप है।
नहीं अनीस भाई ये राइट्स तो इमरान भाई के पास है।
नहीं वो मैं ट्राई करता हूँ, कहाँ पर आ रहा था आपके पास ये ऑप्शन, कहाँ पर आ रहा था?
मोर में, मोर में जो तीन डॉट्स है ना मोर एंड से पहले।
अच्छा, मेरे पास मोर नहीं आ रहा ना असल में, शायद मैं अपने अकाउंट से,
असल में मैं आप होस्ट नहीं है ना, मैं आपको होस्ट बना रहा हूँ।
ठीक है बनाए, फिर मैं देखता हूँ कि मेरे पास क्या है, या मैं फिर पी आई आई सी के, हाँ हाँ, लेकिन ये मेरे पास हाँ, मैं होस्ट
जी अब आप होस्ट हैं।
अस्सलाम वालेकुम सर।
तो, वालेकुम अस्सलाम।
अ, सर सर नासिर का का मैसेज आया था ग्रुप में कि वो पेज हैक हो गया है इसका इस्लामिक ग्रुप का।
अच्छा, तो रिकॉर्ड में गया, permission need from meeting host, send request. अच्छा, मैं अभी तक शायद होस्ट नहीं हूँ। मैं एक मिनट, एक मिनट मुझे दीजिएगा, मैं दोबारा जो है ना वो लॉगिन करता हूँ।
कर दिया सर।
ठीक है, मैं अभी फोन, फोन से तो लॉगिन हूँ। हाँ, अच्छा, यहाँ पर हूँ मैं होस्ट।
ठीक है, लेकिन मेरे पास दो डॉट नहीं आ रहे। यहाँ से एक मिनट, मैं यहाँ से इसको अपने कंप्यूटर से मैं कनेक्ट करता हूँ दोबारा इसको यूजिंग जूम। मैं किस तरह से कनेक्टेड? अच्छा, हम्म, अच्छा जी,
अच्छा अनीस भाई, बच्चे ये भी दरख्वास्त कर रहे थे कि आपके साथ इनका टाइम थोड़ा सा लिमिट हो रहा है, तो क्या ये पॉसिबल है कि हम छः तीस पे ही ये सेशन, यानी आप जैसे आ जाएं तो छः तीस पे स्टार्ट कर लें आप ये सेशन?
ठीक है, हाँ बिल्कुल छः तीस तक स्टार्ट कर लेंगे, लेकिन अगर आप पहले, अगर ये थोड़ा सा पहले भी आ जाते हैं तो अच्छी बात है।
नौ तीस तक।
मैं ये करूंगा कि मीटिंग जो है वो साढ़े नौ बजे तक एंड करूंगा, चाहे वो छह बजे ही स्टार्ट हो, ठीक है, है ना?
जी बिल्कुल। बिल्कुल ठीक।
तो उसमें ये होगा कि कुछ कुछ इन, अ, ये जो अ, अ, चीजें हैं ये आपसे भी सीख लेंगे, और कुछ जो कुछ चीजें रह जाएंगी वो फिर हम मैं उनको कराता रहूंगा।
ये बेहतर है सर। ये बेहतर है सर।
तो ये आज जैसे अभी आपने जो दो चार बातें बताई हैं, ये एक ऐसी बातें हैं जो शायद हम क्लास में बाज़ औक़ात, क्योंकि हम स्टडी कर रहे होते हैं, फोकस हमारा जो है वो उन चीज़ों पे होता है, तो वो इतना ना कर सके।
बिल्कुल ठीक।
तो ये आपने बड़ी अच्छी बात बताई थी, खुसूसन वो ब्रिंग योर ओन डिवाइस वाली बात और ये सब कुछ।
यस सर, वो वाली अ, ये ये तरीका सही है सर, इनाम भी आ जाएंगे, उनकी यूजफुल इंफॉर्मेशन भी हमारे लिए।
हाँ, तो थोड़ा सा अगर आप आधा घंटे हमें दे सकते हैं तो वो ज्यादा मजा आ जाएगा। वैसे अगर किसी टाइम नहीं होगा तो ठीक है, सही है ना?
बिल्कुल अनीस भाई, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल अनीस भाई, मैं साढ़े मैं छह बजे इंशाल्लाह ये मीटिंग स्टार्ट कर लिया करूंगा और फिर हम साढ़े छह से साढ़े नौ।
हाँ, भले फिर साढ़े छः, हाँ साढ़े छः बजे के बाद हम फिर उससे पहले पहले जो है वो अ, थोड़ी देर तक हम अ, इसको अ, चलाया करेंगे, और उसके बाद जो है वो अ, आप फिर चले जाया कीजिएगा, भले फिर हम स्टडीज के ऊपर चले जाएंगे, ठीक है?
जजाकल्लाह जजाकल्लाह जजाकल्लाह।
सही है,
सर क्योंकि रियल लाइफ क्वेश्चंस जो होते हैं ना वो ज्यादा उस हेल्पफुल होते हैं जब आपने अ, काम करना हो रियल लाइफ सिनेरियोज में। तो ये जो अभी सर, सर ने जिस तरह सवालों के जवाब दिए हैं वो काफी हेल्पफुल होते हैं।
ठीक है, जबरदस्त। अच्छा जी।
एक और दरख्वास्त इन बच्चों की ये थी अनीस भाई कि हमने ना बहुत बाइंड कर दिया है मॉड्यूल को कंप्यूटर विजन से मुतालिक, और आजकल जनरेटिव एआई और एनएलपी पे ज़्यादा टास्क ऑनलाइन और जो है ना वो।
सर।
जॉब रिक्वायरमेंट्स में आ रहे हैं, तो उसको भी अगर हम इंक्लूड कर लेंगे एनएलपी के पार्ट को, जैसे ट्रांसफॉर्मर्स।
बिल्कुल, इसमें देखें आपकी बात बिल्कुल सही है, ये पिछले वीक भी डिस्कस हुआ था, लेकिन आप ये देखें कि इसमें हमारे पास जो सेज मेकर का जो कंटेंट है उसमें उसमें हम जो है ना जो है ना वो आ, आ, कुछ चीजें ऐड की हुई हैं जिनका ताल्लुक आपको पता है इम्प्लीमेंटेशन के साथ साथ एनएलपी से भी है, तो वो हम वहां पर कर रहे होंगे।
जी जी। हाँ
ये जो कंप्यूटर विजन है असल में आ, इसमें हमें दो तीन हफ्ते अगर हम कंप्यूटर विजन के ऊपर हाथ साफ कर लें तो फिर हम बाकी चीजों पे जा सकते हैं ना। या तो हम ये डिसाइड कर लें कि यार हमें कंप्यूटर विजन पे नहीं जाना है तो वो एक अलग मसला है, लेकिन मेरा ख्याल है कि कंप्यूटर विजन भी इंपॉर्टेंट है। तो बात सही है, इसमें बीच में कोशिश करेंगे कि एनएलपी और जनरेटिव एआई के ऊपर भी लागे। मैंने इसमें स्पेशली तौर पर जनरेटिव एआई के हवाले से आ, एक चीज एक दो चीजें ऐड की है जो आप मैं बताऊंगा अभी। मिसाल के तौर पे मैंने उसमें चैप्टर एट और नाइन से कंप्यूटर विजन के ही चैप्टर एट और नाइन से आ, मैंने एक टॉपिक जो है वो चूज किया हुआ है जिसके अंदर हम जो है वो एक खराब इमेजेस को इनहेंस करते हैं और उनको अच्छी इमेजेस में कन्वर्ट करते हैं, जिसके लिए हम ऑटो इनकोडर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसके अंदर कंप्यूटर विजन के हवाले से जनरेटिव एआई भी मौजूद है। मतलब जनरेटिव एआई दो तरह की है ना, जिस तरह एआई दो तरह की है, एनएलपी और टेक्स्ट और इमेजेस, तो इस तरह जनरेटिव एआई भी दो तरह की है। तो कंप्यूटर विजन में हम जो है वो जनरेटिव एआई भी इस्तेमाल करेंगे। फिर जब हम सेज मेकर की तरफ जाएंगे और हमें टाइम मिला और आप लोग इस तरह पढ़ते रहे तो इंशाल्लाह हम फिर जो है उसके अंदर जनरेटिव एआई से रिलेटेड कुछ लैंग्वेज मॉडल भी डिस्कस कर लेंगे। इसके अलावा एक और चीज जो आप लोगों को शायद याद होगी वो मैं आपसे इस क्लास में भी शेयर करा दूंगा कि जनरेटिव एआई के ऊपर हमारा पूरा एक रिकॉर्डेड वीडियो है जो जियाउल्लाह खान साहब ने और कासिम सर ने मिलकर बनाई हुई है। वो मैं उसका उसका लिंक वगैरह भी आपसे शेयर कर दूंगा, तो अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो आप वो देख सकते हैं। वो रिकॉर्डेड वीडियो है, तकरीबन बारह वीडियो है जिसके अंदर जनरेटिव एआई के ऊपर काम हो रहा है, वो रिकॉर्डिंग भी हो रही है और हर वेंसडे को वो एक आ, आ, उनकी ऑनलाइन वो, वो भी होती है, तो वो वाली चीजें भी वहां पे भी आपकी कवर हो जाएंगी। मैं आपको आज जो है वो गिटहब का लिंक भी शेयर कर दूंगा जिसमें आपको पता लग जाएगा कि जो हम जनरेटिव एआई है वो कौन कौन सी चीजें पढ़ा रहे हैं। ये नाम भाई याद होगा ना आपको, हमारे पास एक पूरा एक ट्रैक है जनरेटिव एआई का जो हम अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर सकते हैं यहाँ,
जी बिल्कुल जी, अ, अनीस भाई ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे।
है ना। तो आप लोग जनरेटिव एआई के लिए फिक्र नहीं करें। जनरेटिव एआई का हमारे पास ना सिर्फ कंटेंट बहुत अच्छा है बल्कि हमारे पास ऑनलाइन वीडियोस भी हैं और नेक्स्ट वीक आप भी जो है वो ऑनलाइन सेशन ही होता है इत्तेफाक से वेंसडे के दिन, वेंसडे के दिन होता है, सैटरडे के दिन होता है, I believe Wednesday के दिन होता है।
मैं चेक कर लेता हूँ एक मिनट।
थर्सडे के दिन होता है।
सैटरडे तो कासिम वहाँ गया हुआ था ना इस्लामाबाद आई थिंक वेडनेसडे ही है जी
थर्सडे के दिन होता है, थर्सडे को।
थर्सडे को होता है।
थर्सडे थर्सडे ओके।
तो थर्सडे को आप लोग जनरेटिव एआई करना शुरू करते हैं, तो इससे क्या होगा कि हमें यहाँ से अपने टॉपिक कट नहीं करने पड़ेंगे। हम यहाँ कंप्यूटर विजन पढ़ते रहेंगे, वहां पर आप जनरेटिव एआई पढ़ते रहेंगे, दोनों को, दोनों के फ्लेवर मिलते रहेंगे। और कोई चीज मसला होगा तो आप इस क्लास में पूछ सकते हैं। मैं खुद उस क्लास के अंदर जो है ना वो पार्टिसिपेट कर रहा हूँ और बहुत सारी चीजों को एक्सप्लोर कर रहा हूँ और देख रहा हूँ। तो उसमें अगर कोई मसला होगा तो हम यहाँ पर आपको शेयर कर देंगे कि सर मैंने ये चीज बनाई थी जनरेटिव एआई के अंदर और मुझे ये मसला आ रहा है, वो हम आपकी यहाँ पे हेल्प कर देंगे। मैं भी होता हूँ, इनाम भाई भी होते हैं, कोई ज्यादा मसला होगा तो कासिम भाई को भी बुला लेंगे ऑनलाइन थोड़ी देर के लिए।
सर वो लिंक क्लास का लिंक वगैरह फिर शेयर कर दीजिएगा प्लीज।
अच्छा,
वो थर्सडे को जो क्लास हो रही होती है सही ऑनलाइन क्लास होती है।
ऑनलाइन क्लास होती है लेकिन वो स्ट्रीम होती है। आ, मैं आपको वो देखें, मेरी स्क्रीन नजर आ रही है आप लोगों को?
नहीं होती है ठीक है उसका जी।
अच्छा
Yes sir.
अच्छा, जब मैं वो उस जगह पे जाऊंगा ना तो आप लोग वो देख लीजिएगा पैनावर्स डाओ। आप तो सबसे पहले तो ये वाला चैनल जो है ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है? नजर आ रही है
सर चैनल का नाम क्या है, थोड़ा सा ऊपर कीजिएगा।
ये पैनावर्स डाओ? ये मैं जो हूँ वो सही, ये मैं आपको चैट विंडो पे डाल देता हूँ, आप तो जरा इस पे कनेक्ट करें। अच्छा जी, तो आप इसको देख सक रहे हैं ना ये पैनावर्स डाओ को? कोई कनेक्ट कर सका है अभी तक इसको?
जी सर।
क्या दबा दिया यार जो एआई कंपनी, पता नहीं मैंने कौन सी की दबा दी है जो एआई कंपेनियन मेरे पास आ रहा है और वो साला बंद नहीं हो रहा। एनोटेशन दबा दी, क्या दबा दिया? ठीक है, ओके। अच्छा, तो हम कहाँ पर है? हम ये पैनावर्स डाओ की जो वेबसाइट है इसके अंदर अगर आप प्ले लिस्ट में जाएंगे, ये जा रहे हैं आप लोग देख रहे हैं, प्ले लिस्ट आ रही है आपके पास?
जी सर।
जी सर।
हाँ, तो ये देखें, ये जनरेटिव एआई की पूरी प्ले लिस्ट है और ये हर थर्सडे को क्लास होती है। आ, तो आप जो है ये आ, हर थर्सडे को आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं।
ठीक है, आखिरी क्लास जो है वो मेरे ख्याल से इसमें हो चुकी है। इसके अलावा जो है इसकी दो प्ले लिस्ट है, एक तो ये वाली प्ले लिस्ट है और एक है ये वाली जनरेटिव एआई वाली। ये वाली प्ले लिस्ट पे जाना है आप। ठीक है, अभी इसकी तीन क्लासें हुई
क्लास टाइमिंग क्या है?
हैं। क्लास टाइम मेरे ख्याल से एट आठ बजे। अच्छा, मजे की बात यह है कि अगर क्लास में नहीं भी जा सकते, आपके पास वीडियोस मौजूद हैं। इसके अलावा एक और चीज जो है वो वो लिख दिया है।
हेलो।
हेलो जी, कुछ सवाल करना चाहे तो हाँ बोलो।
सर।
जनरेटिव एआई लिख दें डायरेक्ट गिटहब की रेपो आ जाएगी।
अच्छा, फेमस चल रहे हैं इसका मतलब है।
अलग चल रहे हैं थोड़े से सर।
अच्छा, थोड़ा सा अलग चल रहा है। अच्छा, आप देखो ये जो हमारी एआई है इसके अंदर कहाँ गया वो, ये लर्न जनरेटिव एआई। ठीक है, ये देखें इसमें पूरे के पूरे कोड वगैरह भी पड़े हुए हैं। तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ से वीडियो देखेंगे और उसके अंदर जो कोड रेफरेंस है वो यहाँ से पकड़ लेंगे आप। ये मैं आप लोगों से लिंक भी शेयर करने की कोशिश करता हूँ। चैट क्यों नहीं आ रही इसमें?
हम्म कॉपी पेस्ट कर देता हूँ मैं एक बार।
चैट ओके यार, मैंने वैसे कर दिया है। ठीक है जी,
बेस्ट हो गया।
बेस्ट हो गया ना। तो अब आपके पास दोनों चीजें। इसके अलावा हम ये करेंगे कि इंशाल्लाह एक आधा क्लास के बाद थोड़ा सा हमारी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो गई तो मैं आप लोगों के लिए ये करूंगा कि सैटरडे के दिन जो है वो एक लेट नाइट क्लास जो है जिसके अंदर हम कोडिंग प्रैक्टिस कर रहे होते हैं जनरेटिव एआई की, वो हम कर लेंगे आ, किसी वक्त सैटरडे या संडे को। सही है? यानी कि दस बजे या ग्यारह बजे एक सेशन रख लेंगे एक घंटे का। आ, क्या फीजिबल है आप लोगों के लिए, दस बजे या ग्यारह बजे?
दस बजे सर।
सर दस बजे।
ठीक है, तो आ, फिर दस बजे जो है हम अपना सेशन एज यूजुअल साढ़े छः से साढ़े नौ बजे तक चलाएंगे। और फिर दस बजे तो फिर ज़्यादा मेरे लिए इजी नहीं रहेगा, लेकिन साढ़े दस बजे से लेकर बारह बजे तक डेढ़ घंटा जो है वो हम फिर जनरेटिव एआई के ऊपर ही काम किया करेंगे कोड वाला। लेकिन वो सिर्फ उन लोगों के लिए फिजिबल होगी जो ये पढ़ चुके हैं। सही है?
ठीक है।
तो ये चार वीडियो प्लीज जरूर देख लीजिएगा। ये मैं लिंक जो है वो एक बार दबा और आप लोगों से शेयर करा रहा हूँ।
सर ये बेहतर हो जाएगा।
ठीक है, तो आज से आप आप इस इस वीक जो है वो आप ये वीडियो कंप्लीट कर लें और सर जिया का और सर कासिम का जो है वो थर्सडे की वीडियो भी देख लें तो फिर जो अगला सैटरडे आएगा तो उसके लिए फिर आप बता दें सैटरडे का दिन फिजिबल है या संडे का दिन?
सर ये
सैटरडे का दिन अगर फिजिबल है आपका तो हम रात को साढ़े दस से बारह बजे तक कोड के ऊपर जो है वो काम कर लेंगे, कोड चला चला के देखेंगे तो एक सेशन कर लूंगा, वो कोलैबोरेटिव सेशन होगा, यानी हर आदमी कोड चला रहा होगा ना, किसी एक की स्क्रीन शेयर कर देंगे, कोड चला रहे होंगे, मुझे काम नहीं करना पड़ेगा, आप में से कोई एक अपनी स्क्रीन शेयर कर लेगा, हम सब एक दूसरे को गाइड करते रहेंगे और चीजें चला चला के देखते रहेंगे। क्या ख्याल है?
सर संडे कर लें।
संडे भी कर लेंगे, सैटरडे संडे दोनों कर लेंगे, थोड़ा सा टाइम निकाल लें या फिर संडे कर लेंगे, जो भी होगा हम डिसाइड कर लेंगे ना। आप लोगों के पास वो ग्रुप तो बना हुआ है, ग्रुप पे तो हो ना आप लोग, कौन सा ग्रुप है वो?
व्हाट्सएप का जो आपने बनाया हुआ है।
ये आपने व्हाट्सएप शेयर किया था ना, आपने व्हाट्सएप ग्रुप का पार्ट बनाया था ना?
हाँ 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 बिल्कुल, तो व्हाट्सएप ग्रुप शेयर है, मैं इसके अंदर जो है ना वो आपको मैसेज कर दूंगा। सही है?
सर नासिर अनीस और क्यूए का ग्रुप है मेरा ख्याल है ये वाला आपने इसमें हमें ऐड किया।
नहीं ये वाला नहीं है, मैंने एक, एक वैसे तो वो भी है, आ, लेकिन एक ग्रुप है जिसमें सिर्फ एडमिन को राइट्स हैं मैसेज करने के, उसका नाम है पी आई आई सी। एक आ, वो मैं ग्रुप आपका नाम उसको दोबारा देख लेता हूँ, रुक जाओ।
अ, सर ये।
Sir quarter four A I batch thirty six.
जी सर।
हाँ ये मैंने एडमिन ओनली किया हुआ है ताकि आप लोगों को बाकी जो ग्रुप्स हैं उसमें आप लोग आपस में भी डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, ये मैं इसका ग्रुप का जो है लिंक जो है वो आपकी व्हाट्सएप की चैट के अंदर दोबारा डाल रहा हूँ, सॉरी इसकी ग्रुप की चैट में जो है वो दोबारा डाल देता हूँ ताकि आप लोग इसको ज्वाइन कर लें जिसने ज्वाइन नहीं किया हुआ। ये मैंने चैट का लिंक, व्हाट्सएप की चैट का लिंक जो है वो आपको डाल दिया है, तो ये आपके पास ये ग्रुप ही है। ठीक है जी, एनीथिंग एल्स हो गया सब कुछ? अच्छा जी, फिर पढ़ाई पर दोबारा आ जाए। अच्छा, पिछले वीक जो है हमने जो है वो <clears throat> कुछ चीजें डिस्कस की थी कंप्यूटर विजन के हवाले से, याद आ रही है आप लोगों को वो?
बिल्कुल। आपने कैप्चर कैमरा कैप्चर करना और एक वो मॉडल चला के दिखाया था कैसी यूआरएल से।
तो किसी ने बाद में चलाया? सिर्फ फरमाइश ये करता रहता है कि हमें ये सिखा दो वो सिखा दो, लेकिन प्रैक्टिस नहीं करते आप लोग।
सर हमने वो ओपन सीवी वाला चलाया था, वो हमारे पीसी पे एरर आ रहा था, उस पे सिंटैक्स एरर।
क्यों नहीं आया चाहिए? तीसरे सेमेस्टर में आ गए आप लोग।
वो।
सर मैंने चलाया था, मेरे पास चल रहा है फेस डिटेक्शन।
अच्छा, तो देख लो जो जो इसमें इश्यूज हैं, चैलेंजेस हैं, वो आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है, ताकि कोई मसला ना हो बीच में।
अच्छा, और वो जो, अच्छा कुछ स्टेप्स याद है? मैं आखिरी में जल्दी से एक मिनट के लिए पैचअप कर रहा हूँ। हमारे पास ये हमारी चीजें थी ना, ये सब सात चीजें याद आ गई आप लोगों को? अगर आपको कोई कंप्यूटर विजन का प्रोग्राम बनाना है तो उसमें क्या चीजें होंगी आपके पास? कोई मुझे बता सकता है? किसी को याद आ रही है? ये सब चीजें याद है, समझ में आई नहीं है, ताकि मैं आगे मूव हो जाऊँ?
जी सर बिल्कुल सर जो लास्ट आपने असाइनमेंट भी साइन की थी वो भी
हाँ, तुमने क्योंकि बातें कर ली है तो, तो मुझे बताओगे कि आ, क्या आ, चीजें हैं, इनका क्या मतलब है, कुछ समझ में आ रही है कहानी?
जी जी समझ में आया। मैं
Can you explain please step one to nine?
Sir
पहले तो देखें, सबसे पहले हम लाइब्रेरी इंपोर्ट करें क्योंकि जो हमारे कंप्यूटर विजन के फंक्शन है वो लाइब्रेरी के अंदर है। फिर हमने लाइब्रेरी से फिर हमने जो सेकंड थर्ड नंबर पे हमने एक मॉडल प्री ट्रेंड उठाया था उसको इस्तेमाल किया था।
ठीक है।
फिर हमने एक लूप चलाया उसके अंदर।
अच्छा, अब एक तुमने बात बिल्कुल सही की, इसमें एक चीज और मैं ऐड कर दूं कि हमें कंप्यूटर की लाइब्रेरी किसके लिए चाहिए? इंपोर्ट लाइब्रेरीज। एक तो कंप्यूटर विजन के लिए चाहिए,
हम्म।
लाइक ओपन सीवी, और दूसरा for model loading and,
model load करने के लिए हम लोगों ने यूज किया था।
हाँ सही है, दो हमें लाइब्रेरी चाहिए। ठीक है, एक लाइब्रेरी चाहिए हमें जिसके जरिए हम कंप्यूटर के कैमरे को कैप्चर कर सकें, ठीक है, और दूसरी किस लिए चाहिए हमें? मॉडल लोडिंग के लिए और प्रिडिक्शन के लिए। उसकी कोई एग्जांपल क्या हो सकती है? टेंसर फ्लो।
टेंसर फ्लो लोड हो गया आपका, पाईटॉर्च लोड हो गया।
हाँ ठीक है, उसके बाद जो है सबसे पहले तो हमने लाइब्रेरी इंपोर्ट कर ली। अब इसके लिए स्टेप जीरो भी मैं डाल देता हूँ, जो एक आ, शायद आप लोगों को याद, आ, मैं ये समझ रहा हूँ कि ये होगा, लेकिन फिर भी मैं डाल देता हूँ। स्टेप वन इंस्टॉल,
सर पाइटार्च लाइब्रेरी स्टडी नहीं की।
नहीं, वो एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बताया, वो ये नहीं पढ़ी हमने यहाँ पर।
ठीक है, अब हमारे पास ये है कि हमने लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है। आ,
सर ये ये एक सवाल पूछ सकता हूँ मैं ओपन सीवी जो है अभी भी रेलेवेंट है यानी कि अभी भी यूज हो रही है प्रैक्टिकली या क्योंकि मुझे कुछ बता कोई लोग
आ,
मैं
बता रहे थे कि जो है ना ये ऑब्सोलीट हो गई है।
बिल्कुल, देखो बात यह है कि मैंने ए, एक चीज लास्ट टाइम क्लास में भी पढ़ाई थी कि देखिए जब आप कोई लाइब्रेरी इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपको कॉन्सेप्ट पकड़ने हैं।
मैं
कॉन्सेप्ट समझ रहे हो ना, यानी कि आपको पता होना चाहिए कि इस कोड से हमें कॉन्सेप्ट क्या लर्न करना है।
जी सर।
ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मिसाल के तौर पर एक कोड लिखा हुआ है यहाँ पर, वो मैं कोड आपको शेयर भी कर देता हूँ। कहाँ गया वो कोड भाई?
और दूसरा इसमें होता है कि अगर आपका एक काम आसानी से हुआ हुआ है तो भाई नई तरफ क्यों जाए, हम उसी को इस्तेमाल करके काम कर लेंगे। बहुत सारे रिसर्च प्रोडक्ट्स में ऐसे ही हो रहा होता है।
हाँ ठीक है। अब मिसाल के तौर पर आ, मैंने आप लोगों को एक कोड शेयर किया था। अब उस कोड से हमें ये देखना है कि भाई उस कोड से हमने लेसन लर्न किया है और वो लेसन ये है कि मिसाल के तौर पर अगर कोई और अच्छी लाइब्रेरी है, अगर कोई और अच्छी लाइब्रेरी है जो हमें कैमरा कैप्चर के लिए हेल्प कर रही है तो हम वो पकड़ लेंगे। ओपन सीवी हम इसलिए इस्तेमाल कर रहे थे ऑलरेडी अवेलेबल है, उसके कोड बेस अवेलेबल।
एग्जैक्टली।
लेकिन अगर आपके पास कॉन्सेप्ट मिलते जुलते होते हैं ना, जैसे पाई टार्च का और टेंसर फ्लो का जो कॉन्सेप्ट है वो मिलता जुलता है, तो आपको ये चीज समझनी है कि यार मुझे असल चीज है मुझे कैमरा कैप्चर करना है, तो कैमरा कैप्चर करने के लिए मुझे कोई लाइब्रेरी चाहिए, वो मैं लाइब्रेरी इंस्टॉल करूंगा, कैमरा कैप्चर करना शुरू कर दूंगा, मॉडल भी लोड कर लूंगा, उससे प्रिडिक्शन करना शुरू करूंगा। अब लूप स्टार्ट करूंगा मैं, लूप क्यों स्टार्ट कर रहा हूं मैं ये बता सकता है?
हम्म। वो हमें कैमरे के वो फ्रेम्स कैप्चर करने हैं ना उसके लिए एक से ज्यादा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हमें असल में कैप कैम यार वो कोड कहाँ गया गया, मैं एक मिनट को देखता हूँ। कोई वो गूगल ड्राइव का लिंक शेयर कर सकता है? मैं जरा लेजी हो रहा हूँ, या मैं खुद ही ढूंढूं। चैट के ऊपर कोई गूगल ड्राइव का लिंक शेयर कर दे।
सर एक दीजिएगा नमाज के लिए।
कर रहा है कोई? क्या कह रहे हो?
सर मिनट्स का ब्रेक दीजिएगा।
हाँ ब्रेक देते हैं बस, एक आखिरी आखिरी चीज़ है, फिर नमाज के लिए ब्रेक दे देते हैं। चैट के ऊपर आ गया कुछ?
जी जी शेयर हो गया।
ठीक है, आप किसी ने कोड ही शेयर कर दिया ना पूरा, वो
लिंक भी शेयर कर दिया गूगल ड्राइव।
गूगल ड्राइव का लिंक शेयर कर दिया ना, ये ज्यादा जरूरी है ना, इससे वो गूगल ड्राइव खुल जाएगी तो मैं अब आपको ज्यादा चीजें जाएंगी ना।
हम्म।
अब इसके अंदर मैंने वो कोड अलग से वो शेयर किया था। अब ये जो कोड है, जब मैं ये कोड पढ़ने जा रहा हूँ, ये कोड ओपन करने जा रहा हूँ, ओपन विद प्रीव्यू कर रहा हूँ, प्रीव्यू हो जाओ हो जाओ, ये प्रीव्यू हो गया। अब मुझे सिर्फ ये चीज करना है कि भाई मुझे ये काम क्या करना है। मैंने यहाँ पर एक लूप इसलिए बनाया हुआ है कि मैं क्या कर रहा हूँ, फ्रेम कैप्चर करना है मुझे। फ्रेम मुस्तकिल आगे बढ़ते जा रहे हैं तो इसलिए मुझे लूप है, एक के बाद एक फ्रेम में जो है वो कैप्चर करता रहूंगा, और मैं इसलिए मैंने लूप बनाया हुआ है, उसके अंदर मैं फ्रेम को कैप्चर कर लूंगा, तो मुझे वही वाला काम करना है जो एक इमेज पे करना है, दैट्स इट। अब फ्रेम कैप्चर कर, कैप्चर करने के लिए, मॉडल की प्रिडिक्शन करने के लिए मैं कौन सी लाइब्रेरी इस्तेमाल कर रहा हूँ, कौन सा मॉडल इस्तेमाल कर रहा हूँ, वो मेरा मसला, मेरी अपनी चॉइस है,
हम्म।
ठीक है, दैट्स इट। और ये चीज मैंने आपको लिख दी। तो अगर आपको ये लगता है कि यार ओपन सीवी जो है वो आप आउटडेटेड हो चुकी है, तो आप जो है वो उससे बेहतर कोई लाइब्रेरी इस्तेमाल कर ले, मुझे कोई इतराज नहीं।
और कोई सवाल इस हवाले से? ठीक है जी, तो फिर दस मिनट का हम ब्रेक लेते हैं, क्योंकि टाइम वैसे ही काफी जाया हो गया है। जाया तो नहीं हुआ लेकिन हमने टाइम काफी लगा दिया है। दस मिनट का ब्रेक है, ठीक है, मैं रिकॉर्डिंग पॉज कर रहा हूँ। तो अब हमारे पास शेयर मैं कर रहा हूँ डीप लर्निंग की मशहूर बुक। अच्छा, अपनी लास्ट क्लास के अंदर हमने ये चीज़ डिस्कस की थी कि भाई हमारे पास क्या क्या चीज़ें होती हैं। एक होती है इमेज सेगमेंटेशन, एक होती है इमेज डिटेक्शन और एक हमारी क्लासिफिकेशन। अच्छा, क्लासिफिकेशन दो तरह की होती है, single label multi class classification और मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन। ठीक है, इसमें कोई सवाल हो तो बताएं, वरना फिर मैं आगे चला जाता हूँ।
सर ये थोड़ा रिपीट कर दीजिएगा क्लासिफिकेशन और समथिंग एल्स जो अभी आपने बोला प्लीज.
नहीं है। अच्छा, ये देखें, इसमें लिखा हुआ भी नजर आ रहा होगा आपको, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है और मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन है। आप इसमें देखें कोई फर्क नजर आ रहा है दोनों में आपको?
Yes yes sir, understand understand, thank you.
ठीक है, फर्क नजर आ रहा होगा। ये वाली क्लासिफिकेशन तो हम करते रहे हैं पिछले तीन क्वार्टर्स के अंदर, ये वाली चीज जो है वो हमारे लिए नहीं है, इसको हम देखेंगे कि हम ये कैसे करेंगे। ठीक है जनाब। अच्छा जी, आगे हम चले गए। लास्ट टाइम हमने ये भी बोला था कि हमारे पास दो तरह की सेगमेंटेशन होती है, एक होती है सेमेंटिक सेगमेंटेशन। ये कॉन्सेप्ट मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जब मैं आपको प्रैक्टिकल करा रहा हूँ इसका, तो उस वक्त आप लोग परेशान ना हो जाए। सेमेंटिक सेगमेंटेशन होता है each pixel is independently classified into semantic category like cat. तो if there are two cats in the image, the corresponding pixels are are mapped to same generic cat category. और दूसरी होती है instance segmentation, which seeks not only to classify image pixel by category but also parse out individual object instances. In an image with two cats, it instance segmentation will treat cat 1 and cat 2 as a two separate classes of pixels. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है दोनों को पर्सन कह रहा है, इसका मतलब है ये कौन सी वाली क्लासिफिकेशन है?
Instance.
नहीं, ये पर्सन वन पर्सन टू नहीं कह रहा ना।
सर ये सिमेंटिक है।
Semantics.
ठीक है, अगर वो पर्सन वन और हाँ पर्सन वन पर्सन टू कहेगा तब ये इंस्टांस सेगमेंटेशन होगी।
सेगमेंटेशन हो गई तो।
अच्छा, अब हमारे पास वही एक पेट का डेटा सेट है जिसको हम जो है वो अ, करने जा रहे हैं। अब मैं ये देखता हूँ कि मेरे ये पेट का डेटा सेट मेरे यहाँ पर डाउनलोड था कहीं, deep learning Python master class. मैंने आप लोगों को एक बुक कराई थी, कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई? अच्छा, मैंने आप लोगों को एक अ, वो भेजी थी ना एक अलग से, कहाँ गई यार वो, डायरेक्ट ढूंढ ही लेता हूँ यार, मैंने कोलैब के ऊपर बनाई होगी। अच्छा, ये मैंने एक लाइब्रेरी जो है वो टेस्ट कर की हुई है, मैं इसको आप शेयर भी करा रहा हूँ। तो ये मैं आप लोगों को कहाँ पे शेयर कर रहा हूँ? चैट के ऊपर। सबसे पहले तो चैट पे शेयर करा रहा हूँ आपको एक नोटबुक जो मैंने आपके लिए पहले से रेडी करके रखी हुई है, ताकि हमारा कुछ टाइम बच जाए। आप देखें क्या ये नोटबुक अपने पास आप खोल सकते हैं? जो जो खोल हो जाए वो जरा हाथ उठा दे।
सर ये लिंक आप व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया करें यहाँ से फिर जब अ, हमारी वो खत्म हो जाती है।
मैंने असल में ये व्हाट्सएप ग्रुप पर किया हुआ है, लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप में मसला ये है कि जब नई नई चीज़ें आती हैं तो वो पुरानी चीज़ें जो है ना वो गायब होती रहती है। अगर वरना ये है कि मैं उसमें अगर आप जाके देखेंगे अगर आप पीछे, तो वो व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर होती रहती है ना। इसके अलावा मैंने जो है ये आप लोगों को जो गूगल ड्राइव दी हुई है, इसके अंदर भी जो है वो ये चीज़ जो है वो शेयर्ड है। यहाँ पर देखें इसके अंदर कंप्यूटर विजन ये है, deep learning with computer notebook master, और अ, मैं इसमें बल्कि एक काम ये ये भी कर रहा हूँ, आपका आइडिया अच्छा है कि ये यहाँ पर मैं इसको खुल गई है, ठीक है जी।
यस सर खुल गई है।
तो मैं इसमें देख रहा हूँ कि मैं इसको अगर डाउनलोड कर सका। अच्छा, मैं काम करता हूँ कि एक टेक्स्ट फाइल बनाता हूँ। आज की जो नोटबुक्स है वो भी मैं इसमें डाल रहा हूँ और ये रिकॉर्ड भी है, तो ज़रा देख लीजिएगा। और बाकी लोगों की भी जो है हेल्प वेल्प कर दीजिएगा अगर कोई मसला हो कि भाई ये मसला है तो वो मसला है। कहाँ गया, यहाँ से मैं शायद नहीं जा पाऊंगा क्योंकि ये नोटबुक यहाँ की नहीं है। इसमें मैं ऐड करने के लिए क्या करूँगा, एक मिनट करते हैं भाई, न्यू विंडो।
तो अगर आप सेम अकाउंट यूज कर रहे हैं तो वहां पर आके कॉपी टू गूगल ड्राइव अगर आप करेंगे तो ऑटोमेटिकली अवेलेबल हो जाएगी।
हाँ मैं वही देख रहा था असल में, फाइल अपलोड करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। डेटा
सर ड्रैग एंड ड्राइव कर देंगे तो वो अपलोड हो जाएगी।
ओके ओके, अच्छा कोई ये गूगल ड्राइव खोल के देख सकता है, उसमें नोटबुक्स ड्यूरिंग द क्लास नाम का एक टेक्स्ट फाइल और भी है जो मैंने ऐड की है, वो नजर आ रही है? कोई कंफर्म कर सकता है, चेक कर सकता है? ये देखें नोटबुक्स ड्यूरिंग द क्लास जो है, ये मैंने एक टेक्स्ट फाइल जो है वो ऐड की हुई है, इसको मैं, है ना, इसको आप प्रीव्यू करके देख सकते हैं।
जी सर, नजर आ रही फाइल।
अगर ये हो जाती है प्रीव्यू तो। और इसके अंदर मैंने ये बता भी दिया है कि भाई इस तारीख को हमने ये वाली नोटबुक डिस्कस की थी। सही है भाई?
जी सर मिलती है।
ओके, तो अब हमारे पास ये इमेज डिटेक्शन की एक जो बुक है वो यहाँ पर हमारे ये नोटबुक है। आ, इसको हम असल में पिछली वाली क्लास से डिस्कस करते हुए आ रहे हैं, तो मैं आपको ये चीज़ बताना चाह रहा था। पिछली वाली क्लास के अंदर जो है वो हमने कुछ लाइब्रेरीज वगैरह डिस्कस की थी। आ, अगर आप लोग कोई कोई ऐसा है आप में से जो पिछले वीक भी था क्लास के अंदर?
जी सर।
जी सर।
ठीक है ना, तो कुछ याद आ रहा है ये वाली चीज़ हमने पढ़ ली थी?
जी सर।
अच्छा अच्छा, और ये भी पता लग गया होगा आपको, कोई बता सकता है कि ये वाली जो लाइब्रेरीज है हम क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं?
सर ये बेसिकली इमेज से डील करने के लिए कि हमने अपने सिस्टम से इसके ऊपर लेके आना
हाँ ठीक है, एक एक लाइन में अगर इसका जवाब होगा तो क्या होगा इंग्लिश में?
Dealing with the operation of the images.
अच्छा, और इसका और आसान बताओ, और कोई बता सकता है? अगर कोई इसका वन लाइनर इस इस बात का कि भाई ये साइड, और अगर आप चाहें तो ये पढ़ भी सकते हैं, ये क्या लिखा हुआ है,
इमेज प्री प्रोसेसिंग।
और drawing on to the image.
और drawing in On to the image.
ठीक है। अच्छा, अब इसी तरह फॉर डाउनलोडिंग है, तो यहाँ पर देखें ये सब कुछ लिखी हुई है, ये फ्रैंकोइस चोले ने ये बनाई है या गूगल वालों ने जो बनाई है वो काफी, देखो इसके अंदर काफी अच्छा काम किया हुआ है। अगर आपको डाउनलोडिंग है तो आप ये इस्तेमाल कर रहे हैं, और ड्राइंग करने के लिए, इमेज के ऊपर ड्राइंग करने के लिए, ये बात आप लोगों को हजम हो रही है कि ड्राइंग का मतलब क्या है इमेज के ऊपर?
सर इमेज के ऊपर हम जैसे वो अभी हमने ब्लर किया था या उस तरीके से जैसे कलर
हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, इमेज के ऊपर अगर हमें ड्राइंग करनी है वो कैसे करेंगे अभी हम देखते हैं, तो उसके लिए हम ये सब चीजें इस्तेमाल करेंगे।
ड्रॉ करना है।
ये वाली चीज, ये वाली चीज, ये सारी चीजें देखें कि यहाँ पर हमारे पास टेंसर फ्लो अवेलेबल है या नहीं है। यहाँ पर देखें इस वाले डिस्प्ले फंक्शन के अंदर ये सिर्फ इमेज डिस्प्ले हो रही है, इसमें कोई सवाल किसी को पूछना है तो कर ले।
सर जो ऊपर इन्फ्रेंस टाइम लिखा वो इन्फ्रेंस क्या है? इन्फ्रेंस टाइम
इन्फ्रेंस का मतलब होता है प्रिडिक्शन, हम तो प्रिडिक्शन यूज करते हैं ना, मॉडल डॉट प्रिडिक्ट, लेकिन उसका एक और टेक्निकल नाम जो है वो इन्फ्रेंस है।
और कंप्यूटर विजन में इन्फ्रेंस यूज होता है?
हर जगह यूज कर सकते हैं आप, मतलब अगर आप कोई और भी मॉडल बना रहे हैं और बोलेंगे यार ये मेरा प्रिडिक्शन इंजन की जगह आप लिख दें इन्फ्रेंस इंजन, तो बात एक ही है, सिनोनिम्स है इस तरह। अच्छा, ये वाली चीज भी समझ में आ गई होगी, इसमें कोई सवाल हो तो
जी सर।
सर ये तो इमेज शो कर देगा जब फंक्शन कॉल करेंगे।
बस ठीक है। ये थोड़ी सी मुश्किल है, लेकिन आप अगर इसको गौर से पढ़ेंगे तो ये भी आपको समझ में आ जाएगी। आप इसमें कोई सवाल हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा। ये वाली बात मैं इसको वन बाय वन चला के लेके जा रहा हूँ कि भाई देखिए इसके अंदर सबसे पहली लाइन जो है ये वाली, ये वाली चीज समझ में आई है आपको?
जी सर।
क्या कर रही है ये, ये वाली जो लाइन है क्या करती है?
सर कॉमा से पहले फर्स्ट लाइन में अंडरस्कोर डाला है ये सर एक्सप्लेन कर दें।
अंडरस्कोर
बिल्कुल कर देते हैं, लेकिन पहले मेरे सवाल का जवाब बताओ कि ये लाइन कुछ पता है क्या कर रही है?
मैं भी डाल दे दोबारा आ जाएगा।
नहीं, नहीं पता।
और ये टेम्प फाइल के एंड में जो उसका सफिक्स जो है जेपीजी कर रही है।
हाँ ग्रुप वाले
अच्छा, सबसे पहले ये जो है ये एक हमने एक टेम्प फाइल जो है ये यूज की हुई है। आप देखें इसमें कोई टेम्प फाइल का कोई ब-, यहाँ पर देखें हमने एक इंपोर्ट की हुई है टेम्प फाइल। ये टेम्प फाइल एक लाइब्रेरी है जिसके जरिए हम टेम्परेरी फाइल बनाते हैं। टेम्परेरी फाइल का फायदा ये होता है कि जब हमारा ये सेशन या नोटबुक खत्म हो जाएगी तो टेम्परेरी फाइल भी
खुद ब खुद डिलीट हो जाएगी।
जाएगी खुद ब खुद ही, तो हमें रिमूव करने की जरूरत नहीं है, हमें थोड़ी देर के लिए ही जो है वो हमें ये टेम्प फाइल के ये चाहिए। तो इसके दो, अ, इसके दो जो है वो, अ, वेरिएबल रिटर्न करता है, पहला वाला और दूसरा वाला। पहला वाला हमारे किसी काम का नहीं होता तो हम उसके लिए अंडरस्कोर लगा देते हैं। अगर कोई जो है वो आप वेरिएबल जो है वो चाहते हैं कि वो उस वेरिएबल से कोई काम वाम लेना ना हो, तो ये हमारी नोटेशन है कि हम उसकी जगह पर क्या लिख देते हैं, underscore. Underscore is a valid variable name, इसको आप समझिएगा। Underscore is a valid, valid variable name in Python, तो हम अंडरस्कोर लगा देते हैं। फायदा ये होता है कि हम पहचान लेते हैं कि जहां अंडरस्कोर लगा हुआ है, जैसे मैंने पहचान लिया कि यार यहाँ पे अंडरस्कोर लगा हुआ है ना, तो इसकी हमें जरूरत नहीं है इस वेरिएबल की, हम इसको डिस्कार्ड करना चाहते हैं। तो हम अगर, अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे ए भी लिख दूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पर ए लिख दूंगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं यहाँ अंडरस्कोर लिख रहा हूँ तो इसका मतलब है कि मुझे याद रखना है कि ये वाला वेरिएबल का जो वैल्यू है मुझे किसी काम से नहीं है, तो मैंने इसलिए पहले वाले वेरिएबल के लिए कहा जगह अंडरस्कोर लगा दिया। ये एक नोटेशन है, ठीक है। दूसरे वाले वेरिएबल की मुझे जरूरत है, उसमें अंदर मुझे फाइल का नाम मिल जाएगा जिसका एक्सटेंशन जेपीजी होगा। वो फाइल का नाम जो है और उसका नाम होगा, फाइल का नाम का एक्सटेंशन जेपीजी होगा, लेकिन जो उसका नाम होगा वो टेम्परेरी होगा, 1 2 3 4 5 या हैश 1 2 3 4 5। मुझे उसके नाम से नहीं पता वो कैसे नाम जनरेट होगा, उसका नाम जनरेट हो जाएगा और मुझे इस फाइल के अंदर मिल जाएगा विद एक्सटेंशन। ये फाइल का नाम है, फाइल नहीं है ये। बात समझने की कोशिश कर रहे हैं आप? ये मुझे एक टेम्परेरी फाइल का नाम बनाकर दे रहा है, दैट्स इट। फाइल बना के नहीं दे रहा ये,
सिस्टम खुद जनरेट करेगा।
फाइल बनाकर नहीं दे रहा, ये सिर्फ एक टेम्परेरी फाइल का नाम बना के दे रहा है मुझे।
सर वो फाइल का नाम खुद जनरेट करेगा।
यस सर यानी ये एक वेरिएबल है।
हाँ, खुद ही जनरेट कर देगा। मतलब मैं मिसाल के तौर पर ये जब भी नोटबुक चलेगी तो एक मुझे, या इसमें एक जो लेसन लर्निंग है कि भाई हमें बाज़ औक़ात टेम्परेरी फाइलों के नाम चाहिए होते हैं। एक मिनट होल्ड कीजिएगा। अच्छा, तो टेम्परेरी फाइल का जो नाम है वो ये हम मुझे बना के दे देगा। अब मुझे, मुझे सोचने की जरूरत नहीं है कि मैं टेम्परेरी फाइल का नाम खुद बनाऊं। वैसे तो हम खुद भी बना सकते हैं। हम जो है ना एक, आ, याद होगा ना, हम हमारा रैंडम फंक्शन है, हम रैंडम फंक्शन से कोई नंबर जनरेट करें और वो नंबर जनरेट करने से एक नाम बना लें। ये सारी कहानी के लिए ये मेरे पास एक लाइब्रेरी मौजूद है। ये मुझे एक, आ, टाइम टेम्परेरी फाइल का नाम मुझे बनाकर दे देगी, ठीक है।
इसको बनाने का फायदा
क्या होता है?
दोबारा बोले, आवाज बड़ी स्लो आई आपकी।
सर इसको क्यों बनाते हैं, क्या फ़ायदा है इसका?
हाँ, फायदा ये होता है कि अगर मुझे एक ही फंक्शन बार बार यूज करना है और उसमें टेम्परेरी फाइल बनानी है, क्या बनानी है? टेम्परेरी फाइल बनानी है, यानी थोड़ी देर के बाद मैं उस फाइल से का काम खत्म हो जाएगा, तो मैं उसके लिए टेम्परेरी फाइल बना लूं बजाय परमानेंट फाइल बनाने के। अब परमानेंट फाइल बनेगी तो फिर मुझे उसको रिमूव भी करना पड़ेगा, तो हर मर्तबा नया नाम भी सोचना पड़ेगा उसके लिए। तो एक मेरे पास ये अच्छा आइडिया है कि मैं बजाय परमानेंट फाइल बनाने के एक टेम्परेरी फाइल बना लूं, मेरा काम हो जाएगा तो फाइल खुद ब खुद ही रिमूव हो जाएगी, मुझे उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है जी। उसके बाद जो है मेरे पास एक,
लेकिन सर अगर हमने उसे सेव करना हो तो फिर तो टेम्परेरी हमारे पास।
अगर सेव करना हो तो फिर आप अपना नाम देकर उसको परमानेंट फाइल बना लें। लेकिन इस सिनेरियो के अंदर हमारा जो मकसद है वो फाइल के, फाइल हम एक जगह पड़ी हुई हम वहां से डाउनलोड करते हैं, अपना काम करते हैं और उसके बाद उस फाइल से काम हमारा खत्म हो जाता है, इसलिए हम टेम्परेरी फाइल बना रहे हैं, हमें परमानेंट फाइल नहीं बनानी। अगर परमानेंट फाइल बनानी होगी तो हम फिर फाइल का प्रॉपर नाम कोई रख लेंगे।
सर और अगर इसमें ये हमारे पास सिनेरियो के मैंने मिसाल के तौर पे वो फाइल के ऊपर काम किया और एट the end काम करने के बाद नाम यही था फाइल का स्टार्ट से ही, और एंड में मतलब मैंने उसको सेव भी करना है, तो ये कभी इस तरह पॉसिबल नहीं होगा कि दो अ, जो उनसे नेम है वो मतलब ये दोनों दफ़ा एक ही टाइप का नेम दे दे, या पिछला जो होगा वो इसके पास स्टोर होगा?
नहीं, होता ये है कि ये जब हमारा जो रैंडम जनरेटर जलाते हैं ना, मिसाल के तौर पर अगर आठ आठ करेक्टर का रैंडम नंबर हो, सही है, तो आप इंटरनेट पे जाके देख लीजिएगा कि उसके डुप्लीकेट होने चांसेस कितने हैं। टू की पावर एट के, के में से वन है ना, तो ये वन मिलियन में से एक मरतबा का चांस है कि डुप्लीकेट हो जाएगा। डुप्लीकेट होगा तो एरर आ जाएगा, मगर ये वन मिलियन में से वन है।
ठीक है, ठीक है सर।
एज एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हाँ?
जी जी सर,
ज्यादा ही होंगे बल्कि। ठीक है जी। अब उसके बाद जो है दूसरा चीज ये है कि हम एक यूआरएल जो है, एक यूआरएल ओपन का हमारे पास फंक्शन है, जिसके लिए भी हमने यहाँ पर एक लाइब्रेरी ओपन की हुई है six dot move the request के तरह से, और वो यूआरएल ओपन है। ठीक है, और ये यूआरएल ओपन के जरिए हम यहाँ से ये यूआरएल से कनेक्ट हो जाते हैं। यूआरएल समझते हैं आप लोग?
जिसे वो वेबसाइट एड्रेस जो है जहाँ पे कोई फाइल होगी।
जी सर, ये जो एड्रेस होता है, वेबसाइट एड्रेस।
हाँ, कोई पब्लिक इमेज है?
तो फॉर एग्जांपल किसी अनस्प्लैश डॉट कॉम से कोई वीडियो इमेज उठाई हुई है, वो उसको यूज़ करना है लाइक।
हाँ, कोई अगर how to get, अब मिसाल के तौर पर हम इसमें देखें, शायद हमें कोई पब्लिक इमेज मिल जाए, वरना मुझे तस्वीर पे जाना पड़ेगा।
ये मसला। अब मिसाल के तौर पर ये एक इमेज है, सही है। अब मैं इसकी यूआरएल जो है, copy image, copy image link, ठीक है। अब मुझे नहीं पता कि ये मैं इमेज जो है इससे डाउनलोड कर सकूंगा नहीं कर सकूंगा, लेकिन ये जो इमेज की एक यूआरएल है, ठीक है। अब ये देख रहे हो ना, data, image, PNG, base, ये सब कुछ, ये इमेज की एक यूआरएल है। ये रियल यूआरएल नहीं है, अभी आगे आएगी यूआरएल तो बता दूंगा आपको, लेकिन जो भी यूआरएल होगी वहां से इमेज उठाकर उसको हमने ओपन कर लिया। क्या कर लिया? ओपन कर लिया। ओपन का मतलब होता है कि आपने उस यू उस लोकेशन से अपने प्रोग्राम को कनेक्ट किया हुआ है। फाइल ओपन वाली बात याद आ रही है आप लोगों को?
जी सर बिल्कुल।
जी सर।
ठीक है ना?
सर ये मेमोरी में ओपन हो जाएगी?
हाँ देखो, ये बड़ी अच्छा सवाल है आपका। जो भी चीज जब तक हमारी मेमोरी में नहीं आएगी वो प्रोसेस नहीं हो सकती। ये बात याद समझ में आ रही है आप लोगों को?
जी जी सर।
जी सर।
जब भी, जब तक कोई चीज हमें, चाहे वो हमारी डिस्क पर है, इंटरनेट पे कहीं पर भी है, जब तक ह-, अगर हमें उसको प्रोसेस करना है तो वो फाइल हमारी मेमोरी में आएगी सबसे पहले, फिर वो प्रोसेस होगी, यानी मेमोरी में आएगी फिर हमारे प्रोसेसर के पास जाएगी। अगर वो मेमोरी में आ गई और प्रोसेसर के पास गई गई तभी हमारा काम होगा, वरना हमारा काम नहीं होगा। हम किसी, अ, म, फोटो को, पिक्चर को, टेक्स्ट को डायरेक्ट उसकी सोर्स के ऊपर प्रोसेस नहीं कर सकते। ये हमारे प्रोग्रा-, कंप्यूटर का प्रोग्राम का स्टाइल नहीं है। समझ रहे हो बात?
ओके सर।
तो कुछ जो है वो अब इसके अंदर देखो, ये जैसे ये टेक्स्ट फाइल ओपन कर रहा है तो इसके अंदर जो एफ है इसको हम फाइल हैंडलर भी कहते हैं।
जी जी सर बिल्कुल।
इसके जरिए हमने सिर्फ फाइल ओपन की है। ये तो याद, कोड याद होंगे ना, बचपन में पढ़े थे आपने,
जी सर।
ठीक है। लेकिन फाइल ओपन हुई है, यानी आपने इस एफ को इससे कनेक्ट कर लिया, इसको इसलिए फाइल हैंडलर कर रहे हैं, यानी कि आ-, इसने आपको ये बता दिया कि भाई मैंने फाइल मेमोरी में ओपन कर ली है इस लोकेशन पर, उस लोकेशन का जो एड्रेस है उस वेरिएबल में मौजूद है। उसके बाद अगली कमांड के जरिए आप फाइल रीड कर रहे हैं। नहीं
बिल्कुल सर।
ऐसे।
मसला है इस बात में कोई मसला हो रहा है आप लोगों को?
जी सर।
देखिए कि एक मरतबा आपने की, फिर अगली कमांड से आपने रीड कर ली।
हम्म हम्म।
सेम चीज यहां पर भी हो रही है कि आपने फाइल जो है यहाँ पर ओपन की है और उसके बाद आप रीड कर रहे हैं, ठीक है। इमेज रीड करने के बाद आपने क्या किया, उस जो डेटा है वो आपके पास स्ट्रीम क्या आ रहा है, बिट्स फॉर्मेट में आ रहा है, आपने उसको बाइट्स में कन्वर्ट किया और बाइट्स में करने, कन्वर्ट करने के बाद फिर जो है वो आपने इस इमेज को ओपन किया। ओपन करने के बाद आपने उसको नई हाइट और नई विड्थ दे दी। अब वो इमेज छोटी हो बड़ी हो, आपकी नई वो, आपकी जो हाइट और विड्थ जो है वो उसके हिसाब से एडजस्ट हो जाएगी और आपके ये जो फाइल है यहाँ पर ये दोबारा इसके अंदर इस मेमोरी में ही स्टोर हो जाएगी। आप इसके अंदर कोई चीज सवाल, सवाल पूछना है तो पूछ लो, खुसूसन ये वाला सवाल कि सर ये क्या चीज है।
सर बता दे बिल्कुल ये क्या चीज़ है।
नहीं, कोई सवाल पूछेगा ही नहीं तो मैं क्यों बताऊंगा।
सर पूछने वाले थे, आपने पहले ही इसका जिक्र कर दिया।
हाँ चलो ठीक है, कितने लोग पूछना चाह रहे हैं इस सवाल? जब आप हाथ उठा के बताओ मुझे कि भाई इतने लोग पूछना चाह रहे हैं,
सर
जी सर।
एक दो, एक दो,
सर ऑलमोस्ट सारे।
सर ये इमेज इमेज ऑप्स जो है,
एक दो, अभी तक दो लोगों ने पूछा है, कम से कम
तो पहले तो
जी सर।
बीस लोग होंगे तो बताऊंगा।
ये लाइब्रेरी का सर अगर बता दें, इमेज ऑप्स की लाइब्रेरी कर रहा मॉडल।
जी जी सर बिल्कुल एग्जाम्पल चाहिए। हाँ सर।
हाँ ठीक है, चलो सही है, बस सही है, आप रुक जाओ। हाँ कौन सी लाइब्रेरी? एम एल इमेज ऑप्स की।
जी सर, ये ये ये, ये मॉडल फिट वाला फंक्शन है या ये?
देखो ये जो इमेज, इमेज ऑप्स की जो लाइब्रेरी है ये पी आई एल का एक मॉड्यूल है जिसका नाम है मैं इमेज ऑप्स या इमेज ऑपरेशन है, जिसके जरिए हम इमेज के ऊपर डिफरेंट किस्म के फॉर्मेट या ऑप्शंस अप्लाई कर सकते हैं, जिसका आपको नजर आ रहा होगा दो ऑप्शन, इसमें सिर्फ एक ही ऑपरेशन जो है वो इसमें बताया गया है, और वो क्या है कि ये आपकी जो इमेज है उसको जो आप इसको हाइट और विड्थ देंगे उसके हिसाब से उसको स्केल कर देगी, जिसको उसने इमेज ऑप्स डॉट फिट का नाम दिया हुआ है।
तो मतलब रीस्केलिंग के लिए हम इसको यूज कर रहे हैं।
हाँ रीस्केलिंग उसकी वजह है कि ये आपको पता है ना कि जब हम इमेज प्रोसेसिंग कर रहे होते हैं तो हमने जब मशीन लर्निंग का मॉडल ट्रेंड किया हुआ होता है तो हम एक ही विड्थ और एक ही हाइट के हिसाब से काम कर रहे होते हैं ना, रैंडम हिट विड्थ और रैंडम हाइट पे नहीं जा रहे होते। ये आपने शायद फ्रैंकोइस चोले की पहली और दूसरे चैप्टर में पढ़ा होगा कि हम इमेज को स्केल करते हैं ना, सारी इमेज एक ही फा-, एक ही स्केल में होती है, जो हाइट और विड्थ सबकी विड्थ सबकी बराबर होती है।
बिल्कुल सर। बिल्कुल। जी सर बिल्कुल ऐसे।
ठीक है, अगर इमेज जो है वो हंड्रेड बाई हंड्रेड की है तो हमारे वेट जो है वो कितने होंगे उस मॉडल में?
जी सर।
सर हंड्रेड बाय हंड्रेड किया तो फिर टेन थाउजेंड।
टेन थाउजेंड। और क्यों होंगे?
सर क्योंकि इसको जब हम फ्लैट करें करेंगे।
हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड उसका वेक्टर होगा।
और बाईस भी तो होगी प्लस।
बाईस तो प्लस होगी, हाँ सही है, वन प्लस हो जाएगा, लेकिन हम, अ, टेन थाउजेंड सिर्फ इसलिए होंगे कि हमारा जो इमेज का जो इनपुट है, क्योंकि उसकी विड्थ और हाइट हंड्रेड बाई हंड्रेड की है, तो इमेज जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स बन रहे हैं एक इमेज के अंदर वो टेन थाउजेंड बन रहे हैं, तो टेन थाउजेंड अगर हमारे पास इनपुट होंगे तो टेन थाउजेंड ही वेट्स होंगे हमारे पास।
वो एक प्लस बाईस होगा।
ठीक है, ये वाली जो चीज़ है ये एक अल्गोरिथम है जो हमें इमेज को रिसाइज करने में हमारी हेल्प करता है। सही है, यानी कि अगर हम इमेज को छोटा या बड़ा करना चाहते हैं तो दोनों सूरतों में ये बताएगा कि किस रेशो से किस किस तरीके से हम इस इमेज को छोटा करेंगे या बड़ा करेंगे। ये क्रॉप नहीं हो रही, ये रिसाइज हो रही है। यानी अगर फर्ज करो कि एक इमेज के अंदर पहले टेन बाई टेन पिक्सल थे, मैंने इसको फिफ्टी परसेंट कर दिया तो उसमें फाइव बाई फाइव पिक्सल होंगे, लेकिन उसके अंदर रेशो जो होगा या जो डायमेंशन जो होगी या उसके अंदर जो इमेज होगी वो वैसे की वैसी विजिबल रहेगी। ये वाली बात समझ में नहीं आ रही आप लोगों को क्या?
आगे सर अंडरस्टैंड।
ये एल बी एन जो है उसके बारे में बता रहे हैं आप जो?
आप जैसे मिसाल के तौर पर ये इमेज है ना, सैंपल इमेज फिफ्टी पिक्सल, ये जो इमेज है ये पिक्सल, ठीक है, इसको हम जरा नए में ओपन करते हैं, सही है, ये इमेज समझ में आ रही है। अब मैं इसको छोटा कर रहा हूँ ना, आप देखें ये छोटी तो होती जा रही है लेकिन इसके अंदर जो विजिबिलिटी है वो क्रॉप नहीं हो रही है, छोटी हो रही है। अब मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ, सही है, तो उसके अंदर जो पिक्सल्स का रेशो है, किस पोजीशन पे क्या पिक्सल है, उसी हिसाब से ये उसको देखते हुए कि पहले पिक्सल कहाँ था उसी पिक्सल के हिसाब से इसको छोटा या बड़ा कर रहा है। तो इमेज खराब तो हो रही है लेकिन इमेज की जो डायमेंशनलिटी है वो वैसी की वैसी ही मौजूद है। ये काम करने के लिए हमें किसी न किसी एल्गोरिथम की मदद लेने की जरूरत है और वो एल्गोरिथम जो है वो हमारा ये वाला है। आप चाहें तो इसको डिटेल में पढ़िएगा। ये मैं अभी आप लोगों को काम भी दूंगा <clears throat> कि आप जो है वो एक इमेज स्केलिंग की एक छोटी सी एप्लीकेशन बनाएं जिसमें आप इमेज को लें और उसको स्केल करें और इस एल्गोरिथम को यूज करते हुए।
सर ये स्पेसिफिक अच्छे में से अ, मतलब कोई है कि मतलब ये जो हमारे पास एल्गोरिदम है यही हम यूज़ कर रहे हैं, या फिर और भी मल्टीपल इससे भी बेटर पड़े हुए हैं?
ये गूगल वालों ने शेयर किया है लेकिन और भी बहुत सारे होंगे, इसमें से एक कोई एक निकाल लिया, हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, क्योंकि हम जो है वो इमेज की क्वालिटी या पिक्सल क्वालिटी को उतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे। उसके बाद जो है वो हमने इमेज को जो है वो कन्वर्ट कर दिया आरजीबी के अंदर और उसके बाद हमने इसको सेव कर दिया।
सेव कर।
अगर हमने हम हाँ,
अच्छा सर, इसमें बाइट्स, इसमें हम बाइट्स में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये बिट्स में क्यों काम नहीं हो सकता, ये बाइट्स में क्यों कर रहे
क्योंकि जब हम आ, उसको बाइट में कन्वर्ट करेंगे तभी जो है वो हमारा जो कैलकुलेशन है वो सेटल होगी। आपको पता होगा कि जितने भी हमारे पास डेटा है, मिसाल के तौर पर इंटीजर है, कितने बाइट का होता है भाई इंटीजर?
हैं? सर एट बाइट का, सॉरी एट बिट्स का होता है, फोर फोर बिट्स का, सॉरी
दो दो बाइट का
फोर बाइट का होता है।
फोर बाइट का। अच्छा।
अगर आप वो किताब पढ़ें डेटा एनालिसिस पांडास, तो उसमें देखिएगा कि जो इंटीजर है, जो यूजुअल इंटीजर है वो फोर बाइट का होता है, ठीक है। स्मॉल इंटीजर टू बाइट का होता है और टाइनी इंटीजर एक बाइट का होता है।
ठीक है, और लॉन्ग इंटीजर एट बाइट का होता है, एक बाइट का, और टाइनी इंटीजर एट बिट का होता है, यानी वन बाइट का। तो हमारी जितनी भी जो कैलकुलेशन चल रही है इंटरनल कंप्यूटर की, वो बाइट पे चल रही है। तो अगर हमारे पास बिट्स आ रही हैं तो हम बिट्स को डायरेक्टली हैंडल नहीं कर सकते, हमें उनको बाइट में ब्रेक करना होगा।
ठीक है सर।
ठीक है जी, ये आपकी इमेज जो है वो डाउनलोड हो जाएगी। अब ये सादा, ये सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज है जिसके अंदर हमारे पास हमें एक इमेज जो है वो ड्रॉ करनी है। इमेज के ऊपर एक बाउंडिंग बॉक्स ड्रॉ करना है। बाउंडिंग बॉक्स का मतलब क्या है?
सर जो उस इमेज को अ, मतलब कवर कर रहा होगा।
अब जैसे ये हमारे पास एक इमेज है, मैं इसको और तो देख लेता हूँ कि अच्छी सारी इमेज निकला है। सही है, ये एक हमारी, इसको हम खोल लेते हैं। ये हमारे पास इमेज है, नजर आ रही है भाई सबको?
जी।
तो ये बॉक्सेस बने हुए।
जी सर।
अच्छा, अब मसला यह है कि ये आपको याद रखना है कि जो कंप्यूटर की जो अपनी लैंग्वेज है और जो मशीन लर्निंग है, उस वो देख नहीं सकती, वो, वो तो नंबर पे काम करती है।
बिल्कुल सर।
सही है, तो ये जितने भी बाउंडिंग बॉक्स वगैरह बनते हैं ये हमारे लिए होते हैं, कंप्यूटर के लिए नहीं होते। मशीन लर्निंग को इन बाउंडिंग बॉक्स की जरूरत नहीं है, ये बाउंडिंग बॉक्स हमारे लिए है ना, तो हमारे लिए ये बनाने हैं।
नहीं।
तो इसका मतलब ये हुआ कि जो इमेज प्रोसेसिंग हो रही है तो हमारी जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स की फॉर्मेट में होगा। उस नंबर्स की मदद से हमें इमेज के ऊपर ये बाउंडिंग बॉक्स खुद बनाने हैं ताकि हमारा जो क्लाइंट है वो हैप्पी हो जाए। हम आप हमारे यूजर को या क्लाइंट को हैप्पी करना चाहते हैं, तो उसके लिए जो है हमारे पास ये एक इमेज है। अब मैं इसको एक और अच्छी सी इमेज आया, इसी को खोल लेते हैं। बहुत ही पतली हो गई यार।
अच्छा सर एक चीज़ थी कि अ, ये जो हमारे पास बाउंडिंग बॉक्सेस हैं, ये जितने भी हम एप्लीकेशन वगैरह देख लें जहाँ पे ऑब्जेक्ट डिटेक्शन वगैरह हो रही है, तो उसमें ये रेक्टेंगल शेप में ही यूज़ हो रहे हैं। हालांकि सर्कल अगर कोई हमारे पास है तो फिर सर्कल के अगेंस्ट सर्कल क्यों नहीं हमने कभी प्रेफर किया? हमेशा रेक्टेंगल स्फीयर को।
इसको अभी बात करते हैं, पहले ये समझ लो ना, ये हम एक इमेज के ऊपर बाउंडिंग बॉक्स बनाने जा रहे हैं, ठीक है। तो हमारी इमेज जो है वो कहाँ से स्टार्ट हो रही है? ये इस कोने से, ये देख रहे हो तो यार छोटी हो गई,
अपर लेफ्ट कॉर्नर से।
जी सर।
अपर लेफ्ट कॉर्नर से, ठीक है। यहाँ से स्क्रीन नजर आ रही है ना आपको, ये ये मेरा माउस नजर आ रहा है आप लोगों को?
जी सर जी सर नज़र आ रहा है।
तो इस माउस के, इस माउस के ऊपर से जो जगह है, ये हमारी इमेज यहाँ से स्टार्ट हो रही है और यहाँ पर ये एंड हो रही है,
Yes sir.
बिल्कुल।
ठीक है। तो हम इसको जो है, इसको जो है वो हम कह सकते हैं कि ये हमारी जो है, ये हमारा लेफ्ट साइड है और ये हमारा मैक्सिमम साइड है। तो ये हमारा यहाँ पर जो है हमारा एक्स मिनिमम और वाई मिनिमम जो है वो यहाँ पर है, लेकिन हमारा ऊपर से होता है, ये डिपेंड करता है, ये नीचे से ऊपर जा रहे हैं लेकिन हम ऊपर से नीचे जा रहे हैं। अगर दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती है कि हम हमारी जो इमेज है तो ये हमारे लिए लेफ्ट मिनिमम या वाई मिनिमम ये होगा, और अगर ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो मिनिमम और मैक्सिमम ये होगा, और ये इसी तरह हमारा मैक्सिमम और जो भी है।
वाई मिनिमम ऊपर होगा।
ठीक है जी। अब हम यहाँ पर आते हैं, अब देखते हैं इसके कोड हमें क्या कह रहे हैं। इसके अंदर हमें क्या क्या चीजें मिल गई, इमेज मिल गई, वाई मिनिमम एक्स मिनिमम मिल गया, वाई मिनिमम और एक्स मैक्सिमम मिल गया, ठीक है। उसके बाद उस इमेज को हमने ड्रा कर दिया, सिंपल सिंपल, ये तो ड्रॉ हो गई, ठीक है। अब उसके बाद जो है वो हमें <clears throat> एक लाइन ड्रॉ करनी है। तो लाइन ड्रॉ करने के लिए हमें जब अगर हम ड्रॉ कोई लाइन करा दें, सबसे पहले तो देखें ड्रा का फंक्शन कहाँ से आया हमारे पास। ये ड्रॉ का फंक्शन यहाँ पर कहीं बना हुआ होगा।
सर ड्रॉ वेरिएबल आपने यूज़ किया ऊपर नीचे देख।
हाँ, ये जो ना इमेज ड्रा,
पी आई एल की लाइब्रेरी से है।
हाँ पी एल की लाइब्रेरी से आया ना ये, ये ड्रॉ बॉक्सेस है।
सर ये इमेज ड्रॉ डॉट ड्रॉ आपने यूज़ किया और वेरिएबल में स्टोर है।
हाँ ठीक है, इमेज ड्रॉ के अंदर जो है हमारे पास एक इमेज ड्रॉ का ये जो मॉड्यूल है उसके अंदर से हमने ड्रॉ का फंक्शन उठाया है और हम उसके अंदर कह रहे हैं कि भाई हमें एक क्या कर दो, एक लाइन ड्रॉ कर दो। अब लाइन ड्रॉ करने के लिए हमारे पास क्या क्या चाहिए, उस लाइन को हम क्या बताएंगे कि कहाँ से लेकर उसका लेफ्ट क्या होगा और टॉप क्या होगा। लेफ्ट और टॉप, लेफ्ट और टॉप क्या है, ये वाला है, लेफ्ट और टॉप। ये जो जहां पे मेरा माउस है ये लेफ्ट एंड टॉप है, सही है, एवरीवन क्लियर?
जी सर।
उसके बाद हमने क्या बताना है, लेफ्ट एंड बॉटम। अब लेफ्ट एंड बॉटम कौन सा है, यही लेफ्ट है और ये बॉटम है जहां पर मेरा माउस आ गया,
जी सर बिल्कुल।
ठीक है। और उसके बाद हमें क्या देना है, राइट और बॉटम। तो राइट और बॉटम क्या है, ये राइट है और ये बॉटम है,
सेम लाइक राइट टॉप।
ठीक है। ये हमारे पास लेफ्ट और बॉटम है, ये हमारे पास राइट और बॉटम है, ये हमारे पास राइट और टॉप है, और ये हमारे पास, सॉरी, ये लेफ्ट और बॉटम था, ये लेफ्ट और टॉप था, ये लेफ्ट और टॉप है, ये लेफ्ट और बॉटम है,
जी सर।
और ये राइट और बॉटम है। ये मैंने उसको बता दिया, लेफ्ट और बॉटम, लेफ्ट और बॉटम, टॉप लेफ्ट और राइट और बॉटम, लेफ्ट और टॉप और लेफ्ट और टॉप, ये सारी चीजें मैंने उसको बता दी। थिकनेस भी बता दी और कलर भी बता दिया कि इसको फिल किस कलर से करना है, ठीक है, इसका कलर बता दिया। अब क्या करेगा ये,
लाइन ड्रॉ कर देगा इसी हिसाब से।
एक लाइन ड्रॉ कर देगा, ठीक है। तो होगा क्या, हाँ, तो इसने क्या किया कि कोई भी इसको इमेज मिली, इस तरह जो है वो किसी भी इमेज के ऊपर जब भी मैं इसको बताऊंगा, कोऑर्डिनेट, जब भी मैं इसको कोऑर्डिनेट दूंगा, left top, right top, left bottom, right bottom, ये मुझे इमेज एक ड्रॉ करके दे दे, ठीक है।
बॉक्स।
इसी तरह मुझे इमेज के ऊपर स्ट्रिंग भी डिस्प्ले कर रहे हैं ना विद लेबल, जैसे इसमें लेबल हुआ हुआ नहीं है शायद, तो इसमें देखें इसके अंदर ये लेबल भी हुए हुए ना, ये देख रहे हो, ये प्राइवेट कार, प्राइवेट कार, ये लेबल भी हुए हुए, सही है।
हम्म।
तो इस लेबल को करने के लिए मुझे क्या करना है, डिस्प्ले स्ट्रिंग की हाइट बताई मैंने और टोटल डिस्प्ले स्ट्रिंग की हाइट बताई, डिस्प्ले स्ट्रिंग की हाइट है और टोटल डिस्प्ले स्ट्रिंग की हाइट है। दोबारा देख लें, यहां पर देख लें, if total height of the display string added to the top of the bounding box exceeded the top of the image, stack the string below the rounding box instead of above.
यानी ये बता रहा है कि भाई अगर आपकी जो इमेज है वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो जाए, यानी टोटल मेरे पास डिस्प्ले की हाइट जो है वो इतनी है, लेकिन मैंने जो वो अगर ओवरलैप हो जाए, एक ही इमेज के ऊपर दो इमेजेस, दो लेबल आ जाए, तो वो क्या करेगा, वो इस इन दोनों को यूज करेगा। एक है डिस्प्ले स्ट्रिंग की हाइट और एक है टोटल डिस्प्ले स्ट्रिंग की हाइट। ये अभी आगे देखेंगे तो और आपको क्लियर हो जाएगा। अब इस तरीके से जो है वो आपका जो बॉक्स है वो बन रहा है। आप ये कोड देख लें, आप इसमें से कोड में से कोई ऐसी चीज जो समझ में नहीं आ रही हो वो अभी देख लें, या हम आगे चले जाएं और बाद में इसको देख लें, क्या करें। मेरे ख्याल से हम आगे चले जाते हैं, ठीक है। एक मरतबा थोड़ा गो थ्रू कर लें, फिर आप इसको रिवाइज कीजिएगा और जो चीज समझ में नहीं आई वो पूछ लीजिएगा। सही है,
जी सर बिल्कुल।
ठीक है। तो आपने कहा ड्रॉ बाउंडिंग बॉक्स और इमेज, सही है। इसके अलावा हमारे पास एक और फंक्शन है, उसका नाम है ड्रॉ बॉक्सेस,
पहले इसको कंप्लीट कर लें एक दफा सर, बेशक ओवरव्यू में ही लें कि ये एंड में क्या करना है।
ठीक है, हाँ बिल्कुल ओवरव्यू में तो मैं थोड़ा सा आगे जा रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि हम इसमें मेन चीजों के ऊपर अभी तक कम जा रहे हैं। तो अभी तक हमारे पास ये, ये फंक्शंस हैं, इसको हम देखेंगे, लेकिन पहले जो है हम यहाँ पर आ गए और हमने यहाँ पे देखा कि हमारा मॉड्यूल के लिए अप्लाई, तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि हमारे पास दो ऑप्शंस मौजूद हैं। अच्छा, अब हमारे पास जो है हमें जो है वो अपना एक मॉड्यूल को जो अप्लाई करना है उसके लिए हमारे पास ये इमेज यूआरएल है जिसके ऊपर हम डिस्कस किया था कि भाई ये हमारी इमेज यूआरएल है। इमेज यूआरएल के अंदर सबसे पहले चीज क्या होती है, एक यूआरएल के अंदर तीन चीजें होती है ना, कौन कौन सी?
अच्छा सबसे पहले उसका प्रोटोकॉल होता है, H T T P, H T T P होता है।
protocol होता है, ठीक है, फिर उसकी लोकेशन होती है या आईपी एड्रेस होता है,
बिल्कुल सर, और फिर आगे उसकी डोमेन होती है।
सर्वर।
उसके बाद उसकी पोर्ट होती है जो इसमें नहीं दी हुई, इसका मतलब वो पोर्ट जो है वो एट जीरो है। अगर कभी एच टी टी पी के ऊपर पोर्ट नहीं दी जाएगी इसका मतलब है एट जीरो है। एट जीरो जो है वो एच टी टी पी की या इंटरनेट की डिफॉल्ट पोर्ट है, ठीक है।
डिफॉल्ट।
तो इसमें पोर्ट नहीं दी हुई तो डिफॉल्ट है। उसके बाद आखिरी चीज जो है वो है क्या है, हमारी रिसोर्स, यानी कि ये बताता है नेक्सिस ट्रेवेना जीपीजी जो है वो कहाँ में मौजूद है, इस लोकेशन पे मौजूद है।
जी सर बिल्कुल ठीक है।
इस लोकेशन के ऊपर ये तस्वीर मौजूद है, हमने इसको उठा लिया है और इसके बाद हमने डाउनलोडेड इमेज का पाथ भी उठा लिया है, उसके लिए हमने ये वाला फंक्शन चला दिया था, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, मॉड्यूल को हमने उठाना है। अब देखिए इसके अंदर ये उठा के लेकर आ रहा है, अपना मॉड्यूल कहाँ पे मौजूद है, ये यहाँ पे मौजूद है, फास्टर आरसीएनएन। तो यहाँ से हमने मॉड्यूल जो है वो उठा लिया, उसके बाद जो है हम उस मॉड्यूल को लोड करा रहे हैं। अच्छा, अब ये गूगल वालों ने ये मॉड्यूल यहीं पर अब डिप्लॉय किया हुआ है, ठीक है। तो वहां से हम डायरेक्ट मॉड्यूल उठा के ले आएंगे और उसके बाद जो है वो हम इस डिटेक्टर को चलाना शुरू कर देंगे।
सर अगर हम स्टेप स्टेप्स की बात करें तो पीछे जो आपने सारी वो बताई वो अभी हम पहले वो इमेज को जो है वो सेट कर रहे थे और यहाँ पे मॉड्यूल ट्रेन कर रहे हैं।
हाँ, तो अब हम यहाँ से, यहाँ से देखते हैं ना, यहाँ से देखते हैं। हाँ, अब हम यहाँ से देखते हैं, हम मॉड्यूल ट्रेन नहीं कर रहे, हम एक प्री ट्रेन मॉडल इस्तेमाल कर रहे हैं। कौन सा मॉडल है उसका नाम?
Parser R C Inception.
आ, आ, करना है।
ठीक है, तो अब हमने क्या किया और वो मॉड्यूल कैसे उठा लिया हमने इस दो कोड के जरिए। अभी हम आगे जाके और भी नोटबुक्स पढ़ेंगे और भी तरीके देखेंगे कि हम वो मॉडल कैसे कैसे। ये मैंने एक एग्जांपल दी जो कोलैब के ऊपर अवेलेबल है, कोलैब पे बड़े आराम से चल जाएगी, इसलिए मैंने आपको दी है। लेकिन हम अभी बाकी भी पढ़ेंगे जिसके अंदर हम मॉड्यूल डाउनलोड भी करते हैं। ठीक है जी। अब मैं यहाँ पर आया था डायरेक्ट, ये हम यहाँ पर असल में मेन हमारा काम हो रहा है ना, हम यहाँ पर चला रहे हैं। ये एक हमारा एक फोर फंक्शन है मेन डिटेक्टर का, जो क्या करता है, इमेज को लोड करता है, इमेज को कन्वर्ट करता है और उस डिटेक्टर को चला देता है। और हमारा ये टाइम भी नोट कर लेता है, स्टार्ट टाइम एंड टाइम, उसने रिजल्ट डिटेक्ट किया और उसके बाद उसने उसको रिजल्ट में से ये जो है वो आइटम निकाला और निकालने के बाद रिजल्ट में डाल दिया। ये वाली कमांड समझ में आ रही है आप लोगों को?
सर डिटेक्टर बेसिकली कर क्या रहा है, हमने डिटेक्टर क्यों लगाया है?
जी।
अच्छा, ये बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। डिटेक्टर हमारा प्रिडिक्ट कर रहा है। थोड़ा सा मैं आपको दोबारा किताब पे लेके जा रहा हूँ, मैं आपको बचाना चाह रहा था थ्योरी से, लेकिन मैं ज्यादा ही थ्योरी में चला गया हूँ। दोबारा हम यहाँ पर आते हैं, ठीक है। अब जैसे हम यहाँ पर हम एक कैट्स और डॉग का इमेज सेगमेंटेशन इस्तेमाल करने जा रहे हैं। पहले मैं इसको चला दूं ताकि शायद अगर ये चल जाए तो मेरे पास कोई रिजल्ट आ जाए तो आप इसको देख सकेंगे। मैं सिर्फ आपको चलाना चाह रहा था, लेकिन ये एक लंबी जब ये चलता रहेगा पीछे, मैं यहाँ पर आ रहा हूँ। देखिए इसमें चीजें समझिएगा, हमें, हमें दो, हमें क्या करना है, इमेज सेगमेंटेशन करनी है, ठीक है। इमेज सेगमेंटेशन के लिए हमारे पास पहले से एक डेटा सेट मौजूद है।
इस जगह के ऊपर।
की आवाज बीच में म्यूट हो जाती है।
हाँ वो मैं चुप हो जाता हूँ ना, क्योंकि वो चीजें लोड हो रही होती है। देखिए मेरे पास डेटा जो है वो मौजूद है कैट्स का और डॉग का। यहाँ तक बात समझ में आ गई आप? सही है।
जी सर।
अब अब मैं क्या कर रहा हूँ, वो मैंने पूरे के पूरे इमेजेस और इमेजेस के ऊपर जो एनोटेशन है वो उठा के लेकर आ रहा हूँ। यहाँ तक तो समझ में आ गई होगा ना, ये तो हम हमेशा से करते हुए आए कि डेटा उठा के ले आए। ये वाली कहानी समझ में आ गई आपको?
जी।
ये अभी भी कंफ्यूज है इसके ऊपर।
जी सर।
भाई मेरे पास डेटा पड़ा हुआ है ना, वो डेटा मैं उठा के ले आया हूँ, सही है।
नहीं नहीं सर, ये तो हमने किया था कल।
उसके बाद जो है मैं वही सारा काम कर रहा हूँ कि मैं डेटा को सॉर्ट कर रहा हूँ, टारगेट पाथ और इनपुट इमेज के पाथ जो है वो दोनों को सॉर्ट करके कॉपी कर रहा हूँ। ये सारी चीजें भी आप कर चुके होंगे,
जी सर।
ठीक है। और अगर मुझे इस इमेज में से ये वाली चीज मैंने इंपोर्ट किया, ये दो चीजें मैंने जो है वो इंपोर्ट कर ली और उसके बाद जो है वो इमेज को लोड इमेज करके मैंने इमेज शो कर दी। इमेज इनपुट इमेज पाथ में से नाइन नंबर की इमेज जो है वो मैंने दिखा दी, तो ये वाली इमेज नजर आ गई। ये वाले कोड समझ में आ गए आप लोगों को?
जी सर।
ये तो इजी है ना। अच्छा, ये डिस्प्ले जो है वो टारगेट जो है वो हमें बता रहा है। मैंने टारगेट एरे को दिया और इसके अंदर जो है ये उस टारगेट एरे को कन्वर्ट कर रहा है अनसाइंड इंटीजर आठ बिट के, और उसके बाद इसको ये इसमें यहाँ पे लाकर सेव कर देता है। अच्छा, ये वाली चीज आप लोगों को समझ में आ रही है? ये पहले भी आप कर चुके हैं, मुझे बताइए क्या हो रहा है यहाँ पर, कोई अब बता सकता है? ये वाला कोड जो है, जबकि इसके ऊपर लिखा हुआ भी है, ये आप मुझे बता सकते हैं कि ये क्या हो रहा है?
सर इमेज को नॉर्मलाइज किया जा रहा है।
ये data type data type data type change हो रही है इसमें।
डेटा टाइप की वैल्यूज चेंज हो रही है इसके अंदर, टेक्निकली देखें तो, और ये लिखा हुआ भी है। मेरे पास तीन और
सर इसको हम ग्रे स्केल में कन्वर्ट कर रहे हैं इमेज को।
सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही है।
हेलो, आवाज आ रही है अब मेरी?
जी सर अब आई है।
ठीक है, तो मैं ये कह रहा था कि ये मुझे बताओ कि ये, अ, ये वाली चीज बात समझ में आ रही है? सिर्फ ये वाली चीज मुझे बताना, ये, ये
जी सर इसमें वो कह रहे हैं कि ओरिजिनल लेवल वन टू और थ्री।
ठीक है। हमने उसमें से क्या किया फिर,
सर वन को सब्ट्रैक्ट कर दिया।
तो उससे क्या हो गया?
तो वो जीरो से आ गया नम पाई जीरो के लिए।
जीरो से जीरो से टू के दरमियान।
फिर हमने क्या किया?
वन टू सेवन से मल्टीप्लाई किया।
अच्छा, उससे क्या होगा?
सर उससे ये ग्रे ग्रे स्केल
जीरो क्या बन जाएगा? जीरो क्या बन जाएगा?
ब्लैक
जीरो ही बन जाएगा सर वो ब्लैक।
ब्लैक बन जाएगा। और वन क्या बन जाएगा?
वन seven
One twenty seven one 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 multiply one twenty seven.
जो कि क्या है? ग्रे है।
Grey.
और टू क्या बन जाएगा?
लेयर white मतलब टू फाइव फाइव से एक less.
Two multiply by one twenty seven. Two fifty four.
254, यानी कि व्हाइट कलर। इसका मतलब ये हुआ कि मैंने जो है वन टू थ्री को कलर्स में कन्वर्ट कर दिया बाय मल्टीप्लाई बाय 127। ये मैंने अपनी लॉजिक लगाई, अपनी इंटेलिजेंस लगाई। Is that clear और not?
Yes sir clear.
Yes sir.
ठीक है,
सर ये पे ग्रे स्केल टाइप की इमेज हो जाएगी उस तरह की।
नहीं ग्रे स्केल नहीं होगी ना, देखो क्योंकि ये व्हाइट है, ब्लैक है, ग्रे, लेकिन ये ग्रे स्केल भी है और ग्रे नहीं भी है ना, क्योंकि मैं इसमें तीन ही कलर इस्तेमाल कर रहा
बिल्कुल हो गए सर इसमें तीन चैनल ही होंगे।
हूँ। हम्म, ठीक है। उसकी वजह क्या है? पूछे वजह क्या है? वजह यह है कि मैं इसमें जब मैं आरजीबी होगा तो मुझे तीन एलिमेंट चाहिए, लेकिन मैं सिर्फ इसमें से एक ही चैनल इस्तेमाल कर रहा हूँ, दो चैनल इस्तेमाल नहीं कर रहा। ये बात अगर किसी को समझ में नहीं आई पूछ लें, ये कंप्यूटर विजन की बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ये मेरे पास हर पिक्सल को दिखाने के लिए तीन वैल्यूज होती हैं, एक रेड, एक ग्रीन और एक ब्लू।
टू।
सही है। अब मैं जितनी भी इमेज होगी, जितने भी इमेज के जितने पिक्सल हैं, एक इमेज के अंदर टेन थाउजेंड पिक्सल हैं, तो इसका मतलब है टेन थाउजेंड पिक्सल जो है वो नहीं होंगे बल्कि थर्टी थाउजेंड पिक्सल होंगे। ये वाली बात समझ में आ रही है आपको?
जी सर बिल्कुल।
अगर मेरी इमेज की बात hundred by hundred multiply by hundred है तो असल में वो हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड नहीं है, बल्कि hundred multiply by hundred multiply by three है।
जी सर बिल्कुल ऐसे थ्री चैनल से हो जाए।
ये वाली बात भी समझ में आ रही है ना आप लोगों को?
जी सर ये क्लियर है।
तो मैं क्या कर रहा हूं उसमें से जो आ, एक डायमेंशन इस्तेमाल कर रहा हूं, बाकी दो डायमेंशन इस्तेमाल नहीं कर रहा। ये बात समझ में आ रही है आपको? जो दो, अच्छा, कम, कंप्यूटर विजन में उन डायमेंशंस को हम कह रहे हैं चैनल, यानी एक चैनल रेड का है, एक चैनल ब्लू का है, एक चैनल ग्रीन का है।
जी सर। आवाज कट रही है सर
इसको हम अपनी अपनी प्रोग्रामिंग में कह सकते हैं कि एक डायमेंशन के अंदर रेड है, एक डायमेंशन के अंदर ब्लू है और एक डायमेंशन के अंदर ग्रीन है। तीन डायमेंशन है मेरे पास हर पिक्सल के लिए। एक पिक्सल के लिए मेरे पास कितनी डायमेंशन है? तीन डायमेंशन है।
तीन है बिल्कुल।
देख रहे हैं ना, इस तरह की डायमेंशन बन रही है। ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूं, बजाय ये कि इसमें से तीनों डायमेंशन इस्तेमाल करूं, मैं इसमें से एक डायमेंशन इस्तेमाल कर रहा हूं। रेड ग्रीन ब्लू की जगह मैं सिर्फ एक डायमेंशन इस्तेमाल कर रहा हूं। इसको अगर मैं कह रहा हूं कि भाई डायमेंशन का मतलब है चैनल है, तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई कि ये मेरे पास तीन चैनल हैं, एक रेड का है, ग्रीन का है, ब्लू का है, मैं उसमें से एक चैनल इस्तेमाल कर रहा हूं और बाकी को एज is छोड़ रहा हूं मैं। तो इसलिए यहां पर देखें, ये नॉर्मलाइज एरे जो मैंने किया हुआ है, इसके अंदर मैंने जो भी लाइब्रेरीज थी वो उनको वैसी कर दी। यहां से मैं जीरो उठा रहा हूं, यानी यहां से मैं एक ही वैल्यू उठा रहा हूं और बाकी की जो है वो वही वैसी की वैसी चला रहा हूं मैं।
सर नॉर्मलाइज करने का क्या मकसद है?
सर ये जब 127 अगर ग्रे है और वो
नॉर्मलाइज का मकसद ये है ना, ये यहाँ पे लिखा हुआ है,
सर ये तीन चैनल्स है ना, तो हमने इस ए, एक को तो ब्लैक कर दिया, मतलब एक चैनल को हम यूज़ नहीं कर रहे, बट स्टिल हम जो वन ट्वेंटी सेवन जो वैल्यू हो गई और टू टू फिफ्टी फोर उनको तो यूज़ कर रहे हैं, तो दो चैनल्स ना हो गए ये।
बिल्कुल वो यूज कर रहे हैं वो ग्रे चैनल के ऊपर। अब उसको हम यहाँ पर ले आए ना, यहाँ पर हमने कर दिया इमेज टू एरे को हमने यहाँ पर ये दे दिया, ठीक है। यहाँ पर देखो इमेज शो हो रही है नॉर्मलाइज एरे के थ्रू, ठीक है, और यहाँ पर फिर इमेज शुरू हो रही है टारगेट इमेज, ठीक है। ये ये जो फंक्शन है मैंने बनाया है, ये क्या करता है कि ये एक एरे लेता है, एरे को क्या करता है, नॉर्मलाइज करता है और दिखा देता है। और उसके बाद जो है ये वाला काम जो है, असल में कमांड ये वाली है, ये क्या कर रही है, इमेज को एरे में कन्वर्ट करती है, लोड इमेज कर रही है और उसको ग्रे स्केल मोड में लेके जा रही है। तो इसका मतलब है जब यहाँ पर इसको इमेज मिल रही है तो इसको तीन डायमेंशन नहीं मिल रही बल्कि एक ही डायमेंशन मिल रही है।
यानी इमेज जो है वो ग्रे हो गई है, रेड ग्रीन ब्लू नहीं। मैंने उसको क्या किया कि इसको 127, 24 और 254 में कन्वर्ट किया और कन्वर्ट करने के बाद उसको मैंने डिस्प्ले करा दिया। जब मैं इसको डिस्प्ले करा रहा हूं तो ये मेरा एक मास्क बन रहा है मेरे पास इस तरह का।
तो सर वो एक ग्रे वाली होगी ना show one two one twenty seven वाली, तो पहले वाली जो ब्लैक हो जाएगी, देन दूसरी वाली जो वाइट थी, तीसरी वाली सॉरी, तो वो भी ब्लैक हो जाएगी।
देखो अभी ये मेरे पास मास्क आ रहा है, अभी इमेज नहीं आई है इसमें।
जी सर।
ठीक है, अभी इसको मा-, मास्क आ रहा है इसके अंदर। अच्छा, अब हमने क्या किया, अभी इसको हम इसको और मजीद इसको दोबारा रिपीट कर लेंगे कि मेरे पास जो है ये एक इमेज है, ठीक है, और ये उसका मैंने मास्क निकाला है। और मास्क निकालने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये वाली चीज इस्तेमाल कर रहा हूँ। अच्छा, ये इमेज हो गई है।
सर ये यूनिट एट क्यों यूज किया हमने?
अच्छा, मैं करता हूँ कि इसको थोड़ा सा इसको इसको मैं शायद अगर इसको चला के भी देख लें हम, क्या ख्याल है कोलैब के ऊपर, तो कैसा रहेगा? हाँ, ताकि कुछ चीजें आप लोगों को और मजीद क्लियर हो जाएंगी ना।
सर वो जो पिछला प्रोग्राम चल रहा था पहले उसका रिजल्ट देख लें, वो क्या
देखिए उसका रिजल्ट जो है वो आ गया है, ठीक है। अब वो क्या कर रहा है, ये प्रोग्राम हमने चला लिया था, हम कहाँ पे थे?
एंड पे चले गए थे।
हाँ,
ओवरलोड।
हमने जब है, जब हमने एक इमेज जो है वो डाउनलोड की यहां से, और उसको डाउनलोड और रिसाइज इमेज के अंदर मैंने बताया, और मैंने यहाँ पर ये बताया कि भाई मेरा जो ये है ये ट्रू है, तो मैं कहाँ जाऊंगा, इस वाले फंक्शन को कॉल कर रहा हूं मैं। इस वाले फंक्शन को मैंने क्या नाम, ये इमेज यूआरएल बता दी, और मैंने इसको बता दी कि मेरी विड्थ और हाइट कितनी होगी, 1280 और 856 होगी। तो ये मैं किस फंक्शन में आ गया, डाउनलोड एंड रिसाइज इमेज। ये तीनों चीजें याद रखिएगा, ट्रू, 1280 और 85। ये मैं यहाँ पे गया हूं, अब ये देख लें डाउनलोड और <clears throat> डाउनलोड रिसाइज इमेज। तो यहां पर न्यू विड्थ क्या हो जाएगी, जब मैं इस फंक्शन को कॉल करूंगा तो मेरी न्यू विड्थ क्या होगी,
टू फिफ्टी सिक्स।
Two fifty six sir.
नहीं,
नहीं सर वही होगी जो पास किया आपने, अगर नहीं होगी तो टू फिफ्टी सिक्स।
मैंने यहाँ पे पास किया ना, यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर क्या किया है, इसको विड्थ पास कर दिया है, 1280 ही होगी।
बारह सौ अस्सी।
अगर मैं पास नहीं करूंगा तब क्या होगा,
जी सर। टू फिफ्टी सिक्स, फिर टू फिफ्टी सिक्स।
फिर
यही होता है।
सो डिफॉल्ट रहेगी टू फिफ्टी सिक्स।
256 हो ठीक है। और डिस्प्ले जो है मैंने ट्रू पास किया हुआ है तो वो भी ट्रू हो जाएगा, यहाँ पे डिफॉल्ट में फॉल्स है। तो वो क्या करेगा, इस इमेज को, जो भी इमेज होगी उसको डाउनलोड करेगा और डाउनलोड करने के बाद 1280 और 758 के अंदर रीस्केल कर देगा और साथ साथ डिस्प्ले भी कर देगा।
साइज
यहाँ पर देखो डिस्प्ले इमेज कर रहा है ना, अगर इमेज, अगर डिस्प्ले ट्रू हो तो क्या करे, डिस्प्ले इमेज कर दे। ये भी एक फंक्शन है जो यहाँ बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने देखे ये इमेज डिस्प्ले हो गई है, ये इमेज तो डिस्प्ले हुई है, इसके ऊपर बाउंडिंग बॉक्स मैंने नहीं बने हुए। अब मुझे डिटेक्ट करना है, मिसाल के तौर पर जब चेयर्स हो तो मुझे, मैं ये चाहता हूं कि जब चेयर्स हो जाए तो वो चेक करे कि भाई चेयर्स कहाँ पर है, उसको जहां भी चेयर्स मिले वो ऐसा एक बाउंडिंग बॉक्स बना दे। सही है,
जी सर।
ठीक है ना। लेकिन उसको पता होना चाहिए कि भाई चेयर है कहां पर। तो मैं नीचे आता हूं, अच्छा अच्छा, अब हम यहां पर क्या कर रहे हैं, डिटेक्टर रन कर रहे हैं। अब डिटेक्टर क्या है, ये डिटेक्ट कर रहा है, इमेज डिटेक्शन है ना। हमारे पास क्या है, हमारा काम क्या है, इमेज डिटेक्शन। तो हमने अपने प्रोग्राम का नाम क्या रख दिया,
object detection.
Run run detector.
run Detector. जैसे जो बंदा पेंट करता है उसका नाम क्या हम क्या रख देते हैं,
पेंटर।
पेंटर। तो हमारे जो, जो काम, जो हमारा फंक्शन इमेज डिटेक्शन करेगा उसका हमने नाम क्या रख दिया, डिटेक्टर। ठीक है, नहीं समझ में आ रही बात?
जी सर, क्लियर है।
जी सर।
समझ गया सर।
ठीक है। अच्छा, एक और फंक्शन हमने बनाया है जो डिटेक्टर को भी चलाएगा। एक फंक्शन जो है वो हमारी इमेज के अंदर से डिटेक्ट करेगा ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन करेगा। तो उसका, उस फंक्शन का हमने नाम क्या रख दिया, डिटेक्टर। एक और फंक्शन हमने बनाया जो उस फंक्शन को चलाएगा, तो उसका हमने नाम क्या रख दिया,
रन डिटेक्टर।
रन डिटेक्टर। यानी रन डिटेक्टर एक फंक्शन है जो डिटेक्टर को चलाता है, और उसके लिए हमने इसका यहाँ पर बताया कि भाई रन डिटेक्टर करो, डिटेक्टर फंक्शन का नाम है और ये डेटा का नाम है।
ठीक है सर।
सही है। तो ये रन डिटेक्टर जो है, अब सवाल ही पैदा होता है भाई डिटेक्टर है कहां पर, डिटेक्टर ये रहा, ये हमारा डिटेक्टर है जो हमने इस यहां से डाउनलोड किया है। ये हमारा यूं समझो कि हमारा मॉडल है। डिटेक्टर क्या है हमारा,
मॉडल।
मॉडल है।
मॉडल है।
अगर मैं यहां पर फर्ज करें, मैं इसकी जगह पर इसका नाम जो है यहां रख देता मॉडल,
मॉडल हो गया।
सही है। तो मेरे नाम, मेरे ऊपर है ना, मैंने वेरिएबल का नाम अपनी मर्जी से रखना है, तो गूगल वालों ने इसका नाम क्या रख दिया,
डिटेक्ट।
डिटेक्टर।
बजाय मॉडल रखने के डिटेक्टर रख दिया।
सर ये हब क्या है? हब
हब वो ये हब जो है, ये जो आ, ये एक जगह है जो गूगल वालों ने बनाई हुई है जहां पर ये अपने मॉडल स्टोर करते हैं। गूगल वालों ने ये T F hub dot dev के नाम से एक जगह बनाई हुई है जहां पर ये अपने मॉडल जो है वो स्टोर करते हैं। आप वहां से जाके डाउनलोड कर लें।
सर ये तो गूगल का मॉडल यूज़ कर रहे हैं अ, जैसे हमने डॉग वर्सेस कैट का बनाया था मॉडल अपना, तो अपना नहीं बना सकते?
हाँ, अपना भी बनाएंगे, अभी अपना भी बनाएंगे, लेकिन होता यह है कि इमेज डिटेक्शन के अंदर हम यूजुअली प्री ट्रेंड मॉडल इस्तेमाल कर रहे होते हैं और उसकी जो कुछ लेयर्स होती हैं वो रिमूव कर रहे होते हैं। अपना भी बनाते हैं, लेकिन अपना हमारा जो है उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है ना। तो हमारे लिए ये एक अच्छी अप्रोच होती है कि कंप्यूटर विजन में और ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में कि हम प्री ट्रेंड मॉडल यूज करें और फिर उसको कस्टमाइज कर लें।
ओके।
ठीक है, जो हमने पिछली मरतबा पढ़ा था कि जिसके अंदर से हम कस्टमाइज करते हैं प्री ट्रेंड मॉडल को। अच्छा, तो रन डिटेक्टर क्या कर रहा है, यहाँ चल रहा है ना। तो डिटेक्टर क्या हमारा मॉडल है, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ। ठीक है जी। तो हमने अपने मॉडल के लिए हमने सबसे पहले क्या किया, इमेज लोड कर ली। इमेज लोड का फंक्शन क्या करता है, लोड इमेज। अब लोड इमेज में जाके देखें भाई लोड इमेज क्या कर रहा है, पाथ में से रीड फाइल कर रहा है हमारे पास
जी सर।
और उसको इमेज को डिकोड कर रहा है। Image T F dot image dot decode J P G, ये जी पे जीपीजी में उसको कन्वर्ट करके लेकर आ रहा है और इसके लिए हम एक लाइब्रेरी इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा, इससे पहले हमने क्या किया था, डाउनलोडेड इमेज का पाथ है। हमारा जो कोड है वो कहां से चलना शुरू हुआ है, यहां से। इससे पहले देखो सारे हमारे पास फंक्शन बने हुए, यहीं से स्टार्ट है ना हमारा कोड। ये लाइब्रेरी हो गई, ये सारे फंक्शन है। तो ये तो मतलब जब तक हम इसको कॉल नहीं करेंगे चलेगा नहीं, इसको भी जब तक हम कॉल नहीं करेंगे ये भी नहीं चलेगा, इसको भी जब तक हम कॉल नहीं करेंगे तो ये नहीं चलेगा। तो कोड ऐसा कौन सा वाला है जो डायरेक्ट चलेगा, वो कौन सा कोड है, ये वाला। सबसे पहला ये है कि हमने ये किया और यहां से इमेज हमने डाउनलोड कर ली, इमेज हम डाउनलोड कर चुके हैं। उसके बाद जो है वो हम यहां पर आ गए और हमने बोला कि भाई ये हमारा मॉड्यूल जो है, यानी कि हमारा डिटेक्टर है वो यहाँ मौजूद है। हमने एक डिटेक्टर, हमने मॉडल को डाउनलोड लोड कर लिया मेमोरी के अंदर। मेमोरी में डाउनलोड करने के बाद जो है वो हम ये वाला फंक्शन हमारा नहीं चलेगा जब तक हम इसको कॉल नहीं करेंगे, ये वाला फंक्शन भी हमारा नहीं चलेगा। अब हमने एक, एक और फंक्शन बनाया रन डिटेक्टर के नाम से, और यहाँ पर आकर हम रन डिटेक्टर को हम कॉल कर रहे हैं। जब हम रन, रन डिटेक्टर को कॉल कर रहे हैं तो हमारे पास दो वेरिएबल पहले से मौजूद हैं। एक वेरिएबल का नाम है डिटेक्टर, जो कि हमने यहाँ पर अपना मॉडल लोड कराते हुए रखा था, और एक का नाम है हमारे पास इमेज डाउनलोडेड इमेज पाथ। ये दो तीन वेरिएबल है हमारे पास टोटल। एक कौन सा है इमेज यूआरएल जो हम यहाँ पे यूज कर रहे थे, और एक है डाउनलोडेड इमेज पाथ, और तीसरा है हमारे पास डिटेक्टर। ये दो वेरिएबल हमने पहले से बना लिए। डिटेक्टर के अंदर हमारे मॉडल की जो है वो सेव है, और डाउनलोडेड इमेज पाथ के अंदर जैसे कि नाम से जा रहा है डाउनलोड इमेज का पाथ मौजूद है। इमेज जो है वो हमारी लोकली अवेलेबल है। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, इस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। ये हमने मॉडल का नाम बता दिया और ये हमने डाउनलोडेड इमेज का पाथ बता दिया। ये हमारे पास दोनों चीजें आ गई। यहाँ पर पाथ के अंदर डाउनलोडेड इमेज का पाथ है, डिटेक्टर में डिटेक्टर यानी मॉडल है हमारा, और हमने लोड इमेज का फंक्शन कॉल कर लिया। लोड इमेज का फंक्शन क्या करेगा, इस फाइल को रीड करेगा और रीड करने के बाद जो है उसको कन्वर्ट कर देगा नमपाई के एरे के अंदर, जो हमारा नॉर्मल प्रैक्टिस है। ठीक है, यहाँ तक कोई बात पूछ रही है?
हाँ जी
सर एक चीज़ पूछनी थी कि सर जो इमेज अभी आपने एक सैंपल इमेज दिखाई थी जिसमें लेबल के साथ जो है वो गाड़ियों को लेबल हुआ मतलब बाउंड बॉक्स के साथ। सर मुझे ये पूछना था कि ये मॉडल ही मैनिपुलेट कर रहा है उस बाउंड बॉक्स को कि ये
हम्म, मैं वही बता रहा हूँ ना, वो अभी आप देखेंगे। अभी अभी हमने क्या किया है, देखो हमारा सिनेरियो क्या है कि हमें एक इमेज के ऊपर एक इमेज से प्रिडिक्शन करनी है, एक इमेज की प्रिडिक्शन करनी है कि उसमें हमारा ऑब्जेक्ट है या नहीं है। तो जब भी हमें प्रिडिक्शन करनी होती है, सबसे पहले हमारा पहला स्टेप क्या है कि हम वो इमेज लेकर आएंगे। प्रिडिक्शन की बात हो रही है, ट्रेनिंग की बात नहीं हो रही अभी। हम सबसे पहले वो इमेज लेकर आएंगे, नंबर वन। यहाँ पर सब अग्री है?
Yes sir.
जी।
ठीक है। उसके बाद हम अपना मॉडल लोड करेंगे मेमोरी में।
जी सर।
ठीक है। अच्छा, उसके बाद जब हमने इमेज को लोड करना है मेमोरी के अंदर, जब हम इमेज को लोड करेंगे तो इमेज जो है वो नमपाई के एरे के अंदर मौजूद है। हम उस इमेज को कन्वर्ट कर रहे हैं टेंसर फ्लो के फॉर्मेट में। ठीक है, टेंसर फ्लो के फॉर्मेट में हम इसको लोड कर रहे हैं। ये भी हम पहले पढ़ के आ चुके हैं कि अब हमें आ, अपनी जो इमेज है उसको इंटरनली जो है वो टेंसर फ्लो के फॉर्मेट में कन्वर्ट, कन्वर्ट करना पड़ता है, और इसके अंदर जो हमारा इंटीजर वैल्यू है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, फ्लोट 32 के अंदर। 32 का मतलब 4 बाइट ही है, लेकिन ये फ्लोट में हो जाती है ताकि वो अपनी कैलकुलेशन वगैरह जो है वो जो भी कर सके। अब हमारे पास जो कन्वर्टेड इमेज है ये एक एरे है, टेंसर फ्लो का ही एरे है, जिसके अंदर डेटा जो है हमारा फ्लोट वेरिएबल मौजूद है, और इस, इस इमेज के डेटा को हमने डिटेक्टर के अंदर भेज दिया।
अच्छा, अब डिटेक्टर के अंदर जो है वो हमें रिजल्ट मिल गया। क्या मिल गया हमें? रिजल्ट मिल गया। रिजल्ट किस फॉर्म में है हमें नहीं पता, लेकिन हमें यह पता है कि रिजल्ट जो भी है वो किस फॉर्मेट में है,
डिक्शनरी।
वो डिक्शनरी की फॉर्मेट में। तो हमने डिक्शनरी की फॉर्मेट में उसको, अब वो डिक्शनरी की फॉर्मेट में है, फ्लोट के अंदर है, हमने उसको क्या किया, दोबारा जो है वो किसमें कन्वर्ट कर लिया, की तो वैसी की वैसी छोड़ दी। ये तो वेरिएबल है ना, फोर, ये लूप तो पता है ना आपको, ये एक लूप चला रहे हैं हम असल में, हम इस तरह का जो हम इस्तेमाल करते हैं, फॉर की value in result dot item.
Comprehension.
हाँ, इसको हमने ऐसे भी कर सकते हैं इसको, ठीक है, की बराबर है की और वैल्यू बराबर है वैल्यू डॉट, ये वाली जो चीज है ये हमारे लिए थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी, तो मैं इसको कह रहा हूँ की और वी। ये जो लिस्ट कंप्रीहेंशन है वो ये कर रही है, यानी कि जो फ्लोट का वैल्यू, वैल्यू है उसको दोबारा नमपाई में कन्वर्ट कर देगी। हमने डिटेक्टर को जो डेटा दिया वो अभी तक टेंसर फ्लो के फॉर्मेट में है, हमने उसको नमपाई के फॉर्मेट में लेकर आ गए, क्योंकि टेंसर फ्लो का काम यहाँ पर खत्म हो गया। उसका काम होता है एक, अ, मशीन लर्निंग की लाइब्रेरी का काम होता है डेटा को ट्रेन करना और प्रिडिक्ट करना। ट्रेन हमने पहले से किया हुआ था, प्रिडिक्ट हमने आप करा लिया, अब टेंसर फ्लो का काम खत्म है, दोबारा हम डेटा नमपाई में लेकर आ गए। सही है, ये दोनों जो है एक ही चीज है।
तो सर रिजल्ट जो है वो डिक्शनरी है कि वो लिस्ट है?
रिजल्ट एक डिक्शनरी है, रिजल्ट जो है वो डिक्शनरी थी और डिक्शनरी है, सिर्फ हमने ये किया है कि रिजल्ट के अंदर जो वैल्यूज थी उन वैल्यूज को हमने नमपाई में कन्वर्ट कर लिया है बस।
की वैसी आएगा।
हाँ, की वही वे। उसके बाद जो है वो हमने रिजल्ट के अंदर एक की मौजूद है, उसका नाम है डिटेक्शन स्कोर, वो हमने प्रिंट करा लिया, ठीक है, लेंथ के अंदर। यानी मेरे पास डिटेक्शन स्कोर की कितनी कीज मौजूद थी वो मेरे लेंथ में पता लग गई। तो मैंने बताया कि भाई इतने ऑब्जेक्ट्स इसमें मौजूद हैं, इतना जो है वो इसको हमने एंड टाइम है और स्टार्ट टाइम है, जो भी है कुछ भी है वो हमें मिल जाएगा। ठीक है, अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। मुझे ये बता रहा है ये, ये जो हमारा, अ, इमेज डिटेक्शन है वो तस्वीर में से जाएगा और इस तस्वीर में ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करेगा। क्या डिटेक्ट करेगा?
ऑब्जेक्ट्स।
ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, तो इसलिए मुझे बताया कि भाई इस तस्वीर के अंदर जो है, मुझे अगर मैं यहाँ पर रिजल्ट देखूँ, ये मुझसे कह रहा है कि भाई हंड्रेड ऑब्जेक्ट्स मौजूद है और फिफ्टी थ्री सेकंड लगे मुझे करने के लिए।
ऑब्जेक्ट्स हैं, कितने ऑब्जेक्ट्स हैं, कितने टाइम में इसने डिटेक्ट किया।
तो इसके अंदर अगर आप गिनने की कोशिश करेंगे तो ये आपको कहीं ना कहीं पर ये टोटल जो है ये बता रहा है कि हंड्रेड ऑब्जेक्ट्स जो है मेरे पास मौजूद है, उन सबको इसने बाउंडिंग बॉक्स में कन्वर्ट कर दिया।
ठीक है, अच्छा ये वाली दो चीजें यहाँ पर मिल गई, ये फाउंड आ गया हंड्रेड ऑब्जेक्ट्स।
सर इसमें इसमें क्लास तो इसमें क्लास तो मॉडल प्रेडिक्ट कर देगा, लेकिन बाउंडिंग बॉक्स की जगह कौन प्रेडिक्ट करेगा?
हाँ बोलो। हाँ, बॉन्डिंग, बाउंडिंग बॉक्स की जगह हमें मिलेगी, बाउंडिंग बॉक्स की क्या होगी, जगह हमें मिलेगी।
सर वो किस तरह आ रही है?
तो वो यही आ रही है ना, देखो ये कह रहा है ड्रा बॉक्सेस, ये देख रहे हो,
जी सर।
ड्रॉ बॉक्सेस के अंदर हम क्या भेज रहे हैं, इमेज, इमेज भेज रहे हैं नमपाई। इमेज कौन सी है, ये वाली है, ये तो हमने भेज दी, ठीक है। उसके साथ साथ हम क्या भेज रहे हैं, detection boxes,
Detection boxes,
detection class entities और डिटेक्शन स्कोर्स। जो डिटेक्शन बॉक्सेस है उसके अंदर ये कोऑर्डिनेट पड़े हुए हैं, कहां से स्टार्ट है और कहां पे एंड है। जैसे दर-, दरख्त है, यहां से यहां पे स्टार्ट है।
detection boxes.
डिटेक्शन एंटिटीज के अंदर ये पड़ा हुआ है कि इसका नाम क्या है, ट्री है, टेबल है, चेयर है, जो भी है। और डिटेक्शन स्कोर में यह है कि उसका वो कॉन्फिडेंस लेवल कितना है, जैसे 83% है, 74% है, व्हाटएवर। तीनों चीजें हमें मिल गई डिक्शनरी के अंदर। तीन डिक्शनरी है, हर डिक्शनरी के अंदर हमारे पास क्या मौजूद है, इसके अंदर कोऑर्डिनेट्स है कि उसका टॉप क्या है, बॉटम क्या है, इसके अंदर उसका लेबल है और उसके अंदर उसका स्कोर है। ये तीनों चीजें हमने कहाँ भेज दी, ड्रॉ बॉक्सेस के अंदर। तो हम ड्रॉ बॉक्सेस के फंक्शन को देखते हैं। ये ड्रॉ बॉक्सेस का फंक्शन है, इसके अंदर क्या है, इमेज है, बॉक्सेस है, क्लास के नेम है, स्कोर है, ठीक है, और मैक्स बॉक्सेस कितने रख रहे हैं और मिनिमम बॉक्सेस कितने रख रहे हैं, ठीक है। तो मैंने मैक्स बॉक्सेस कितने बताए हुए यहाँ पर,
टेन।
10, जबकि मैं यहां से भेज कितने रहा हूं,
सर वो तो हंड्रेड जा रहे होंगे
हंड्रेड हंड्रेड।
नहीं, मैं यहां पर देखें जब मैं ड्रॉ बॉक्सेस कॉल कर रहा हूं तो क्या क्या भेज रहा हूं मैं यहां से, इमेज भेज रहा हूं, रिजल्ट भेज रहा हूं,
बॉक्सेस भेजे।
बॉक्सेस भेज रहा हूं, ये भेज रहा हूं, लेकिन ये नहीं बता रहा कितने बॉक्सेस प्रिंट करने हैं। मैंने ये नहीं बताया कि कितने बॉक्सेस
प्रिडिक्ट तो प्रिडिक्ट तो हंड्रेड हुए हैं।
टेन टेन ही किए,
100 हुए, लेकिन मैंने बताया प्रिंट कितने का बताया हुआ है।
टेन का।
अगर मैं नहीं बताऊंगा, अगर मैं नहीं बताऊंगा तो वो क्या करेगा,
टेन कर देगा।
10 कर देगा कि मुझे सिर्फ 10 ही बॉक्सेस दिखाने हैं। उसने डिटेक्ट तो 100 कर लिए, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने बोला भाई मुझे सिर्फ 100 ही दिखाने।
ठीक है जी। उसके बाद मैंने क्या किया कि जो इमेज के कलर्स हैं, जो इमेज का कलर मैप होता है ना कि इमेज में कौन कौन से कलर इस्तेमाल हुए हैं, उनकी भी, उनको भी उठाकर अपनी इस एक एरे में रख लिया है। फॉन्ट कौन सा चाहिए वो मैंने बता दिया है, ये वाला फॉन्ट मुझे चाहिए। ये मैंने फॉन्ट जो है
सर इसमें तो हम फोर पैरामीटर्स ही पास करें और वहाँ से जो हमारे पास हंड्रेड बॉक्सेस हमारे पास है, लेकिन ये तो टेन ही काउंट कर लेगा क्योंकि हमारे पास वहाँ पे हम आर्गूमेंट देते हुए चार पास किए।
ये मसलन हाँ
फर्स्ट फोर हमारे
चार पास नहीं, हाँ नहीं देखो चार जो पास किए ना वो तो एक है, एक तो इमेज पास की है,
बिल्कुल।
ठीक है, तुम चाहो तो अपने पास खोल लो। देखो एक तो इमेज पास की है, एक मैंने बताया कि जो बॉक्सेस के कोऑर्डिनेट्स हैं, जिसको मैंने क्या नाम दिया यहाँ पर, डिटेक्शन, सॉरी डिटेक्शन बॉक्सेस, उसको मैंने यहाँ पर क्या क्या नाम दे दिया, बॉक्सेस का, ठीक है। डिटेक्शन एंटिटीज को मैंने क्या नाम दे दिया, क्लास नेम्स का। डिटेक्शन स्कोर्स को मैंने नाम दे दिया स्कोर्स का। ये दो वेरिएबल मैंने नहीं डाले हुए, लेकिन ये मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ।
तो मिनिमम स्कोर जीरो पॉइंट वन सही है सर बता देना।
अगर स्कोर जो है वो 0.1 से कम होगा तो ये इसको प्रोसेस नहीं करेगा। स्कोर तो पता है ना आपको क्या होता है,
जी सर।
बस ठीक है।
मतलब टेन परसेंट मतलब कह सकते हैं।
देखो स्कोर बता रहा होता है ना मजीद कि भाई 83% ये जो है ना, ये स्कोर है ना, ये 83% जो है ये इसने बताया कि ये चांस है कि ये टेबल है। अगर 0.1 का मतलब है अगर 10% हो तो फिर उसको ये अपने इस इमेज की बॉक्सेस के अंदर नहीं लेकर आएगा, यानी 10% से ज्यादा जो है कॉन्फिडेंस लेवल होगा तो वो दिखाएगा।
सर अभी तो ये सब कुछ डिटेक्ट कर रहा है, अगर हमें कुछ स्पेसिफिकली फॉर एग्जांपल ह्यूमन को डिटेक्ट करवाना है इस पिक्चर में से या किसी और पिक्चर में से, तो उसके लिए कौन से हमें पैरामीटर्स या
अच्छा पहले आप ये देख लेते हैं ना, पहले आप ये देख लेते हैं, ठीक है ना, पहले जो है वो इसको देख लेते हैं कि ये क्या कर रहा है, ठीक है।
ठीक है ठीक है।
इसको हमने जो मॉडल दिया था वो चीजें डिटेक्ट करता है, तो हमने देखा भी चीजें डिटेक्ट करने वाला मॉडल हमारा कैसे चल रहा है। हमने उसको ये बताया कि ये ये यूं है, यहाँ हमने इसको फॉन्ट बता दिया। अब उसके बाद जो है वो हम इसको उतनी मर्तबा चलाएंगे जितने हमारे पास पास बॉक्सेस हैं। और हमने यहाँ पे चेक किया अगर स्कोर जो है वो हमारे मिनिमम स्कोर से ज्यादा है तो ये क्या करो, बॉक्सेस के अंदर से मिनिमम और मैक्सिमम उठा लो, एक्स और वाई दोनों।
यहां तक बात समझ में आ गई आप लोगों को? ये वाली कमांड समझ में आ रही है आपको?
जी।
ठीक है, ये मेरे पास, हाँ ये मेरे पास एक, ये कितनी मरतबा चलेगा बॉक्सेस में, शेप के जीरो के अंदर जितनी भी मेरे पास बॉक्सेस के अंदर दो सौ वैल्यू, टू हंड्रेड वैल्यूज है मेरे ख्याल से, हंड्रेड या टू हंड्रेड है?
सर
हंड्रेड।
हंड्रेड होगी।
हंड्रेड, यहाँ पे कितने लिखे हुए थे भाई?
हंड्रेड हंड्रेड है सर।
हाँ हंड्रेड है ना, तो ये हंड्रेड ठीक है। ये मिनिमम जो है ये आपके बॉक्स से जीरो से, मतलब जीरो का मतलब है जीरो से चलेगा ये और बीस तक जाएगा, ये हंड्रेड तक नहीं जाएगा, बल्कि कहाँ तक जाएगा ये? बीस तक जाएगा। हमारे मिनिमम शेप, हमारे जो बॉक्सेस हैं उसके अंदर कितनी वैल्यूज है, जितनी भी वैल्यूज हैं उसके मिनिमम पे जा रहा है। मिनिमम कौन सी है? जीरो वैल्यू है। तो जीरो से लेकर कहाँ पे जाएगा? बीस तक, क्योंकि हमने यहाँ पर मैक्स बॉक्स की वैल्यू बीस रखी हुई है। उसके बाद हम चेक करेंगे कि स्कोर से ज्यादा है तो उस तक चले। उसके बाद हम बॉक्सेस के अंदर से आई की वैल्यू उठा लेंगे। बॉक्सेस की जो आई की वैल्यू है उसको हमने ट्यूपल पे कन्वर्ट किया और ट्यूपल पे कन्वर्ट करने के बाद जो है वो हमने चार वेरिएबल में स्टोर कर दिया। यानी कि आपके पास जो बॉक्सेस है वो आपको क्या बता रहा होता है, मैंने आपको बताया था ना, वो आपको बताएगा left,
Left top, left bottom, right top और left left bottom, bottom,
हाँ लेफ्ट टॉप, ओके, और क्या था, left bottom,
right top और राइट बॉटम,
मैं इसको बड़ा करूं साले, राइट टॉप और राइट बॉटम, और ये उसको हमने किस में कन्वर्ट कर लिया, ट्यूपल में, तो ये इस तरह होगा।
राइट बॉटम।
ठीक है, ट्यूपल से मैंने कन्वर्ट कर दिया इसको पूरे के पूरे को अलग अलग वेरिएबल में स्टोर कर दिया। यानी कि मैंने लेफ्ट बॉटम को जो है वो इस वाले में सेव कर दिया, ये अभी तक वही चल रहा है। लेफ्ट बॉटम को मैंने वाई मिन में सेव कर दिया, top left bottom left top को मैंने वाई मिन में कर दिया, लेफ्ट बॉटम को मैंने ये इसमें कर दिया, राइट टॉप को इधर कर दिया और राइट बॉटम को मैंने इधर कर दिया। इस तरह जो है वो मैंने इन सबको अलग अलग कर दिया। इसको क्या कहते हैं, अनबॉक्सिंग कहते हैं। एक एरे के अंदर चार वैल्यू है, उन चारों वैल्यू को निकालकर मैंने अलग अलग वेरिएबल में डाल दिया, इसको हम क्या कहते हैं, अनबॉक्सिंग कहते हैं। ये बात याद आ रही है आप लोगों को? बचपन
जी सर।
जी जी जी।
में पढ़ी थी कभी, ठीक है ना?
जावा स्टूडेंट में भी ऐसे।
हाँ, तो हमने जो है वो हमने अनबॉक्सिंग कर दी। टूपल के अंदर चार वैल्यूज थी तो हमने चारों वैल्यू को निकालकर एक एक वेरिएबल में अलग से डाल दिया। उसके बाद जो है हमने एक एस टी आर स्ट्रिंग बना लिया है जिसके अंदर हम जो है वो आ, हम जो है वो उस क्लास के, क्लास का नेम कहाँ से आ रहा है हमारे पास, ये क्लास नेम्स, ये क्लास नेम्स आ रहे हैं ना। क्लास नेम्स क्या है?
ऑब्जेक्ट्स के नेम होंगे।
हाँ, क्लास इंटिटीज, यानी कि जो ऑब्जेक्ट के नाम है उनको हमने यहाँ पे क्लास नेम दिया हुआ है। क्लास नेम हमारे पास आ रहे हैं। क्लास नेम्स के अंदर से हमने जो हमारा एरे चल रहा है, पहली वाली क्लास उठाई, उसको हमने एस्की में डिकोड किया। डिकोड करने के बाद हमने उसको मल्टीप्लाई किया हंड्रेड से, और फिर उसका स्कोर जो, सॉरी ये तो हमारा क्लास नेम हो गया, यानी नाम बता दिया। फिर हमने जो है वो एक, अ, दूसरा जो वेरिएबल है वो ये है कि जो भी हमारे पास स्कोर का वेरिएबल था, कौन सा था स्कोर का, उसका हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया और मल्टीप्लाई करने के बाद इंटीजर में कन्वर्ट कर लिया। तो ये दोनों वेरिएबल जो है वो इस जगह के ऊपर आ जाएंगे, यानी कि क्लास का नाम, मिसाल के तौर पे क्लास का नाम है चेयर, तो यहाँ पर जो है वो चेयर आ जाएगा, और यहाँ पर उसकी परसेंटेज मिसाल के तौर पे 83 है, तो यहाँ पर वो 83 आ जाएगा। तो इस तरह ये जो है, अगर आपको ये याद आ रहा हो जब इसको चलाएंगे अगर आप, तो ये, ये बन जाएगा कि भाई चेयर कॉलन 83%, ये ऐसे बन जाएगा ये,
जी सर ये क्लियर है। जी सर।
सही है। वहां से हमें स्कोर 0 और 1 से दरमियान में उसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया। कलर जो है वो हमें यहाँ से मिल गए, कितने कलर्स हैं वो हमने बता दिए, यहाँ पर चेक कर लिए। अब उसके बाद जो है वो हम इमेज की लाइब्रेरी, इमेज पिलो की जो लाइब्रेरी है वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं कि इमेज बनानी है फ्रॉम एरे से। हमने उसको जो है वो इमेज दिया है। अब यहाँ पर देखें हम जो है वो इमेज को कन्वर्ट कर रहे हैं अनसाइंड इंटीजर के अंदर और उसको आरजीबी में भी कन्वर्ट कर रहे हैं। तो हमारे जो पिक्सल्स थे, जो हमारे पिक्सल्स थे वो यहाँ पर कितने बड़े थे, याद है आपको? ये जो डिटेक्टर था हमारा, इसके अंदर हमारे पास पिक्सल्स जो थे किस फॉर्मेट में थे?
सर टेंसर फ्लोट
फ्लोट में थे। टेंसर फ्लो में ये फ्लोट में थे, हमने इसको नमपाई में कर लिया था, लेकिन नमपाई में करने के बाद हमने टाइप चेंज नहीं की थी,
फ्लोट पे थे।
जी सर फ्लोट में ही है।
ये वो फ्लोट में ही। तो फिर यहां पर आकर हमने, यहां पर हम उसको इमेज शो करने के लिए हमें अब फ्लोट से थे, फ्लोट से हम इंटीजर में कन्वर्ट कर रहे हैं, लेकिन ये इंटीजर आम इंटीजर नहीं है बल्कि अनसाइंड इंटीजर 8 है। अनसाइंड का मतलब है कि 0 से लेकर 256 तक इसमें, सॉरी 255 तक की वैल्यूज होंगी इसमें, 0 से कोई छोटी वैल्यू नहीं आ सकती। और ये 8 बिट का है।
तो हमने चार बाइट के डेटा को जो फ्लोट था उसको एक बिट में कन्वर्ट कर दिया और उसके साथ उसको हमने बताया कि इसका जो चैनल होंगे वो कौन से होंगे, आर जी और बी, रेड ग्रीन और ब्लू। तो ये हमारा जो है ये इमेज का जो है ये हमें कन्वर्ट कर देगा। कन्वर्ट करने के बाद जो है ये ड्रा बाउंडिंग बॉक्स हमारे पास आ जाएगा। अब हमें क्या भेजना है, यहाँ इमेज हमारी जो है वो कन्वर्ट हो चुकी है। अब हमें यह ड्रॉ करना है बाउंडिंग बॉक्स। यहाँ पर इमेज हमारी रेडी है, हमारे पास क्या है,
इमेज रेडी है यहाँ पे।
इमेज रेडी है, ठीक है। इमेज के ऊपर अभी हमने बाउंडिंग बॉक्स बनाए नहीं है। अब यहाँ पर हम बनाएंगे। पहले हमने इमेज उठाई, जो जो इमेजेस थी, ठीक है, और उसके ऊपर हमने अब बाउंडिंग बॉक्स बनाने हैं। तो अब बाउंडिंग बॉक्स बनाने के लिए हमारे पास पहले जो चीज थी वो इमेज थी, हमने इमेज दी, वाई मिनिमम, एक्स मिनिमम, ये सारा डेटा दे दिया, कलर दे दिया, फॉन्ट दे दिया और ये एस टी आर की या जो स्ट्रिंग थे वो उसकी लिस्ट दे दी, ठीक है। और उसके बाद जो है वो हम इमेज को हम कन्वर्ट कर रहे हैं कॉपी टू के अंदर इमेज और नमपाई के एरे के अंदर हम इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम, हम यहाँ पर आ जाते हैं draw bounding box on image. Draw bounding box और इमेज के अंदर हम यहाँ पर आ गए, ठीक है। और इसके अंदर जो है हम यहाँ पर सबसे पहले इमेज ड्रॉ कर रहे हैं और इमेज ड्रॉ पर करने के बाद जो है हम उसके ऊपर लाइनें ड्रॉ कर रहे हैं और लाइनें ड्रॉ करने के बाद हम जो है वो डिस्प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर हमने ड्रॉ रेक्टेंगल की और यहाँ पर हम ड्रॉ टेक्स्ट कर रहे हैं और टेक्स्ट का हम यहाँ पर ये बॉटम बता रहे हैं साइडेड। तो इसके साथ by the end of the day जब हमने ये सारे काम कर लेंगे तो हमारी जो इमेज है वो इस तरह उसके ऊपर ये रेक्टेंगल ड्रॉ हो जाएंगी, यहाँ पर ये चीज़ें ड्रॉ होनी शुरू हो जाएंगी, ये सारी चीज़ें हमारे पास आनी शुरू हो जाएंगी। ये पूरी की पूरी कहानी का ताल्लुक मशीन लर्निंग से लिए। मशीन लर्निंग आप लोग आपको क्या चीज़ें दे दी आपको मशीन लर्निंग ने निकाल कर, उसने हमें बता दिया कि बॉक्सेस की कोऑर्डिनेट्स क्या है, यानी बॉक्स कहाँ से शुरू हो रहा है, कहाँ से खत्म हो रहा है, सही है, क्लासेस कौन कौन सी हैं और कॉन्फिडेंस स्कोर कितना है, दैट्स इट। उसके बाद की सारी कहानी जो है वो हमने खुद कोडिंग के जरिए बनाई है, पूरी की पूरी कहानी, जिससे ये हमें होता है। और जब हम मशीन लर्निंग इस्तेमाल भी कर रहे होंगे तो हमारे इस तस्वीर से कुछ लेना देना नहीं होगा, हम इन्हीं चीजों के ऊपर खेलेंगे, ठीक है। मिसाल के तौर पर मुझे ये पता करना है कि मेरी इमेज के अंदर ऑब्जेक्ट ने अपनी लोकेशन चेंज की है या नहीं की, तो मैं क्या करूंगा कि मैं इस बॉक्सेस के जरिए जो है वो उसको चेक करूंगा कि अगर एक बॉक्स नंबर जीरो वन के अंदर जो है, यानी मैंने एक इमेज ली, इस इमेज के अंदर जो है वो मेरे जो आ,
जो इसके कोऑर्डिनेट्स थे वो चेंज हुए कि नहीं?
हाँ, मैं मैं इसकी एग्जांपल देता हूँ। मिसाल के तौर पर इसके अंदर जो है वो टेबल यहाँ पर मौजूद है। अब ये टेबल यहाँ से यहाँ पर आ गई है, तो ये कैसे पता लगेगा कि नई वाली इमेज के अंदर, नई वाली इमेज के अंदर जो है वो इस कोऑर्डिनेट्स की जो लोकेशन है
वो चेंज हुई है कि नहीं हुई?
वो चेंज हो गई है। मैं कंपेयर कर लूंगा कि पिछले वाले के अंदर इसकी इमेज की लोकेशन ये थी, नए वाले में ये थी। नाउ आई विल सिग्नल कि भाई जगह जो है वो चेंज हो चुकी है,
हो चुकी है।
ठीक है। ये पूरी की पूरी कहानी हमारी यहाँ पर है। एक और हमने इस तरह की इमेज डाउनलोड की है और उसके अंदर हमने इसको बीटल के जरिए जो है वो उसमें बता दिया है। तो ये एक बहुत बड़ा मॉडल है हमारा, आप ये देख सकते हैं, ये मोबाइल फोन ये सब कुछ डिटेक्ट करके दे रहा है।
सर ये जो अ, हमने प्री ट्रेंड मॉडल लगाया है उसके थ्रू ये सारे डिटेक्ट करके दे रहा है, ये सारे लेबल्स भी वो उसी से यूज कर रहा है।
बिल्कुल ठीक है,
हमें खुद से कुछ अलग से अ, कोई मॉडल उसमें ट्रेन करने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल हमें ट्रेन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन देखो मॉडल ट्रेन करना और मॉडल यूज करना ये फिफ्टी फिफ्टी इंपॉर्टेंट है। मिसाल के तौर पर जैसे मैंने आपको कहा कि यार आपने मॉडल ट्रेन कर लिया, वो तो एक दफा कर लोगे, लेकिन आपके पास ये वाली लॉजिक भी तो होनी चाहिए ना, ये वाली, जिसके जरिए आप ये चेक करोगे कि आपका मॉडल में, मिसाल के तौर पर आपकी चेक करना है कि क्या आपके मॉडल के अंदर मच्छर किसी लोकेशन पे मौजूद है या नहीं है, तो आप कैसे करोगे?
कोड के जरिए पहले उसकी लॉजिक लगाएंगे ना, तभी हम मॉडल यूज कर सकते हैं।
हाँ, मतलब मतलब लॉजिक क्या लगाएंगे आप? वैसे आपके पास ये ये रिजल्ट आ गया, मुझे ये चेक करना है कि मेरे पास मॉस्किटो मौजूद है या नहीं है। इस तस्वीर में जो तस्वीर है उसमें मैंने मॉडल से डिटेक्ट कराया और डिटेक्ट करने के बाद चेक किया कि क्या मेरे इस तस्वीर में मॉस्किटो मौजूद है या नहीं है।
सर ये जो इसकी क्लास एंटिटीज हैं इसके अंदर हम चेक कर लेंगे कि मॉस्किटो के नाम की कोई अ, इसने एंटिटी दी हुई है कि नहीं, मतलब वो क्लास डिटेक्ट करता है कि नहीं।
टेक्निकली मॉस्किटो का नाम होगा मिसाल के तौर पर, तो मैं चेक करूंगा कि उसका डिटेक्शन स्कोर क्या है, अगर है तो। मिसाल के तौर पर उसने डिटेक्ट किया लेकिन वो उसका स्कोर जो है वो जीरो पॉइंट जीरो नाइन है, तो मैं उसको इग्नोर कर दूंगा। लेकिन अगर जीरो पॉइंट एट थ्री है तो मैं एक्सेप्ट कर लूंगा कि भाई इसमें मच्छर मौजूद है। मिसाल के तौर पर मैंने कैमरा लगाया हुआ है एक मिठाई की दुकान पर और मुझे ये चेक करना है कि जी मेरे मिठाई की दुकान के कैमरे के ऊपर मक्खी मौजूद है या नहीं मौजूद है, तो मैं क्या करूंगा कि मैं मक्खी की डिटेक्शन इस वाले उसमें जाऊंगा और चेक करूंगा कि भाई मेरे इसमें मक्खी मौजूद है या नहीं है, और इसका स्कोर भी चेक कर लूंगा। यहाँ से तो मुझे ये, यहाँ से मुझे कोऑर्डिनेट मिलेंगे कि मक्खी कहाँ पर है, यहाँ से मुझे पता लगेगा कि मक्खी है या नहीं है। तो मुझे एक जगह से ये पता लग गया कि मक्खी है और दूसरी जगह से मुझे ये पता लग गया कि वो मक्खी किस जगह पर मौजूद है। मैं वहीं पर जो है वो फायर कर दूंगा और मक्खी मर जाएगी। क्या ख्याल है भाई?
Is that
sir ये फायर वाला
सर
easy और not?
काम।
एक सवाल है इसमें कि ये जो हमारा मॉडल है ये तो एक जनरल मॉडल है, ये बहुत सारे काम एक वक्त में कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो अगर फॉर एग्जांपल हमें ये सारे काम नहीं करवाने, अगर हमें फॉर एग्जांपल ये मक्खी डिटेक्ट करनी है, तो हम बाकी चीज़ों की अ, जो डिटेक्शन क्यों कर रहे हैं? मतलब जस्ट जस्ट एक सवाल है, इतना अब ज्यादा काम करने की क्या जरूरत है?
देखो जब मसला यह है कि अगर आपने मॉडल ट्रेन करा लिया <clears throat> तो मॉडल तो सभी कुछ ही डिटेक्ट करेगा, सही है। अब आपको उसमें से क्या चाहिए वो आप फिल्टर आउट कर लें।
यस बिल्कुल।
जैसे अगर आपको जो है वो चेयर ही पकड़नी है तो आप चेयर ही पकड़ लें, या आपको बंदा पकड़ना है तो बंदा पकड़ लें। आप
नहीं, म- म- असल में मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि हमें फॉर एग्जांपल ये मॉडल तो यूज कर रहे हैं, ये इसका ये
आप पूछना नहीं चाह रहे असल में। आप लोगों, आप लोग हर, हर इंसान की तरह आपकी एक विश है कि यार मैं एक कस्टम मॉडल क्यों नहीं ट्रेन कर लेता,
यस कि अपना हो।
है ना। दिस इज द क्वेश्चन।
<laughs> यस यस यस
अपना हो ना, अपना घर हो हमारा ना, सही है ना। एक आदमी सारी जिंदगी मेहनत करता है, साठ साल की उम्र में उसका अपना घर आता है, फिर वो इकसठ साल में मर जाता है बेचारा, है ना।
यस
<laughs> तो इसके अंदर जो मसला ये है कि इसके अंदर आपको ये स-, सारे काम ट्रेन कराना पड़ेगा ना। अभी हम ट्रेनिंग के ऊपर गए नहीं है, अभी हम किस पे नहीं गए,
ट्रेनिंग पे।
ट्रेनिंग पर।
ट्रेनिंग पे गए नहीं है। इसमें ये जो हमें मॉडल मिल रहा है इसके साथ हमें डेटा सेट भी मिल रहा है। जैसे अगर हम यहाँ पर जाएं, हम अपनी दूसरे के अंदर देख रहे हैं, आप ये देख रहे हैं, <clears throat> ये देख रहे हैं आप ये चीज
सर हमें सर वो क्या सिचुएशन होगी कि हमें अब खुद की ट्रेनिंग करानी होगी जब ये इतने अच्छे से डिटेक्ट कर रहा है?
नहीं, मैं आपको बात बता रहा हूँ। देखें इस वाले सिनेरियो के अंदर आप ये देखें, ये आप देख रहे हैं, ये आपको डेटा मिला हुआ है ना, ये हम इमेज सेगमेंटेशन कर रहे हैं। अब इस इमेज सेगमेंटेशन में और इमेज के लिए डेटा मौजूद है हमारे पास। इसको आप डाउनलोड करेंगे अगर आप, ठीक है, आप तो देखेंगे कि आप, ये आप लोगों का आज का काम है कि आप जो है वो इस डेटा को डाउनलोड करें। किरिंग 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 कहाँ गया भाई?
ये टॉरेंट के थ्री कर ले, टॉरेंट।
टॉरेंट के थ्रू भी कर सकते हैं और दूसरा स्लो ऑप्शन भी इसमें मौजूद है। कहाँ है वो?
जी सर। सर ये जो टॉरेंट लिखा हुआ है ना, इसमें आप ज- इसके नीचे एक और लिखा हुआ है।
नहीं, ये देखें ना, ये वाला यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं।
जी सर।
सर ये जो लिंक आपने शेयर किया है ये ओपन नहीं हो रहा।
क्यों भाई?
ये बुक बुक में भी यही आ रहा लिंक।
नहीं, मैं तो बाकायदा, मैं तो लिंक, मैं लिंक के ऊपर हूँ, मतलब मैंने आपसे लिंक बुक से निकाल के शेयर नहीं किया, मैं तो डायरेक्ट उस लिंक के ऊपर हूँ ना।
जी सर। जी सर।
मैंने ओपन किया।
सर ओपन हो रहा है।
हो रहा है, हो रहा है सर।
सर आप ये टोरेंट में जाएंगे ना, वो ऑप्शन देगा आपको इसके ये टोरेंट वाले लिंक।
अच्छा, टोरेंट के अलावा अगर टोरेंट नहीं है, जैसे लिखा हुआ है we recommend use of BitTorrent if not possible data set also downloaded, यानी मैं जो हूँ वो यहाँ पर देखें, ये मैं डेटा सेट के ऊपर डाउनलोड के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया है ना, तो ये डेटा सेट डाउनलोड कर रहा है। अब मैं इनोटेशन भी डाउनलोड कर रहा हूँ, ये दो चीजें हो रही है ना, इनोटेशन और डाउनलोड इमेज।
इमेज।
सही है जी। यही चीज जो है वो यहाँ पर आपको बता रहे हैं ना कि यार आप इस इमेज को इनोटेशन, अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर मुझे ये वाला काम करना है, कौन सा वाला काम करना है, ये वाला काम, तो मुझे दो चीजों की जरूरत है। किन दो चीजों की जरूरत है भाई?
एक डेटा सेट की, दूसरी एनोटेशन की।
हाँ, इनोटेशन की। मैं ये चाह रहा हूँ कि जब मैं जरा इनोटेट कर, इनोटेशन, डेटा इनोटेशन जो है ना वो डाउनलोड कर, कर लूँ, तो मैं आपको दिखाऊं कि भाई ये हमारी इनोटेशन है। मैं सिर्फ इनोटेशन दिखाना चाह रहा हूँ ना आपको। स्क्रीन तो नजर आ रही है ना मेरी डाउनलोड होती हुई।
सर सर मेरे पास तो ये एरर दे रहा है, server was unable to complete your request, this may be because there are already too many connections for the resource we are trying to access. We limit the number of connection in order to prevent the general denial of service.
और बाकी किसी और के पास हो रहा है?
प्लीज Please wait for few hours.
Sir हमने कर लिया था सर इसको।
आप टोरेंट से डाउनलोड कर रही हैं क्या?
नहीं नहीं सर, इसको मैंने जस्ट लिंक ओपन किया है, लिंक ओपन नहीं किया।
अच्छा, लिंक इसका मतलब बहुत सारे लोगों ने अभी ओपन कर लिया है ना, इसलिए ऐसा हो रहा होगा, तो थोड़ी देर में हो जाएगा।
हाँ सर ये बुक पे दिया हुआ है ना, ये वही वाला लिंक है।
हाँ, ये वही वाला लिंक है और मैंने आपको ये इस पे वो शेयर भी कर दिया। अब मैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ, एक्सट्रैक्ट here, ठीक है। अब आप देखें इसके अंदर ये एक्सएमएल के अंदर इसकी बाकायदा इनोटेशन हुई हुई है।
मेरे ख्याल से वो स्क्रीन शेयर नहीं हो रही है आपकी ब्राउजर वाली से।
अब हो गई है ना? हाँ, अब ये देखें, मैंने जो है ये डाउनलोड में गया, इनोटेशन के फोल्डर में गया, उसके अंदर एक्सएमएल उठाई, एक्सएमएल के अंदर मैंने देखा अबेसियंस वन डॉट एक्सएमएल, तो ये मुझे बता रहा है कि भाई इसका फाइल का नाम क्या है, इस फाइल का नाम क्या है, ठीक है, इसका डेटाबेस कौन सा है, ये क्या है, पूरी कहानी कौन सी है, इसकी विड्थ कितनी है, इसका कैट क्या है, फ्रंटल क्या है, ठीक है, ट्रंकेटेड क्या है, मिनिमम लोकेशन क्या है, मैक्सिमम लोकेशन क्या है, ये सारी की सारी नोटेशन जो है वो मुझे मिल रही है। ठीक है, इसी तरह अगर मैं इसकी सेकंड चीज उठाऊं, ये देखें इसके अंदर बता रहा है कि ये, आप ये देखें इमेज की वो इनोटेट भी कर रहा है ये, जरा इसको पढ़ें तो फिर आप लोगों का आइडिया होगा।
ये सारा मेटा डाटा है इमेज से रिलेटेड।
हाँ, लेकिन ये हम करेंगे कैसे, हम कैसे करेंगे? तो ये वाला काम भी आपको, क्या कह रहा हूँ
पार्सर एक्सएमएल पार्सर की लाइब्रेरी से रीड करेंगे।
मैं, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही।
सर इसको एक्सएमएल पार्सर की लाइब्रेरी से रीड करेंगे हम?
नहीं, मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ, वो आप देखिएगा।
स्क्रीन नहीं आ रही सर आपकी।
हाँ, मैं दू-, वो दूसरी स्क्रीन से कॉपी कर रहा हूँ असल में। तो आपको भी इसी तरह किसी लाइब्रेरी के जरिए जो डेटा है वो क्या करना पड़ेगा, एनोटेट करना पड़ेगा। सही है, ये मैं आप लोगों को इसका, इस वीडियो का लिंक मैं भेज रहा हूँ, ठीक है, इसको चला के देख लें या मैनेज हो जाएगा। अब कैंसिल कर दिया मैंने, हाँ दोबारा कर दिया, ठीक है, ये आप लोग खुद ही देख लेंगे कि मैं इसको, इसको चला के भी दिखाऊं।
क्या कहते हो बताओ?
सब बा- बाद में देख लेंगे।
बाद में देख लोगे ना, बस सही है। अब मसला यह है कि अगर आपके पास ये दोनों चीजें हो जाएं, यानी कि आपके पास इनोटेटेड डेटा मौजूद हो, सही है, और डेटा भी मौजूद हो, तो आप इसके ऊपर ट्रेनिंग कर सकते हैं।
जी सर।
स्टेशन से आपकी क्या मुराद है ये पहले थोड़ा सा बता दें।
इनोटेशन से वही वाली मुराद है जो मैंने अभी आपको बताई थी, अब कहाँ गई वो, ये वाली, ठीक है। अब मैं ये काम करता हूँ कि हम दोबारा एक जो है वो दस पंद्रह मिनट का पॉज करते हैं। हमारी क्लास साढ़े नौ बजे तक चलेगी, नौ आठ बज के उनचास मिनट हो रहे हैं, ठीक है। तो हम दस मिनट का हम पॉज करते हैं, ठीक है। पानी वानी आप लोग पिए और साथ साथ इस वीडियो को भी देखें जो कि मेरे ख्याल से पाँच मिनट की है, दस मिनट की वीडियो है ना, तो पंद्रह मिनट का हम थोड़ा सा पॉज लेते हैं। फिर उसके बाद जो है आखिरी हमारे पास जो पंद्रह मिनट होंगे उसके अंदर हम रिकैप करेंगे कि भाई अब हमें मजीद अगले हफ-, हफ्ते के लिए क्या करना है, ठीक है। तो अब हम फिर उसके हिसाब से देख लेंगे। हमारा अभी जो टारगेट है इस वीक का वो ये है कि आपको जो है ये वाली, अ, कोड जो है ये रन करना है, ठीक है। इसके कोड जो है वो एक तो ये कि यहाँ पर मौजूद है, दूसरी बात ये कि मैंने आपको फोल्डर के अंदर इसकी पूरी रिपो भी कॉपी करके दी हुई है, वहां से आप चला लीजिएगा अगर यहाँ से ना चल रहे हो तो, कॉपी पेस्ट करने में मसला है तो। सही है, गॉट it? या चलने दूं क्लास पहले?
सर वहाँ जो गूगल ड्राइव में कौन गूगल ड्राइव में आपने वो जो बताई थी वो किस नाम से बताई थी जिसमें क्लास क्लास।
सर अभी क्लास चलने दें।
Object detection sir.
अच्छा ठीक है, तो हम इसको क्लास को देख लेते हैं। इस क्लास के बाद, अ, इसको चलने देते हैं, उसकी क्लास के बाद ये वीडियो देखिएगा। अभी हमने ये जूम कर लिया कि जी हमारे पास ये वाला डेटा मौजूद है। अच्छा, ये वाला जो हम डेटा ट्रेन करने जा रहे हैं इसके अंदर हमें डेटा चाहिए, लेकिन इसके अंदर जो इमेज सेगमेंटेशन हो रही है वो कस्टम ट्रेनिंग है। इसके अंदर हम जो है वो इमेज जो है हम प्री ट्रेंड मॉडल इस्तेमाल नहीं कर रहे। आप समझ रहे हैं इस बात को?
जी सर।
Yes sir.
ठीक है, तो क्योंकि इसके अंदर हम अपनी कस्टम ट्रेनिंग कर रहे हैं और हमारे पास में डेटा का जो सिलेक्शन है वो, अ, लिमिटेड है, बस इसके अंदर एक चीज जो है वो हम कर रहे हैं जो हमें अपने डेटा के लिए जरूरी है, कि ये है कि हम एक जो है annotated model, अ, सॉरी एनोटेटेड डेटा इस्तेमाल कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं?
और हम ये हमेशा से करते हैं ना, अभी तक कभी आप लोगों ने अपना डेटा खुद लेबल किया है क्या?
नहीं सर।
तो हम प्री लेबल डेटा इस्तेमाल कर रहे हैं ना, अभी भी यहाँ पर भी यही कर रहे हैं। तो हम जो है वो इनोटेटेड डेटा इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके लिए बाकी सारी चीजें जो है हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि जी हम किस तरह डिस्प्ले करेंगे, क्या करेंगे। हम इसकी मेन मेन जो की चीजें हैं वो हम देख लेते हैं। मैं इसको अगली क्लास के अंदर दोबारा आपको डिटेल से जो कुछ मुश्किल होंगी वो आप मुझे मार्क कर दीजिएगा, मैं आपको समझा दूंगा। सिर्फ अभी वो चीजें सिखा रहा हूँ ताकि आप इसको चला के देख लें और वो जो हमने मोस्टली पढ़ी हुई है। मिसाल के तौर पर ये वाली चीज आपको पता होगी, ये वाली चीज, ये बता सकता है कोई क्या हो रहा है यहाँ पर?
Sir random one double three seven path से डेटा उठा रहा है इमेज का।
हाँ, इमेज का डेटा उठा के शफल कर रहा है।
फल भी करा जी।
अच्छा, इसमें वन डबल थ्री सेवन क्या कर रहा है?
सही वो मैक्सिमम नंबर ऑफ वो है अम,
सीड है।
हाँ, ये सीड क्या करती है पता होगा ना आप लोगों को?
इसी रेंज में सर वो रैंडम नंबर जनरेट करेगी।
सर ये आर्बिट्ररी नंबर होता है तो अगर फॉर एग्जांपल अगर हम हर मर्तबा एक अ, यही नंबर देंगे तो वो जो रैंडम जनरेट होंगी वो इसी हिसाब से होंगी।
हम्म हम्म
नेक्स्ट टाइम भी यही होंगे, सेम होंगे।
सेम होंगी। अगर मैं वन डबल थ्री सेवन या कोई नंबर दे रहा हूं तो अगली मर्तबा वो इमेज को, तो इससे क्या होगा, जिस तरीके से इसने इमेज के पाथ को शफल किया है वही वाली वैल्यूज वो टारगेट पाथ को भी सफल शफल कर लेगा। यानी कि अगर मेरे पास जो इमेजेस थी,
तो सर मिसाल के तौर पर अगर उसने पाँच नंबर को पहले नंबर पे लेके आया तो टारगेट पे भी पाँच को पहले नंबर पे लेके आया।
हाँ, मिसाल के तौर पर मेरे पास वैल्यूज थी one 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 two three four five. अब मैंने क्या किया कि इसको सॉर्ट करना चाह रहा हूं मैं, और सॉरी शफल करना चाह रहा हूं, तो मैं रखना चाह रहा हूं कि भाई four five three one two कर दिया। अब क्योंकि मैंने सीड सेम दी हुई है तो अब जब उसी सीड को दोबारा इस्तेमाल करूंगा तो दोबारा अग-, अगले वाले डेटा को भी वो four five five three one two ही करेगा। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि मेरा इनपुट और आउटपुट दोनों जो है वो सेम हो जाएंगे।
सर ये सीड इसमें क्या होती है?
ठीक है सर, इसमें वन थ्री थ्री सेवन ही हमने क्यों दिया? हम फिफ्टी या सिक्सटी भी दोनों में दे सकते थे।
को-, कोई भी एक नंबर देना होता है, आप कोई भी एक नंबर दे सकते हैं और इसकी आप डिटेल्स जो है वो जाकर पढ़ लीजिएगा।
सर ये इसमें जो originally store by the breed इसका क्या मतलब है और ये सीड बेसिकली क्या होता है?
ठीक है सर।
दोबारा बताएं क्या कह रही हैं आप?
सर मैं ये पूछ रही हूँ, इसमें ये लिखा हुआ है ना जहाँ पे वन थ्री थ्री सेवन है, इसके सामने लिखा हुआ है shuffle the file path they were originally sorted by breed, कि इसका बाय ब्रीड और उसके बाद फिर यूज द सेम सीड, मतलब ब्रीड इसमें इसको क्या सॉर्टेड बाय ब्रीड, एक तो ये इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें।
बाय सीड। हाँ बिल्कुल सही, ये ब्रीड वाला सवाल अच्छा है। असल में इसके अंदर हमने, अ, जो ये जो ये जो मॉडल है, जो हम मॉडल ट्रेन करने जा रहे हैं, इसके अंदर इनोटेशन जो हुई हुई है वो कैट्स एंड डॉग के हिसाब से नहीं हुई हुई, बल्कि डिफरेंट ब्रीड के हिसाब से हुई हुई है। अगर आप दोबारा इसको देखें यहाँ पर, तो देखें यहाँ पर हमारे पास कितनी डिफरेंट ब्रीड्स हैं। जैसे ये देखें, ये बिल्ली है, ये एबेसिनियन है, ये बंगालियन है, ये बॉम्बे ब्रीड है, ये बेरिमिनियन है। आप देखें ना, ये ब्रिटिश शॉर्ट हेयर है, ये पर्शियन है। तो डिफरेंट ब्रीड के हिसाब से हमने इसके अंदर मॉडलिंग की हुई है। ये कैट्स एंड डॉग वाली बाइनरी क्लासिफिकेशन नहीं की हुई। तो ये यही बता रहा है कि भाई आप इसके अंदर जब ये डेटा शफल करने जा रहे हैं तो वो इस चीज को इंश्योर करेगा हम एक in both statement that the input path and target path stay in the same order. जो बात मैंने आपको उर्दू में बताई थी उसने इंग्लिश में खुद ही लिख दी। सही है, ब्रीड तो समझ गए हो ना आप लोग?
Yes sir.
जी सर।
Yes sir.
ठीक है, तो सीड के अंदर जो है वो अगर हम एक नंबर दे दें तो उसी नंबर को अगर दोबारा इस्तेमाल करेंगे तो अगली मर्तबा भी जो रैंडमाइजेशन होगी वो पहले वाली की तरह हो जाएगी ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरा इनपुट डेटा और आउटपुट डेटा जो शफल होगा वो एक ही सेम स्टाइल में होगा, सेम ऑर्डर में होगा।
ठीक है सर।
सीड जो है वो शफलिंग जो नंबर ऑफ शफलिंग कर रहे हैं उसको बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, सीड तो एक वैल्यू है। शफल करते वक्त मैंने आपको बताया ना, अगर आप शफल कर रहे हैं, शफल करते वक्त वो अगर आपने वही वाली सीड दोबारा दे दी तो वही वाली शफलिंग दोबारा इस्तेमाल कर लेगा वो। कोई इसमें और अपनी कोई इनपुट देना चाहे, कोई अपना एक्सप्लेन करना चाहे तो प्लीज यार गो अहेड।
सर ये seed
Sir I think sir seed की उसने एग्जांपल इसलिए ली कि जैसे हम एक बीज को बोते हैं तो वही फसल दोबारा होती है, इसलिए इसने उस कोड को उससे मेंशन किया कि हम वो कोड देंगे तो वही दोबारा उसी टाइप की दोबारा जनरेशन होगी।
सीड सर हमेशा रैंडम में हम यूज करते हैं और ये कोई भी एक नंबर होता है, इसके वन डबल थ्री सेवन की जगह हम हंड्रेड भी लिख सकते हैं, फाइव भी लिख सकते हैं, ट्वेंटी सेवन भी लिख सकते हैं, कोई भी नंबर लिख सकते हैं। ये जब इसको हम शफल करते हैं तो सर इसमें ना जो शफलिंग के बाद जो डेटा होता है ना वो सेम रहता है, वो अगर उसको दोबारा शफल करते हैं तो वो शफल उस तरह नहीं रहता, मतलब सेम रहता है sir.
Okay okay I get it कि जब वो शफल होने के बाद भी दोबारा उसी तरह ही रहता है।
हाँ, अब देखें हमारे पास दो वैल्यूज हैं, वैल्यूज ए और वैल्यूज बी।
ठीक है, यानी कि हमारे पे इनपुट भी है। और अब मैंने ये कहा कि भाई आप शफल करो, ठीक है। जब उसे शफल करेगा तो मैंने कहा जिस तरह से आपने मेरे इनपुट वैल्यूज को शफल किया था, यानी अगर इनपुट वैल्यू में चौथी वैल्यू पहले नंबर पे थी तो मेरे आउटपुट वाले वैल्यूज के अंदर भी चौथी वैल्यू पहले नंबर पर आएगी। जिस तरीके से आपने पहले वाली वैल्यूज को शफल किया था वही वही ऑर्डर आप दूसरी वाली वैल्यूज को भी शफल करने के लिए इस्तेमाल कर लो। अदरवाइज क्या होगा कि मेरा जो लेबल कहीं और चला जाएगा और डेटा कहीं और चला जाएगा। ये बात समझ में आई है फिर, या और कुछ मजीद एक्सप्लेन करने की जरूरत है इसको? ये आप देख लें, नहीं होगा तो अगली मरतबा मजीद एक्सप्लेन कर दूंगा,
नहीं सर, I get it.
ठीक है। फिर भी आप इसको और देखिएगा, आप ये पढ़िएगा। आप लोग सब जिन जिन लोगों ने जो खामोश है, आ, आ, जो आ, आप, आपको तो समझ में आ गया ना, या आप पढ़ेंगी दोबारा जाकर इसको,
I get it.
ठीक है। तो आ, सैरिश को तो शायद समझ में आ गया, लेकिन बाकी लोग जो खामोश हैं उनको ही जाके पढ़ना है, और अगर नहीं आए तो इसको लिख लेना कहीं पर, और मुझे आ, जो है वो अगली क्लास के अंदर पूछ लेना, सही है कि सर ये हमें ये वाली बात समझ में नहीं आई है, तो मैं बता दूंगा। अच्छा आगे चलते हैं। ये हमारे पे इनपुट इमेजेस हैं। इनपुट इमेजेस के अंदर हमने ये एन पी जीरोस किया है। ये वाली चीज तो पता है ना आपको,
यस सर।
जी सर।
ठीक है। हमने एक एरे बना लिया एन पी जीरोस का। ये पता है ना क्यों बनाते हैं हम, क्यों सबसे पहले हम एक एरे क्यों बनाना पड़ रहा है हमें,
इनपुट इमेज की साइज जितनी अरे बनाते हैं।
क्यों बना रहे हैं हम, लेकिन बना क्यों रहे हैं, बना तो रहे हैं
सर री रीस्केलिंग के लिए सर।
नहीं रीस्केलिंग, लेकिन हम इमेज ये शुरू में एरे ही क्यों बना रहे हैं हम, एक इनिशियल, हम एक एरे शुरू में इनिशियलाइज क्यों कर रहे हैं,
सर ये एम्प्टी एक मैट्रिक्स बनाते हैं ना सर।
वैल्यू आएगी ना
क्यों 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 क्यों
उसमें वैल्यूज आएंगी ना बाद में।
क्यों मतलब अभी इसे इनिशियलाइज क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि अगर आपने कभी डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा हो तो हमें, हमने ये, हमें ये बताया गया था कि भाई जो नमपाई के जो एरे होता है ना फिक्स लेंथ का होता है, हम बात की में इसकी लेंथ कम ज्यादा नहीं कर सकते। तो हमें सबसे पहले एक एम्प्टी जितनी हमारे पास इमेजेस हैं उतना एक बड़ा हमें एक नमपाई का एरे क्रिएट करना होगा, चाहे वो जीरो से क्रिएट कर दें। अब उसको हम अपडेट कर सकते हैं लेकिन उसका साइज कम ज्यादा नहीं कर सकते हम। इस बात को सब लोग अग्री कर रहे हैं?
जी सर।
ठीक है। अच्छा उसके बाद यहाँ पर मैंने एक एम्प्टी एरे क्रिएट कर लिया, इनपुट का भी और टारगेट का भी, और उसके अंदर मैंने यहाँ पर वैल्यूज स्टोर करनी शुरू कर दी। यहाँ तक कोई सवाल?
No sir.
सरीश, आपका कोई सवाल?
नहीं सर, अभी ठीक है।
ठीक है। उसके बाद जो है हमने ये सैंपल जो है वो जीरो हंड्रेड जो है वो फॉर सैंपल्स हंड्रेड सैंपल्स हमने वैलिडेशन के लिए कर लिए, और बाकी जितने भी बचे वो हमने वैलिडेशन और सॉरी टेस्टिंग और ट्रेनिंग के अंदर इस्तेमाल कर ली। Split the data into training and validation set, वो हमने उसमें डाल दिया। उसके बाद हमने मॉडल बनाना है। मॉडल आप लोग देख भी चुके हैं कि हमें अब हमने यहाँ पर एक फंक्शन बना लिया गेट मॉडल का, जिसके जरिए हम ये मॉडल बना रहे हैं। कितनी लेयर्स हैं इसमें? एक तो रीस्केलिंग की लेयर हो गई, यहाँ पर हमें हमारी कितनी लेयर है इसमें? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और ये पैडिंग हो गई ना, ये पैडिंग की हो गई। यहाँ पर हमें पता लग जाता है कितनी लेयर्स बनी है हमारे पास। एक, दो, तीन, चार, चार हमने लेयर्स बनाई हैं, सही है, और बाकी हम उन्हीं लेयर्स को ट्रांसपोज कर रहे हैं, सही है। ये वाला याद आ रहा है आपको, कोन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क?
जी सर, याद है सर।
तो इसके ऊपर मुझे ज़्यादा टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से।
जी सर बिल्कुल।
सर पैडिंग सेम का क्या मतलब होता है?
पैडिंग सेम का मतलब क्या होता है कि जितना हमारे पास इनपुट है उतनी जो इनपुट की पैडिंग है हम उतनी ही रख रहे हैं, उसमें चेंज नहीं कर रहे कोई।
बेसिकली सेम कॉन्वोल्यूशन वाला काम हो गया ना ये।
हाँ,
सर अगर हम इसको पास नहीं करेंगे तो सेम ही रहेगा।
हम पैडिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, पैडिंग ज़्यादा कर दी, पैडिंग कम कर दी, इसमें हम सेम कर रहे हैं।
तो सर अगर हम ये वाला पैरामीटर नहीं भी पास करेंगे तो वो सेम ही रहेगा, राइट?
हाँ ठीक है, लेकिन हम इसको बाद में चेंज भी कर सकते हैं। खैर ये तो एक गाइडलाइन है। अच्छा ये आप ये आप आ गए ना, तो आप इसके ऊपर फर्दर हम रिसर्च कर सकते हैं। तो आपको अगर ये क्लास ख़त्म भी हो जाए अभी, तो आप इस पर आधा घंटे जो है वो इसको चला के देखिएगा और बताइएगा फिर कितने चल सकते हैं ना। बीच में जो है आ, मैं ज़रूरत होगी ज़रूरत होगी तो मैं वेंसडे को बीच में क्लास रख दूंगा ताकि जो है वो आप इसको देख सकें। कोई मसला होगा तो उसको डिस्कस कर लेंगे ना। मैं अभी इसको चला नहीं था क्योंकि इसमें टाइम बहुत लगेगा, लेकिन मैं मैं भी यही करूंगा, जब क्लास खत्म हो जाएगी तो मैं इसको चला दूंगा और चलाने के बाद इसका आउटपुट जो है वो आप लोगों से शेयर कर दूंगा या बता दूंगा कि भाई अगर इसमें चलाने में कोई मसला हुआ तो मैं आपको अपने उस व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर शेयर कर दूंगा कि भाई इसको चलाने में ये ये मसला था, मैंने ये चेंजेस कर दिए।
जी सर। ठीक है सर।
ठीक है जी।
ब्रीफली थोड़ा सा बता दें, ये जो ऊपर कॉन्वर्ट लेयर्स लगी हैं कॉन्वर्ट टू डी की, अ, इसमें हमेशा जो हमारा प्रैक्टिस रहा है, क्योंकि हमारे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हमारा लास्ट क्वार्टर में इतना क्लियर नहीं था कि कितनी कितनी लेयर्स लगानी होती है नॉर्मली हर मॉडल में और क्या सीक्वेंस होता है लेयर्स का।
हम्म हाँ हाँ हाँ, ये बड़ा आपने अच्छा सवाल किया। इसी वजह से हम अपने आप को डेटा साइंटिस्ट कहते हैं ना, क्योंकि इसके अंदर आपने ये एक फंक्शन बना लिया है, इसमें इमेज का साइज बता दिया और नंबर ऑफ क्लासेस बता दी, ठीक है। अब इसके अंदर जो है वो आप चेंज करते रहोगे ना, आप नंबर ऑफ लेयर्स कम करोगे, नंबर ऑफ लेयर्स ज्यादा करोगे, तो आहिस्ता आहिस्ता आपको जो है वो आइडिया हो जाएगा कि मुझे कितनी लेयर्स जो है वो चलानी चाहिए, ठीक है। तो अभी एक art now we have padding same everywhere to avoid the influence of border padding और फीचर मैप, ये सब कुछ हमने यहाँ पर पढ़ लिया है, ठीक है। लेकिन हमारा जो मेन काम ये है कि हम इसको आहिस्ता आहिस्ता चेंज करके देखेंगे। आगे इसके अंदर शायद इसको कुछ डिस्कशन भी आए, लेकिन हम इसके अंदर आ, जो नंबर ऑफ लेयर्स है ये हमारा एक वही होता है कि हमारे कॉपी पेस्ट फार्मूला होता है कि हम इतनी लेयर्स जो है वो लगाते हैं। आगे जाके इस, इसका शायद डिस्कशन भी आए, लेकिन अगर डिस्कशन ना भी हो तो हमें क्या करना होता है, जैसे आपने देखा भाई एक्यूरेसी आपकी 87% आ रही है, आप इसके अंदर नंबर ऑफ लेयर्स कम कर दें, फिर भी 87% आ रही है, इसका मतलब ये हुआ कि नंबर ऑफ लेयर्स बढ़ाने से कोई फायदा नहीं हुआ, नंबर ऑफ लेयर्स कम कर दें। तो ग्रेजुअली दो तरीके होते हैं, बहुत सारी नंबर ऑफ लेयर्स के अंदर मैक्सिमम एक्यूरेसी लेकर आए, फिर नंबर ऑफ लेयर्स कम करनी शुरू कर दी। जहां पर नंबर ऑफ लेयर्स कम करने से मॉडल आपका डिप्राइव हो रहा है, वहां पर आप इसको रोक देंगे, वो आपकी बेस्ट लेयर्स है। तो ये सब चीजें जो है ये आपको रिसर्च करके देखनी पड़ेंगी, इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। इसके अंदर अगर आप आगे भी जाके पढ़ेंगी बाद में best practice for the real world, उसमें यही चीजें लिखी हुई है, जो शायद अगर टाइम हाँ बोला,
अ, इसमें मैं इसमें इसमें एक एक अच्छा काम ये भी हो सकता है कि हम रेलिवेंट कोई रिसर्च पेपर्स वगैरह या उनके ओपन सोर्स कोड देख लें, तो उससे भी हमें एक ना बहुत अच्छा आइडिया होगा।
ये बड़ा अच्छा आपने आइडिया दिया मुझे। आ, मैं इसको देखता हूँ कि अगर मेरे पास जो है ना वो बेस्ट कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क का जो है वो रिसर्च पेपर है, तो वो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ, ठीक है।
वो वो तो कोई लेटेस्ट भी सर्च कर सकते हैं, कोई इतना मसले वाली बात नहीं है।
ठीक है, अगर आप लोगों के पास कोई हो तो मुझे व्हाट्सएप के ऊपर इंडिविजुअल डीएम कर देना, मैं फिर ग्रुप में शेयर कर दूंगा, ठीक है।
ठीक हो गया।
सर लेकिन इसमें हमने मैक्स पूलिंग की कोई लेयर नहीं लगाई, तो नॉर्मली वैसे जब मॉडल ट्रेन कराते हैं तो हम फिर कॉन्वोल्यूशन भी लगाते हैं, फिर मैक्स पूलिंग भी लगाते हैं। तो उस उसमें सीक्वेंस क्या होता है कि कितनी कॉन्वोल्यूशन की आती है, कितनी मैक्स पूलिंग की आती है, वो फिर क्या सीक्वेंस होता है?
अच्छा सर, इसमें मसला ये है कि अभी हमारा असल में ये, ये जो टॉपिक है इससे पहले वाला है, तो ये आपके सवाल में नोट कर रहा हूँ। ये सवाल जो है मैं अभी उसके बाद ये क्लास के बाद ये चैप्टर, इसका जो पुराना वाला चैप्टर है वो पढ़ूंगा, और उसमें से जो पॉइंट होंगे ना वो आपको मैं, बल्कि आपके सवाल बहुत अच्छे, मैं पूरे ग्रुप पे शेयर कर दूंगा कि भाई हम मैक्स पूलिंग कितनी लगानी चाहिए, क्यों लगानी चाहिए, चैप्टर इस चैप्टर के हिसाब से इतनी बनती है।
श्योर सर, क्योंकि वो ये चीज़ हेल्पफुल होती है मॉडल को डिजाइन
अ,
ठीक, तो ये कर दूंगा ना।
करने में।
कि
अगर आप चाहें तो मुझे ये रिमाइंडर के लिए ये मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर दें कि सर ये ये चीज़ें आपको हमें रिसर्च करके बतानी है, और जिसके पास अगर रिसर्च पेपर आ जाए या कोई अपनी तरफ से कोई आइडिया जाए वो भी मुझे मैसेज कर दे, तो मैं जो देखूंगा जो मुझे रीजनेबल मैसेजेस लगेंगे वो मैं व्हाट्सएप के ऊपर दोबारा शेयर कर दूंगा। ठीक है,
ठीक है सर, मैं व्हाट्सएप ग्रुप पे सारे क्वेश्चन शेयर कर दूंगी।
ये
ठीक है, जिसके पास कोई
ये तो ये, ये तो जब हम मॉडल ट्रेनिंग कर रहे होते हैं या प्लानिंग के फेज में होते हैं, ये ये चीजें तो वहां हम डिसाइड करते हैं अपने इनपुट और आउटपुट को देख के। ख्याल से कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो मैंने अभी तक नहीं देखा।
अच्छा हाँ, आप जरा इसकी एक्सप्लेनेशन के ऊपर आए थे। ये कह रहे हैं the first half of the model closely resemble the kind of convent you have used for the image classification. The stack of 2D layers the, with gradually increasing filter size, we downsample our images 3 times by the factor of 2 each, ending up with the activation of size 225, 25, 256. The purpose for the first half to encode the image into smaller feature maps where each speci-, spatial location or pixel contain information about large spatial chunk of the original image. You can understand is a kind of compression. यानी कि हमारा जो फर्स्ट हाफ है ये वाला, इसके अंदर हम इमेज को कंप्रेस करते हुए लेकर आ रहे हैं। 256 क्या था वो, 256, 256 और 25 के अंदर। ठीक है, हमने 256 तक इसको लेकर आ गए, सही है। अब उसके बाद ये कह रहा है कि one important difference between the first half of this model and the classification model that you have seen before is the way you do a sample. In the classification convent from the last chapter, we use max pooling layers to downsample feature here. Here we downsample by adding strides to every other convolutional layer. If you don't remember the details of how convolutional stride work, see understanding the convolutional stride works. यानी कि इसने बता भी दिया है, मतलब फ्रैंकोइस शोले भी मुझे लगता है भाई पढ़ाता भी होगा, क्योंकि उसने पता था इस तरह के क्वेश्चन याद आएंगे, तो उसने बता दिया कि भाई आप जाकर ये पढ़ लो। ठीक है, तो सेक्शन 8 जो इससे पहले वाला है, हम अब इस वक्त, अ, 8.1.1 में जाकर जो है वो हम यहाँ पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो मुझे जाना पड़ेगा क्या 8.1.1 पर?
ये वाली चीजें जो हम पिछले वीक पढ़ चुके थे, इसमें देखें 8.1.1 कहाँ है, कहाँ गया भाई स्ट्राइड। ये देखें ये वाली जो है ना, यहाँ पर वो बजाय मैक्स पूलिंग के स्ट्राइड यूज कर रहा है और स्ट्राइड के बारे में इसने पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी हुई है। तो ये आप लोग पढ़ लेंगे क्या? I believe
sir.
जी सर।
इंशाल्लाह सर।
ठीक है, तो हम वहां जाते हैं जहां पे हम थे। कहाँ थे भाई हम लोग?
तो नाइन पॉइंट टू में है मेरे ख्याल में।
सर फाइव मिनट्स का ब्रेक देते हैं, ज़रा फ्रेश हो।
ठीक है, सही है, हम 9.2 पे। तो ये मैं आप लोगों को दोबारा, अब अगर आप लोगों को अभी स्ट्राइड 8.1.1 के अंदर जाकर स्ट्राइड पढ़ लीजिएगा, फिर भी समझ में नहीं आए तो आप मुझे क्वेश्चन राइट कर दीजिएगा, फिर मैं वहां देख लूंगा। ठीक है, अच्छा अब उसके बाद क्या कह रहे हैं, we do this because in the case of image segmentation we care lot of about spatial location for the information of the image, since we need to produce per pixel target mask as an input of model.
हाँ।
When we do 2.2 max pooling, we are completely destroying location information. With each pooling window, you return one scalar value per window with the zero knowledge of which of the four location of the window the value come from. While so while max pooling layer perform well for classification task, they would hurt as unique a bit of segmentation task. Meanwhile, stride convolutional convolution do a better job for downsampling feature map while remaining location information. Throughout this book, we will notice that we tend to use stride instead of max pooling in any model that, that cares about feature location, such as generative models in chapter 12. मेरे ख्याल से काफी क्वेश्चन का सवाल तो आपको यहाँ पर मिल गया होगा ना, ठीक है, कि हम स्ट्राइड क्यों यूज कर रहे हैं, मैक्स पूलिंग क्यों यूज नहीं कर रहे। आपको आपसे सवाल पूछ सकता है कि भाई मैक्स पूलिंग कब इस्तेमाल करेंगे हम,
साइज छोटा करना हो।
क्लासिफिकेशन में।
क्लासिफिकेशन के लिए।
क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम।
क्लासिफिकेशन में लोकेशन की इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए होती, मैक्स पूलिंग के अंदर लोकेशन की इंफॉर्मेशन लॉस्ट हो जाती है, इसलिए हम जो है वो स्ट्राइड के ऊपर चले जाते हैं। सेकंड हाफ के अंदर क्या हो रहा है? The second half is model is a stack of two D constant transpose. What are those? Well, the output of first half of this model is feature map of the shape, but we want our final output to have the same shape as a target mask. Therefore, we need to apply a kind of inverse of transformation we have applied so far, something that we will unsample the feature map instead of downsampling them. That is the purpose of convolutional 2D transport layer. You can think of it as a kind of convolution layer that learn to unsample. If you, you would have a sample of 100, 164, and you run through to layer 2D 1 3 stride this, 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 you will get an output of 50, 50, 128. ठीक है, if you run the output through the 2D layer 64, this, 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 you will get back the output of 100, 164. The same as the original. So after compression of our input into a feature map of shape of 250, 256, 25, 25, 6 via stack, we can simply apply the corresponding sequence of 2D transpose layer to get back the image of this thing. ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारी जो इमेज है, हमें पूरी ही इमेज चाहिए, हमें उस इमेज के अंदर पीसेस डिटेक्ट करने हैं। जब हम क्लासिफिकेशन कर रहे होते हैं तो हमें इमेज का पूरा साइज नहीं चाहिए होता, हमें तो इमेज के कुछ चीजें चाहिए होती जिससे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इमेज के अंदर कैट मौजूद है या नहीं है, कहाँ मौजूद है उसको हमें नहीं पता। लेकिन यहाँ पर हमें पूरी इमेज चाहिए और इमेज के अंदर पर्टिकुलर लोकेशन पे जाकर हमें देखना है कि हमारे पास कैट मौजूद है या नहीं है। तो इसलिए हम यहाँ पर अनसैम्पलिंग भी कर रहे हैं और सैम्पलिंग भी कर रहे हैं ताकि हमें ये पता लग जाए कि इसमें कैट है और साथ साथ ये भी पता लग जाए कि इसमें कैट जो है वो किस लोकेशन के ऊपर मौजूद है। अब उसके बाद हमें सिर्फ इसको कंपाइल करना है और कंपाइल करने के बाद इसको जैसे हम चलाते थे वो हम चला देंगे। ठीक है, और उसके बाद जो है वो हम यहाँ पर इमेज को प्रिडिक्ट किया। प्रिडिक्ट करने के बाद हमने डिस्प्ले मास्क का एक फंक्शन जो हमने बनाया हुआ था वो हम यूज करके ये इमेज की हम मास्किंग कर रहे हैं। यहीं पर हम क्लास को ब्रेक करते हैं और अभी तक हमने जो समझा है, देखो इसमें कोड समझने का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आहिस्ता आहिस्ता आपको समझ में आ जाएंगे क्योंकि हम लोग कोडिंग करते नहीं है और कोडिंग हम कॉपी पेस्ट ही करते हैं तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। साइंस जो है वो इसकी समझनी है। साइंस ये है कि सबसे पहले जैसे सवाल किया था कि सही हमारे पास प्री ट्रेंड डेटा नहीं है तो कस्टम ट्रेंड है, तो कस्टम ट्रेंड के लिए हम क्या कर रहे हैं, हमने एक कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क बनाया है। उस न्यूरल नेटवर्क से हम क्या करा रहे हैं, इमेज सेगमेंटेशन करा रहे हैं। इमेज सेगमेंटेशन के लिए हमें एनोटेटेड डेटा की जरूरत है। एनोटेटेड डेटा के लिए हमने वो डेटा कहीं से डाउनलोड कर लिया है। अगर वो डाउनलोड नहीं होगा तो वो हमें डेटा बनाना पड़ेगा।
मिसाल के तौर पर आप ये चेक करना चाहते हो कि यार मुझे एक पर्टिकुलर इमेज का पर्टिकुलर मोबाइल फोन पता करना है कि यार ये मोबाइल फोन कौन सी ब्रांड का है। आप समझ रहे हो इस बात का कि यार ये मोबाइल फोन जो है वो मौजूद है, वो कौन सी ब्रांड का है, तो मैं उसके लिए एक ऐसा डेटा ढूंढूंगा जिसमें इनोटेशन हुई हुई होगी मोबाइल फोन के ब्रांड के ऊपर। अगर मुझे जो है वो घड़ियों के ऊपर बनाना है तो घड़ियों का डेटा चाहिए होगा। समझ रहे हो ना बात भाई सब लोग?
जी सर।
नहीं समझ रहे? ठीक है। तो अब उसके बाद जो है वो मैं आप एक कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क जो है वो रन कर दूंगा, जिसमें मेरे पास कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क के साथ डाउन सैम्पलिंग करने के लिए स्ट्राइड होगी और रीसैम्पलिंग करने के लिए मेरे पास ट्रांसपोज होगा। उन दोनों की मदद से जो है मैं अपना मॉडल कंपाइल कर लूंगा। कंपाइल करने के बाद मेरी कहानी जो है वो सिंपल है, मैं अपने ट्रेनिंग टेस्टिंग जो भी करता था वैसे का वैसे ही करूंगा। उसके बाद मैं मास्किंग करूंगा तो मुझे डेटा की मास्किंग के थ्रू डेटा जो है वो मुझे मिल जाएगा। सही है। यहाँ पर देखें आपके पास ये जो मैंने प्रिडिक्ट किया, प्रिडिक्ट करने के बाद मैंने जगह बता दी कि भाई मुझे वो जगह कहाँ पर है, उसको उस मास्क को जो है वो मैंने यहाँ पर देखे वो दोबारा 127 से ऑफ किया, एक्सिस जो है उसको ऑफ किया और इमेज को मैंने उस मास्क के जरिए शो करा दिया। ठीक है। अब इसके अंदर देखो यहाँ पर मैंने क्या मल्टीप्लाई किया हुआ है इमेज मास्क को 127 से, तो मेरे पास जो है रिजल्ट आएगा वो तीन कलर में आ रहा है, रेड और ये मैगेंटा और ग्रीन में। सॉरी, मेरे पास जो कलर वो वो आ रहा है, डेटा आ रहा है वो zero one one two three आ रहा है। मैंने उसको 127 से मल्टीप्लाई किया और मेरे पास ये मास्किंग है। अब देखो इस मास्किंग के अंदर भी ये बता रहा है कि ये जो कुत्ता है, ठीक है, ये जो उस कुत्ते की जो बाउंड्रीज हैं उस इमेज सेगमेंटेशन वो कहाँ से कहाँ तक है। तो इसके लिए आप ये देखें मैंने ये मास्किंग इस्तेमाल कर ली है। इसके अंदर देखें ये एक एक्स्ट्रा सेट भी आ रहा है, सही है, शायद वो उसकी नाक की वजह से वो काली चीजें जो है वो उठाकर लेकर आ रहा है शेप की वजह से। एनीवे, तो अगली क्लास को हम यहीं से शुरू करेंगे। मैं यहाँ पे रोक रहा हूँ, इसका चैप्टर पेज नंबर नोट कर लीजिएगा, इसको इसका कोड को चला के देखिएगा और मुझे बताइएगा अगर इसमें कोई आपको मसला आ रहा हो, कोई इंपॉर्टेंट मसला होगा तो मैं बीच में क्लास, हाँ क्लास में क्लास भी रख लेंगे बीच में, और अगर आ, कोई और मसला होगा तो मैं ग्रुप पे शेयर कर दूंगा।
एक छोटा सा क्वेश्चन है।
जी बोले।
सर ये आरजीबी से जो आपने अ, उसमें ग्रे स्केल में कन्वर्ट किया था यही मास्किंग थी असल में?
अच्छा हाँ बिल्कुल किया था, लेकिन यहाँ पर हम ग्रे स्केल में कन्वर्ट नहीं कर रहे, बल्कि हम तीन कलर उठा रहे हैं। यानी ग्रे स्केल का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि हम इमेज को ग्रे में कन्वर्ट कर रहे हैं, हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, तीन कलर उठा रहे हैं। वो तीनों कलर कोई से भी हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखें इस पूरी की पूरी राइट वाली तस्वीर है, इसके अंदर सिर्फ तीन ही कलर इस्तेमाल हुए हैं, येलो और शायद मेगेंटा और ग्रीन।
मतलब सर बॉर्डर्स बनाने के लिए हम उसको मेन कलर्स को नहीं यूज कर रहे।
हाँ अब इस हाँ ठीक है, हाँ, तो इसके लिए हमने अब इसको आप, अगर हम ग्रे स्केल जब कहते हैं, अगर मुझे इसको ग्रे स्केल के अंदर दिखाना हो, मतलब टेक्निकली ये ग्रे स्केल ही है क्योंकि इसके अंदर तीन ही कलर इस्तेमाल हो रहे हैं सिंगल डायमेंशन के ऊपर। ठीक है, अगर मुझे इसको ग्रे स्केल करना होगा तो मैं क्या करूंगा, इसके अंदर आ, आ, ग्रीन की जगह ब्लैक हो जाए कर दूंगा, ठीक है, और येलो की जगह जो है वो कोई ग्रे कलर ले लूंगा, और जो अंदर वाला कलर है यानी कि मैगेंटा की जगह व्हाइट कर दूंगा, तो ये ग्रे स्केल हो जाएगी। लेकिन अभी भी टेक्निकली देखा जाए तो ग्रे स्केल ही है। ठीक है, तो अभी आप लोग ये क्लास एंड कर रहा हूं, आप लोग इस क्लास को जो है आ, क्लास के बाद में बैठने के बाद जो है।
बाय।